नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Input Tax Credit चैप्टर का रिवीजन। रिवीजन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इनपुट टैक्स क्या होता है, उसका क्रेडिट क्यों मिलता है और कैसे मिलता है। चलिए बात करते हैं एक बिजनेसमैन की। अगर कोई बिजनेसमैन है, वो क्या करता है, एक लाख रुपए का उसने रॉ मटेरियल खरीदा, ठीक है, उसने एक लाख रुपए का रॉ मटेरियल खरीदा और उसने डेढ़ लाख रुपए का उसके ऊपर प्रोसेस करके एक प्रोडक्ट बनाया जिसको डेढ़ लाख रुपए में उसने सेल किया। अब रेट मान लीजिए कि अट्ठारह परसेंट है, रेट मान लीजिए अठारह परसेंट है, तो उसने जब एक लाख रुपए का माल खरीदा होगा, एक लाख रुपए का रॉ मटेरियल खरीदा होगा, तो उसने क्या किया होगा, उस पर अठारह हजार रुपए जीएसटी पे किया होगा, बिल्कुल पे किया होगा। अब उसके बाद उसने उस माल को प्रोसेस किया और एक प्रोडक्ट बनाया डेढ़ लाख रुपए का जिसको उसने सेल किया, और सेल किया तो उसने सत्ताईस हजार रुपए टैक्स पे किया डेढ़ लाख रुपए पे अठारह परसेंट। अब मुझे बताओ, जो डेढ़ लाख रुपए का प्रोडक्ट बना था एक लाख पचास हजार रुपए का, उसमें एक लाख रुपए का रॉ मटेरियल भी इंक्लूड है और रॉ मटेरियल पे मैंने ऑलरेडी टैक्स पे कर दिया। तो अगर मैं पूरे डेढ़ लाख रुपए पे टैक्स पे कर दूंगा तो क्या ये डबल टैक्सेशन नहीं हो जाएगा? जो एक लाख रुपए का एलिमेंट है रॉ मटेरियल, उस पर ऑलरेडी टैक्स भी पे कर चुके हैं और अब वापस पे कर रहे हैं, तो क्या डबल टैक्सेशन नहीं हो जाएगा? बिल्कुल हो जाएगा। तो इसलिए बिजनेसमैन पे आ गया गवर्नमेंट के पास। गवर्नमेंट को बोला कि बॉस, अगर आप डेढ़ लाख रुपए पे वापस टैक्स लोगे तो मैंने एक लाख रुपए पे ऑलरेडी टैक्स पे कर दिया, तो यार मतलब मेरा तो नुकसान हो गया, डबल टैक्सेशन हो गया। तो गवर्नमेंट बोली टेंशन मत ले तू, डेढ़ लाख रुपए का तू तो टैक्स पे कर डेढ़ लाख रुपए पे, उसके बाद तूने जो एक लाख रुपए पे टैक्स पे किया है ना, वो हम तेरे को वापस दे देंगे, वो हम तेरे को वापस दे देंगे। तो गवर्नमेंट ने क्या बोला, डेढ़ लाख रुपए पे जो अठारह परसेंट जीएसटी है वो तेरी टैक्स लाइबिलिटी हो जाएगी, जिसे बोले ग्रोस टैक्स लाइबिलिटी या आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी। अब उसमें से तू क्या करना, तेरे पास Input Tax Credit जो होगा, तूने इनपुट पे जो टैक्स पे किया है, तूने जो इनपुट्स लिए हैं, रॉ मटेरियल खरीदा हो सकता है, इनपुट सर्विसेज ली हो सकती हैं या कैपिटल गुड्स खरीदे हो सकते हैं जिससे कि तू उस प्रोडक्ट को बना सके। तो ऐसे इनपुट्स पे जो तूने टैक्स पे किया है उसका हम तेरे को क्रेडिट दे देंगे, जिसका यूज करके तू क्या करना, कम टैक्स पे कर देना। तो जब सत्ताईस हजार रुपए की तरह लाइबिलिटी आ रहा था, तूने अठारह हजार ऑलरेडी पे कर दिया, तो ऐसा कर तू सिर्फ नौ हजार रुपए पे कर देना गवर्नमेंट को कैश में। अब कैसे होगा ये पूरा प्रोसेस, कैसे होगा? तो गवर्नमेंट ने बोला कि भाई जिससे तू माल खरीद रहा है, जिससे तू माल खरीद रहा है, जो सप्लायर है वो क्या करेगा, वो अपने एक सेल का डिटेल देगा गवर्नमेंट को। गवर्नमेंट को हर मंथ क्या करेगा, सेल का डिटेल देगा, जिसमें लिखा होगा कि उसने इस नाम के बंदे को इतना इतना अमाउंट का सेल किया है और कितना इतना टैक्स वसूल किया है। तो जो सामने वाला गवर्नमेंट को सेल की डिटेल देगा वो किसमें देगा, जीएसटीआर वन में, जो कि नेक्स्ट मंथ की दस तारीख तक फाइल करनी होती है। अब जीएसटीआर वन में जो डिटेल देगा, उस जीएसटीआर वन से डिटेल कहां पे आएगी, जीएसटीआर टू बी में। किसके, रेसिपेंट के। जैसे मैंने उससे माल खरीदा सप्लायर से, तो सप्लायर ने जो जीएसटीआर वन में फाइल किया है वो मेरे जीएसटीआर टू बी में आ जाएगा। मतलब उसने अगर सेल किया है तो मैंने परचेज किया है, तो मेरी जो परचेज की डिटेल है वो किसमें होती है, जीएसटीआर टू बी, इसमें आ जाएगा ग्यारह तारीख तक, नेक्स्ट महीने की ग्यारह तारीख तक जितना डिटेल मेरे जीएसटीआर टू बी में आ रहा है उतना मैं क्रेडिट ले पाऊंगा, क्योंकि ये प्रूव करता है कि सामने वाले ने मेरे को माल बेचा और मैंने उससे खरीदा और उसके ऊपर टैक्स पे किया है, वो जीएसटीआर टू बी प्रूव कर देगा। ठीक है, अब इस प्रकार से मैं क्रेडिट ले सकता हूं। तो ये इस प्रकार से प्रोसेस होता है। अब जब मेरे को क्रेडिट मिल जाएगा तो मैं क्या करूंगा, मेरी सेल दिखाऊंगा, मैं एक जीएसटीआर थ्री बी फाइल करना पड़ेगा मेरे को नेक्स्ट मंथ की ट्वेंटी तारीख तक। तो मैं सेल दिखाऊंगा, मेरी डेढ़ लाख रुपए सत्ताईस हजार रुपए का टैक्स आ जाएगा और फिर मेरे पास अठारह हजार रुपए का जीएसटी पड़ा होगा क्रेडिट, वो मैं ले लूंगा और मैं नौ हजार रुपए पे कर दूंगा। ये सब कब करूंगा, मैं जीएसटीआर थ्री बी में करूंगा जब रिटर्न फाइल करूंगा बीस तारीख को अगले महीने की। ठीक है, चलिए अब ये तो हमें समझ में आ गया कि इनपुट टैक्स क्या होता है, Input Tax Credit क्यों मिलता है और कैसे प्रोसेस होता है। पर एक ध्यान रखना, हमें Input Tax Credit क्यों मिला ये बात ध्यान रखना, क्योंकि आपने ये जो डेढ़ लाख रुपए का सेल किया था, जो प्रोडक्ट बना के आपने सेल किया था, उसके ऊपर आपने टैक्स पे किया था सत्ताईस हजार रुपए, इसलिए आपको ये अठारह हजार रुपए क्रेडिट मिला था। अब मान लो अगर ये डेढ़ लाख रुपए पे टैक्स नहीं लगता, मान लो एग्जेम्प्ट होता है ये प्रोडक्ट तो इस पे टैक्स नहीं लगता, तो ऐसे केस में आपको क्रेडिट भी नहीं मिलता। क्रेडिट इसीलिए मिल रहा है क्योंकि आप आगे जाके सेल कर रहे हो जिसके ऊपर टैक्स लग रहा है, तो गवर्नमेंट आपको क्रेडिट दे रही है। अब जब आगे जाके जो सप्लाई कर रहे हो उसके ऊपर टैक्स ही नहीं लग रहा तो क्रेडिट किस बात का, ठीक है, तो ये बात ध्यान रख लेना। चलिए अब दो तीन वर्ड जो हमेशा यूज होंगे, ITC अवेलमेंट, ITC अवेल करना, ITC यूटिलाइजेशन, ये क्या होता है ये समझ लेते हैं। पेटीएम का एग्जांपल लेते हैं। अगर पेटीएम में मान लो आपने कोई पेमेंट किया, उसके ऊपर आपको कैशबैक मिला, आपने पेटीएम से वो कैशबैक क्लेम किया और पेटीएम ने आपके अकाउंट में डाल दिया, ठीक है, पेटीएम बैलेंस में ऐड कर दिया, तो ये तो हो गया अवेलमेंट। अब इस पेटीएम बैलेंस का जब आप कोई गुड्स या सर्विसेज खरीदने में यूज करोगे, वहां पे पेमेंट करोगे, तो वो क्या हो जाएगा, यूटिलाइजेशन। इसी प्रकार से क्या होता है, गवर्नमेंट के पास भी एक हमारा एक इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर करके ना एक हमारा खाता चलता है। गवर्नमेंट के पास हर रजिस्टर्ड पर्सन का एक खाता चल रहा है, इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर। तो गवर्नमेंट क्या करती है, जब भी तुम क्लेम करोगे गवर्नमेंट से कि बॉस मैंने इनपुट पे इतना टैक्स पे किया वो मेरे को दे दो, तो गवर्नमेंट क्या करेगी, वो इनपुट टैक्स आपको कहां पे दे देगी, आपके खाते में ऐड कर देगी इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में। अब उस खाते में जो इलेक्ट्रॉनिक आपको क्रेडिट मिला है उसका आप यूज कर सकते हो, जब आप गवर्नमेंट को टैक्स पे करोगे ना तब आप इसका यूज कर सकते हो और टैक्स कम पे कर सकते हो, तो उसे बोलते हैं ITC यूटिलाइजेशन। तो अगर गवर्नमेंट से क्लेम करना और अपना इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर नाम के खाते में क्रेडिट करवाना क्या बोलते हैं उसे, ITC अवेलमेंट। और जो अमाउंट पड़ा है खाते में उसको यूज करना उसे क्या बोलते हैं, ITC यूटिलाइजेशन, ITC यूटिलाइजेशन। पर कुछ बेसिक प्रिंसिपल्स हैं जो क्राइटेरिया हैं जिसके बिना आपको ITC नहीं मिलेगा। क्या है कि आप एक तो रजिस्टर्ड पर्सन होने चाहिए, ठीक है। हमने पहले ही पढ़ा था कि जीएसटी किस पे लगता है, कौन कलेक्ट करता है, कौन पे करता है, टैक्सेबल पर्सन। अब जब वो रजिस्टर्ड ही नहीं है तो वो पे कैसे करेगा टैक्स, और जब रजिस्टर्ड नहीं है टैक्स पे नहीं कर पाएगा तो जब वो टैक्स पे ही नहीं कर रहा तो उसे क्रेडिट किस बात का? तो हम तो क्रेडिट इसीलिए दे रहे थे क्योंकि वो एक सप्लाई कर रहा था जिसके ऊपर वो टैक्स पे कर रहा था। बट अगर वो सप्लाई ऐसी कर रहा है जिसके ऊपर टैक्स ही पे नहीं कर रहा तो उसे क्रेडिट किस बात का? तो ऐसे केस में अगर वो रजिस्टर्ड पर्सन नहीं है जो ITC लेना चाहता है, अगर वो रजिस्टर्ड पर्सन नहीं है तो उसे ITC नहीं मिलेगा। रजिस्टर्ड होना जरूरी है तभी ITC मिलेगा। उसके बाद जो गुड्स एंड सर्विसेज यूज हुए हैं वो बिजनेस पर्पज के लिए यूज होने चाहिए। गुड्स एंड सर्विसेज बिजनेस के लिए यूज होना चाहिए। अगर आपने पर्सनल पर्पज के लिए कोई टीवी खरीद लिया घर पे देखने के लिए, उसके ऊपर आपने जीएसटी पे किया तो वो क्रेडिट आपको नहीं मिलेगा। आपने पर्सनल पर्पज के लिए जो भी सामान खरीदा उसके ऊपर कोई जीएसटी नहीं मिलेगा, बट हाँ बिजनेस पर्पज के लिए अगर आपने कोई सामान खरीदा तो उसके ऊपर आपको जीएसटी मिल जाएगा। ठीक है, उसके बाद कुछ कंडीशंस हैं ITC को अवेल करने के लिए। गवर्नमेंट से अगर आप ITC क्लेम करना चाहते हो तो उसके लिए कुछ कंडीशन आपको फुलफिल करनी पड़ेंगी। कौन कौन सी कंडीशन है? पांच कंडीशन है, बात करते हैं। पहली कंडीशन, आपके पास टैक्स पेइंग डॉक्यूमेंट होना चाहिए, मतलब ऐसा डॉक्यूमेंट जो प्रूव करता हो कि आपने टैक्स पे किया है। दूसरी कंडीशन, गुड्स एंड सर्विसेज आपको रिसीव हो जाने चाहिए। तीसरी कंडीशन, गवर्नमेंट को टैक्स पे हो जाना चाहिए। फोर्थ कंडीशन, आपने रिटर्न फाइल करी हो। फिफ्थ कंडीशन, ब्लॉक क्रेडिट नहीं होना चाहिए। ठीक है, सब एक एक कंडीशन पर जाएंगे अपन। सबसे पहले बात करते हैं टैक्स पेइंग डॉक्यूमेंट की, फर्स्ट कंडीशन की। इसमें बोलता है कि आप क्रेडिट तभी अवेल कर पाओगे अगर आपके पास टैक्स पेइंग डॉक्यूमेंट है। अगर आपके पास टैक्स पेइंग डॉक्यूमेंट नहीं है तो आप क्रेडिट अवेल नहीं कर सकते। तो वैलिड टैक्स पेइंग डॉक्यूमेंट क्या होता है ये हमें जानना है। तो वैलिड टैक्स पेइंग डॉक्यूमेंट में इनवॉइस आ जाता है। अब जैसे आपने अगर किसी सप्लायर से सामान खरीदा तो सप्लायर आपको इनवॉइस देगा, इनवॉइस में लिखा होगा कि भाई मैंने इतने का गुड्स या सर्विसेज बेचा प्लस टैक्स, तो इसका मतलब वो बता रहा है कि आपने टैक्स पे कर दिया। तो इनवॉइस एक प्रूफ है कि आपने टैक्स पे किया है। इनवॉइस की तरह ही डेबिट नोट होता है, कुछ भी अगर एडिशनल और चार्ज करना होता है तो डेबिट नोट इशू किया जाता है, वो भी इनवॉइस की तरह होता है, उसमें भी टैक्स दिखता है। रिवाइज इनवॉइस होगा, ये सारे क्या हो जाएंगे, वैलिड टैक्स पेइंग डॉक्यूमेंट हो जाएंगे। उसके साथ ही अब रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में क्या होता है, टैक्स कौन पे करेगा, खरीदने वाला। अब बेचने वाला जब टैक्स कलेक्ट ही नहीं करेगा तो बेचने वाला उस इनवॉइस पे टैक्स दिखाएगा भी नहीं, तो जब टैक्स नहीं दिखाएगा तो वो कैसे हो जाएगा? तो उसके साथ बोल दिया कि एक तो इनवॉइस अंडर आरसीएम प्लस उसके साथ टैक्स पेमेंट का प्रूफ होना चाहिए, तभी वो क्या माना जाएगा, वैलिड टैक्स पेइंग डॉक्यूमेंट माना जाएगा। एक इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर का कंसेप्ट आता है जो अपन आगे जाके इस चैप्टर में बात करेंगे। उसने अगर कोई इनवॉइस इशू किया तो वो भी आपका क्या हो जाएगा, वैलिड टैक्स पेइंग डॉक्यूमेंट हो जाएगा। बिल ऑफ एंट्री भी आपका वैलिड टैक्स पेइंग डॉक्यूमेंट हो जाएगी। बिल ऑफ एंट्री क्या होती है, जब आप कोई इंपोर्ट करते हो गुड्स का, ठीक है, तो आप पोर्ट पे माल आ जाता है आपका बाहर से, आउट ऑफ इंडिया से पोर्ट पे माल आ गया। अब पोर्ट से अगर आपको माल छुड़वा के लाना है तो आपको कस्टम ऑफिसर को सारे टैक्सेस पे करके आने पड़ेंगे। तो वहां पे जो कस्टम ऑफिसर के पास एक आप डॉक्यूमेंट फाइल करते हो जिसे बोलते हैं बिल ऑफ एंट्री, ठीक है, उसके ऊपर लिखा होता है कि आपने जो गुड्स आप इंपोर्ट करके लाए हो उसके ऊपर आपने कितना टैक्स पे किया है। तो इस कारण बिल ऑफ एंट्री भी क्या हो जाएगा आपका वैलिड टैक्स पेइंग डॉक्यूमेंट, क्योंकि ये प्रूव करता है कि आपने कितना टैक्स पे किया है। बट ध्यान रखना, डिलीवरी चालान और बिल ऑफ सप्लाई ये आपके वैलिड टैक्स पेइंग डॉक्यूमेंट नहीं होते, क्योंकि इनके ऊपर कोई भी टैक्स का मेंशन नहीं होता।
डिलीवरी चालान और बिल ऑफ सप्लाई। उसके बाद कुछ ऐसे मैंडेटरी डिटेल्स हैं जो कि होने ही चाहिए टैक्स पेइंग डॉक्यूमेंट पे। अगर आप टैक्स पेइंग डॉक्यूमेंट की बात करें तो उसके ऊपर कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं जो होने ही चाहिए। कौन कौन से होने चाहिए? एक तो खरीदने वाले का डिटेल और एक बेचने वाले का। तो मतलब जीएसटी नंबर खरीदने वाले का और बेचने वाले का उसके ऊपर होना चाहिए, तभी उसे वैलिड टैक्स पेइंग डॉक्यूमेंट माना जाएगा। जीएसटीएन क्या होता है? आप जीएसटी में जब रजिस्टर होते हो तो आपको एक नंबर इशू किया जाता है जिससे आपको आइडेंटिफाई किया जा सकता है, जस्ट लाइक पैन। उसके बाद उसके ऊपर लिखा होना चाहिए क्या गुड्स एंड सर्विसेज बेचा है, value of goods and services कितना है, टैक्स अमाउंट कितना है और प्लेस ऑफ सप्लाई अगर इंटरस्टेट सप्लाई है। अगर इंट्रास्टेट सप्लाई है तो प्लेस ऑफ सप्लाई की जरूरत नहीं है, पर अगर इंटरस्टेट सप्लाई है तो ऐसे केस में प्लेस ऑफ सप्लाई भी मेंशन करना पड़ेगा उस वैलिड टैक्स पेइंग डॉक्यूमेंट पे। तो फर्स्ट कंडीशन तो हो गई कि वैलिड टैक्स पेइंग डॉक्यूमेंट होना चाहिए। सेकंड कंडीशन है कि आपको गुड्स एंड सर्विसेज क्या हो जाने चाहिए, रिसीव हो जाने चाहिए। अगर आपको गुड्स एंड सर्विसेज रिसीव नहीं हुए तो आप क्रेडिट नहीं ले सकते, क्योंकि आपने क्यों क्रेडिट ले रहे थे? आप क्रेडिट ले रहे थे कि मैं गुड्स एंड सर्विसेज रिसीव करूंगा, उसका यूज करूंगा आउटपुट सर्विसेज बनाने में, आउटपुट गुड्स बनाने में। बट जब आपको रिसीव ही नहीं हुए तो आपको यूज कैसे करोगे उसका? तो इसका मतलब आपने यूज ही नहीं किया। तो जब तक आपको गुड्स एंड सर्विसेज रिसीव नहीं हो जाते तब तक आप उसके ऊपर क्रेडिट नहीं ले सकते, ठीक है। तो इसके अंदर एक और बात बोली जाती है कि अगर आपको गुड्स लॉट्स में, इंस्टॉलमेंट्स में रिसीव हो रहे हैं, लेट्स से मैंने 5000 केजी स्टील खरीदा, ठीक है, वो एक ट्रक में नहीं आ पा रहा था, तो 2000 केजी स्टील पहले ट्रक में आ गया, दूसरे ट्रक में 2000 केजी स्टील आया और तीसरे ट्रक में 1000 केजी स्टील आया। तो क्या मैं गुड्स मेरे को 2000 केजी रिसीव हो गया फर्स्ट ट्रक से, तो क्या मैं यहां पे ITC ले सकता हूं? नहीं ले सकते। आपको बोला गया कि जब तक आपको पूरा का पूरा माल रिसीव नहीं हो जाता, मतलब पूरा का पूरा 5000 केजी नहीं आ जाता, लास्ट लॉट जब तक रिसीव नहीं हो जाता तब तक आप क्रेडिट नहीं ले सकते। तो ऐसे केस में अगर आपको गुड्स रिसीव हो रहे हैं इंस्टॉलमेंट और लॉट्स, तो ऐसे केस में ITC तभी ले पाओगे जब सारा लास्ट लॉट रिसीव हो जाएगा, सारा माल रिसीव हो जाएगा। उसके बाद bill to ship to model एक स्पेशल केस है। होता क्या है कि जैसे फॉर एग्जाम्पल अपन जो हमारे पास एग्जाम्पल है वो लेते हैं कि भाई एक ए नाम का सप्लायर है, ठीक है, उसने डिलीवर कर दिया सी को माल, किसके कहने पे? बी के कहने पे। मतलब एक ए नाम के सप्लायर से बी ने माल परचेज किया और इतने में उसे क्या हुआ, सी से ऑर्डर मिल गया। तो बी ने क्या बोला कि भैया तुम मेरे को डिलीवर करने के बजाय डायरेक्टली क्या कर, सी को डिलीवर कर दे। तो ए ने डिलीवर कर दिया सी को, तो बिल किसको किया, बी को, और डिलीवर किसको किया, सी को। तो इसे बोलते हैं bill to ship to model, ठीक है। तो यहां पे देखो दो सप्लाईज है, पहले ए ने बी को बेचा, फिर बी ने सी को बेचा, ठीक है। तो ऐसे केस में भले ही जो माल है वो बी को रिसीव नहीं हुआ, बट अगर ये माल सी को भी डिलीवर हो गया तो ये मान लिया जाएगा कि बी को माल रिसीव हो गया और बी क्रेडिट ले पाएगा, क्योंकि बी ने क्या किया, सेल किया सी को, परचेज किया ए से, तो जो परचेज किया उसके ऊपर क्रेडिट ले पाएगा क्या, क्योंकि इसे तो गुड्स रिसीव ही नहीं हुआ, ए ने डायरेक्टली किसको डिलीवर कर दिया, सी को। तो ऐसे केस में बोल दिया गया कि अगर बी ने इंस्ट्रक्शन दिया था सी को डिलीवर करने के लिए और सी को डिलीवर हो गया, तो ऐसे केस में मान लिया जाएगा कि बी को भी रिसीव हो गया और वो क्रेडिट ले पाएगा।
उसके बाद just like it job worker. अब प्रिंसिपल क्या होता है, मतलब एक बंदा है जो काम करवाता है किसी दूसरे बंदे से। अब वो माल पहले खरीदेगा, फिर उस पर काम करवाने के लिए जॉब वर्कर को भेजेगा। उसकी बजाय उसने क्या किया, डायरेक्टली जॉब वर्कर के यहाँ पे माल भिजवा दिया परचेज करके। तो प्रिंसिपल को तो रिसीव नहीं हुआ उसका गुड्स, तो ऐसे केस में क्या उसका क्रेडिट ले पाएगा? तो उसने बोला कि बिल्कुल क्रेडिट ले पाएगा। आपने अगर प्रिंसिपल अगर वो भी दिया है, इंस्ट्रक्शन दिया कि भाई जॉब वर्कर को डायरेक्टली भिजवा दो, तो जॉब वर्कर के यहाँ पे भी अगर रिसीव हो गया तो भी ये मान लिया जाएगा कि गुड्स रिसीव हो गया प्रिंसिपल को और वो क्रेडिट ले पाएगा उसका। ठीक है, इतनी बात हमने को समझ में आती है। गुड्स एंड सर्विस रिसीव हो जाना चाहिए, सेकंड कंडीशन था। अब थर्ड कंडीशन है कि गवर्नमेंट को टैक्स पे हो जाना चाहिए। गवर्नमेंट को टैक्स पे हो जाना चाहिए। कैसे होता है देखो, ध्यान रखना। अब जो सप्लायर होता है ना, मैं आपको प्रोसेस समझाता हूं फिर आपको समझेगा। सप्लायर होता है वो टैक्स कलेक्ट करता है रेसिपिएंट से, ठीक है, खरीदार से क्या करता है वो टैक्स कलेक्ट करता है। अब टैक्स कलेक्ट करने के बाद वो क्या करता है, गवर्नमेंट को जमा करवाता है। अब गवर्नमेंट को जमा कैसे करवाता है, तो सप्लायर सबसे पहले जीएसटीआर वन फाइल करता है दस तारीख तक। जीएसटीआर वन फाइल करता है, वहां पे बताता है कि उसने क्या क्या सेल किया है और उसके ऊपर कितना कितना उसने टैक्स कलेक्ट किया है। और गवर्नमेंट को पे कब करता है, यहां पे तो सिर्फ डिटेल देता है कि कितना सेल किया, कितना टैक्स कलेक्ट किया है। गवर्नमेंट को टैक्स पे करता है जब वो जीएसटीआर थ्री बी फाइल कर देता है। ठीक है, अब क्या होता है, जीएसटीआर वन में जो भी सेल का डिटेल फाइल करता है वो, तो वो जो भी खरीदार होता है ना, खरीदार की जो जीएसटीआर टू बी होती है, मतलब इसका परचेज का डिटेल होता है, वहां पे अपने आप आ जाता है। क्योंकि देखो अगर सप्लायर ने सेल किया है तो खरीदार ने खरीदा है, ठीक है, तो खरीदार की जीएसटीआर टू बी में आ जाएगा। अगर देखो अब एज ए खरीदार, एज ए मैं रेसिपिएंट, मैं क्या करूंगा कि मैं क्रेडिट लूं के नहीं लूं, तो मेरे अगर जीएसटीआर टू बी में अगर कोई ट्रांजेक्शन दिख रहा है, इसका मतलब सामने वाले ने अपने जीएसटीआर वन में रिपोर्ट कर दिया, मतलब सप्लायर ने जीएसटीआर वन में रिपोर्ट कर दिया, तो इसका मतलब जो जीएसटीआर टू बी में दिख रहा है वो तो मैं क्रेडिट ले सकता हूं। अब मुझे क्या पता कि उसने जीएसटीआर थ्री बी फाइल करी है कि नहीं करी है सप्लायर ने, मुझे तो नहीं पता, और वो टैक्स तभी पे करेगा जब जीएसटीआर थ्री बी फाइल करेगा। तो इसका मतलब मुझे आइडियली पता ही नहीं लग पाएगा कि सप्लायर ने गवर्नमेंट को टैक्स पे किया है कि नहीं किया है। ठीक है, तो ऐसे केस में गवर्नमेंट ने क्या बोला कि ऐसा कर सकते हो आप, क्या करो, अगर आपके जीएसटीआर टू बी में दिख रहा है कोई अमाउंट, सामने वाले सप्लायर ने अपने जीएसटीआर वन में फाइल कर दिया और आपके जीएसटीआर टू बी में वो अमाउंट आ गया, तो उस पे आप क्या ले सकते हो, क्रेडिट ले सकते हो। आपने जो भी परचेज किया आपके जीएसटीआर टू बी में दिख रहा है तो उसके ऊपर आप क्रेडिट ले सकते हो, बट हाँ उससे ज्यादा नहीं ले सकते। अगर आपके जीएसटीआर टू बी में दिख रहा है कि आपने दस लाख रुपए का क्रेडिट लिया है, ठीक है, आपका बनता है, तो आप दस लाख ही ले सकते हो, उससे ऊपर नहीं ले सकते। ठीक है, आपके बुक्स में भले कितने आपने परचेज भले बारह लाख का टैक्स पे कर दिया हो, पर जब जितना आपके जीएसटीआर टू बी में दिखेगा उतना ही क्रेडिट आप ले पाओगे।
ठीक है, ये बात बोल दी गई। तो क्या बोल दिया गया कि no ITC can be availed in respect of invoices debit note unless, unless details of such invoice debit note furnished by supplier in the GSTR 1, detail communicated to registered person in GSTR 2B। ठीक है, so only invoices reflecting in GSTR 2B can be availed for the ITC। तो उतने पे ITC अवेल किया जा सकता है जो जीएसटीआर 2B में दिख रहा है। बट ये रूल जो है अप्लाई नहीं होता किन लोगों पे, एक तो अगर आपने इंपोर्ट किया है तो उस पे ये रूल अप्लाई नहीं होता, अगर आपने रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में परचेज किया है तो भी इस पे रूल अप्लाई नहीं होता, क्रेडिट फ्रॉम आईएसडी, अगर इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर से को क्रेडिट मिल रहा है तो उसके ऊपर भी रूल अप्लाई नहीं होता। तो कहने का मतलब इन तीन केसेस में अगर आपने इंपोर्ट किया है रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म या फिर क्रेडिट फ्रॉम आईएसडी, इस केस में भले ही आपके जीएसटीआर 2B में रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा हो इनवॉइस, तो भी आप क्या कर सकते हो, क्रेडिट ले सकते हो। पर अभी भी एक क्वेश्चन तो अराइज होता है कि जीएसटीआर 3B फाइल करेगा तभी टैक्स पे करेगा गवर्नमेंट को। अब जीएसटीआर 3B जब तक फाइल नहीं किया तो इसका मतलब गवर्नमेंट को टैक्स पे नहीं किया। तो एक बार तो हमने क्रेडिट ले लिया, पर गवर्नमेंट ने बोला एक बार तो आपने जीएसटीआर 2B के हिसाब से क्रेडिट ले लिया, बट अगर सप्लायर ने जीएसटीआर 3B फाइल नहीं किया up to thirtieth September following the end of the year, अगर मान लो 2021 की बात चल रही है, 2021 में आपने क्रेडिट तो ले लिया, अब 2021 के बाद 30 सितंबर 2021 तक अगर सप्लायर ने जीएसटीआर 3B फाइल नहीं किया, इसका मतलब सप्लायर ने टैक्स पे नहीं किया गवर्नमेंट को, तो कंडीशन ब्रीच हो गई, तो मतलब आपको ITC नहीं लेना चाहिए था। तो अभी क्या करना पड़ेगा आपको, वो ITC जो आपने ऑलरेडी ले लिया है वो रिवर्स करना पड़ेगा। कब तक? थर्टीएथ नवंबर तक आपको रिवर्स करना पड़ेगा, थर्टीएथ नवंबर तक। और अगर बाद में सप्लायर जीएसटीआर 3B फाइल कर देता है, 30 नवंबर के बाद जीएसटीआर 3B फाइल कर देता है, तो आप उसका वापस क्रेडिट ले सकते हो, तो आप उसका वापस क्रेडिट ले सकते हो अगेन। ठीक है, इतना बात समझता है। ये था थर्ड कंडीशन। अब फोर्थ कंडीशन की बात करेंगे कि आपको रिटर्न फाइल करना पड़ेगा। मुझे बात बताओ, आपको इनकम टैक्स में जब आपका कोई टीडीएस काट लेता है तो उसका जब आपको रिफंड लेना होता है तो आप क्या करते हो, रिटर्न फाइल करते हो। तो वैसे ही जीएसटी में भी जब आपने जीएसटी पे किया और उसका क्रेडिट लेना है तो आपको रिफंड एक, अ, रिटर्न फाइल करनी पड़ेगी। कौन सी? जीएसटीआर 3B। कब तक फाइल होती है? हर मंथ के लिए नेक्स्ट मंथ की 20 तारीख तक आपको फाइल करनी होती है। तो अगर आप रिटर्न फाइल करोगे तभी आप क्रेडिट ले पाओगे, वरना आप क्रेडिट नहीं ले पाओगे। तो ये तो हो गई चार कंडीशन। अब कुछ और कंडीशंस दी गई हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूं ना। और क्या क्या कंडीशन है? अब क्या आप ITC कभी भी ले सकते हो? जैसे मान लो मैंने जनवरी 2021 में कोई माल परचेज किया, तो क्या मैं इसके ऊपर पे किया हुआ जीएसटी कभी भी अवेल कर सकता हूं? मैं गवर्नमेंट से कभी भी मांग सकता हूं? मान लो पांच साल हो गए, पांच साल बाद मांग सकता हूं। तो यहाँ पे बोल दिया गवर्नमेंट ने ज्यादा टाइम नहीं है, आपको टाइम लिमिट दे दिया गया अवेल करने के लिए कि अगर आपको ITC अवेल करना है तो आप मैक्सिमम कब तक कर सकते हो। Earlier of the following thirtieth November following the year to which such invoice और डेबिट नोट परटेन। तो मतलब जिस साल से वो डेबिट नोट इनवॉइस परटेन करता है, जिस साल में वो डेबिट नोट इनवॉइस पर इशू किया गया है, उस साल के एंड के बाद जो थर्टीएथ नवंबर आ रहा है तब तक मैक्सिमम आप क्या कर सकते हो, ITC अवेल कर सकते हो। और date of filing of annual return, और उस साल की एनुअल रिटर्न जब आप फाइल करोगे, दोनों में से जो भी पहले आ रहा है थर्टीएथ नवंबर या date of filing of annual return, whichever is earlier, क्या हो जाएगा आपका time limit to avail the ITC. Let's say आपने इनवॉइस इशू, मतलब आपने इनवॉइस के थ्रू परचेज किया माल कितने तारीख को, 1 फरवरी 2021 को, ठीक है। अब 1 फरवरी 2021 को आपने माल परचेज किया तो किस साल से रिलेटेड है, 2021 से। और मान लो 2021 की आपकी रिटर्न फाइल कर दी गई 15 सितंबर को, ठीक है, तो 15 सितंबर मैक्सिमम और thirtieth November 2021, whichever is earlier, 15 सितंबर 2021, तो यहां तक आप क्रेडिट ले पाओगे, उसके बाद आप इसका क्रेडिट नहीं ले पाओगे, ठीक है। अगर मान लो रिटर्न फाइल करी है 15 दिसंबर को, रिटर्न फाइल करी 15 दिसंबर को, पर थर्टीएथ नवंबर तो वैसे भी मैक्सिमम डेट है, थर्टीएथ नवंबर के आप बाद वैसे भी क्रेडिट नहीं ले पाओगे। तो ध्यान रखना मैक्सिमम क्रेडिट लेने का डेट कब है, thirtieth November of this next financial year और एनुअल रिटर्न फाइलिंग का डेट which ever is earlier, ठीक है। उसके बाद सेकंड एक और कंडीशन आ जाती है, एक और कंडीशन आ जाती है कि आपको पेमेंट करना पड़ेगा विद इन 180 डेज। मतलब क्या हुआ कि आपने आज माल परचेज किया, मान लो आपने जनवरी में माल परचेज किया, ठीक है, तो आपने माल परचेज किया 10 लाख रुपए का। आप ऐसा करो क्रेडिट ले सकते हो, आपने इसके ऊपर टैक्स पे किया 1,80,000 का, आप क्रेडिट ले सकते हो जनवरी की रिटर्न में ही, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट बोल दिया गया कि 180 डेज के अंदर पेमेंट हो जाना चाहिए। तो जिस दिन आपका डेट ऑफ इनवॉइस था, उस डेट ऑफ इनवॉइस से 180 दिन के अंदर अंदर आपको सप्लायर को पेमेंट करना है जो भी आपने परचेज किया है। अगर आपने 180 डेज के अंदर पेमेंट नहीं किया तो आपने जो ऑलरेडी क्रेडिट ले रखा है उस क्रेडिट को आपको रिवर्स करना पड़ेगा along with interest of 18%, क्योंकि गवर्नमेंट बोलती है कि अगर तुमने पेमेंट नहीं किया था तो तुम्हारा क्रेडिट नहीं बनता था, बट तुमने ले लिया तो तुम्हें रिवर्स करना पड़ेगा क्योंकि आपने 180 डेज में पेमेंट नहीं किया, along with interest of 18% per annum, ठीक है। अब 180 दिन कब से काउंट होंगे, from the date of issue of invoice. और कब आपको रिवर्स करना पड़ेगा, तो ध्यान रखना डेट ऑफ इनवॉइस से आप 180 डेज काउंट करोगे, जिस मंथ में ये 180 डेज कंप्लीट हो रहे हैं उस मंथ की आप जीएसटीआर 3B जब फाइल करोगे तब आपको ये जो अमाउंट है जो आपने क्रेडिट ले लिया था वो रिवर्स करना पड़ेगा along with the interest of 18% per annum.
और इंटरेस्ट कब तक लगेगा? इंटरेस्ट लगेगा जिस दिन आपने उस ITC का यूटिलाइजेशन किया से लेके जिस दिन आपने उस ITC को लायबिलिटी में ऐड कर दिया। तो डेट ऑफ यूटिलाइजेशन से लेके date of addition in liability तक आपका इंटरेस्ट लगेगा 18% पर एनम से, और वो आपको जीएसटीआर 3B में ऐड करना पड़ेगा जहां पे 180 डेज कंप्लीट हो रहे हैं। पर ध्यान रखना, अगर लेटर ऑन पेमेंट कर दिया, लेटर ऑन आपने पेमेंट कर दिया, आपके 180 डेज कंप्लीट हो गए, आपने पेमेंट नहीं किया तो आपने रिवर्स कर दिया ITC. अब आपने वापस पेमेंट उसका कर दिया, तो पेमेंट कर दिया तो आप वापस ITC ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इवन आपने 4 साल बाद भी पेमेंट किया तो आप वापस उसका ITC ले सकते हो, उसके ऊपर कोई टाइम लिमिट अप्लाई नहीं होता, 30 नवंबर का कोई टाइम लिमिट अप्लाई नहीं होता। और एक और बात, आपको कितना क्रेडिट रिवर्स करना है ये भी बात ध्यान रखना। जैसे अगर मान लो 10 लाख रुपए का आपने परचेज किया, उसके ऊपर आपने 1,80,000 रुपए का जीएसटी पे कर दिया। अब आपने 10 लाख में से 6 लाख तो आपने पे कर दिया, 6 लाख तो आपने पे कर दिया, तो 6 लाख अगर आपने पे कर दिया विद इन 180 डेज, तो इसके ऊपर आपको क्रेडिट रिवर्स करने की जरूरत नहीं है। तो जो बचा हुआ 4 लाख है, तो 4 लाख रुपए पे मान लो कितना बनता था 18%, 72,000 रुपए, तो आपको प्रोपोर्शनेटली क्या करना है, रिवर्स करना है। मतलब जितना पेमेंट आपने नहीं किया उतना ही प्रोपोर्शनेट आपको ITC भी रिवर्स करना है, पूरा करने की जरूरत नहीं है। यह बात ध्यान रख लेना। दूसरी बात, ये जो 180 डेज वाला रूल है, ये 180 डेज वाला रूल तीन चीजों पे अप्लाई नहीं होता। पहली बात, अगर आपने कोई रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में परचेज किया है तो वहां पे ये रूल अप्लाई नहीं होता 180 डेज वाला। तो अगर आपने रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में अप्लाई हो रही है, ऐसे कोई गुड्स और सर्विसेज खरीदा है, तो उस केस में आपने मान लो 180 डेज में पेमेंट नहीं किया तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आपको ITC रिवर्स करना नहीं पड़ेगा। दूसरी बात, अगर कोई डीम्ड सप्लाई है अंडर शेड्यूल 1, शेड्यूल 1 में डीम्ड सप्लाई कौन सी होती है? शेड्यूल 1 में सप्लाई वो आती है जहां पे कंसिडरेशन ही नहीं होता, तो जब कंसिडरेशन नहीं है तो पेमेंट करने की बात ही नहीं आती, तो ऐसे केस में उसके ऊपर भी 180 डेज का रूल अप्लाई नहीं होगा। उसके बाद आपने अगर कोई वैल्यू में एडिशन किया, वैल्यू सप्लाई चैप्टर में हमने पढ़ा था कि अगर हमने किसी थर्ड पार्टी को पेमेंट कर दिया जिसके लिए लायबल कौन था, सप्लायर, बट हमने पेमेंट कर दिया तो वैल्यू सप्लाई में ऐड हो जाता है। अगर उसका भी पेमेंट नहीं किया तो 180 डेज में तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपको ITC रिवर्स करने की जरूरत नहीं है। इन तीन केसेस में, या तो आरसीएम में डीम्ड सप्लाई या फिर एडिशन इन वैल्यू, तो ऐसे केस में इसमें आपको 180 डेज में अगर पेमेंट नहीं भी किया तो भी आपको रिवर्स करने की जरूरत नहीं है Input Tax Credit. उसके बाद एक कैपिटल गुड्स का आता है कि भाई अगर आपने कैपिटल गुड्स परचेज किए, अगर आपने कैपिटल गुड्स परचेज किए तो कैपिटल गुड्स मान लो मैंने 10 लाख रुपए का मशीन खरीदा, उसके ऊपर 1,80,000 रुपए का जीएसटी पे किया, तो टोटल कितना हो गया 11,80,000। तो अगर मैंने पूरे 11,80,000 को कैपिटलाइज कर दिया और इसके ऊपर 11,80,000 रुपए पे डेप्रिसिएशन ले लिया तो मुझे ITC नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि यहां पे मैंने इसके टैक्स कंपोनेंट पे भी मैंने क्या कर लिया, डेप्रिसिएशन अवेल कर लिया।
तो अगर आपने टैक्स कंपोनेंट पे डेप्रिसिएशन ले लिया तो आपको Input Tax Credit नहीं मिलेगा। बट हाँ, अगर आपने डेप्रिसिएशन लिया सिर्फ 10 लाख पे, टैक्स कंपोनेंट पे नहीं लिया, तो ऐसे केस में टैक्स कंपोनेंट आपको Input Tax Credit के रूप में वापस मिल जाएगा, आपको ITC मिल जाएगा। ठीक है, ये बात हो गई। तो ये हो गया अपना ITC का कंडीशंस जो हमने बात किया। अब एक कंडीशन था कौन सा, ब्लॉक क्रेडिट नहीं होना चाहिए। तो वो क्या कंडीशन है कि देखो सेक्शन 17 सबसेक्शन 5 में कुछ ऐसे items goods and services define कर रखे हैं कि अगर वो गुड्स और सर्विसेज आप परचेज करोगे, अगर उन गुड्स एंड सर्विसेज को आप परचेज करोगे तो उसके ऊपर आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा, भले आपकी सारी कंडीशन फुलफिल हो रही हो, भले आप बिजनेस के लिए यूज कर रहे हो, भले आप रजिस्टर्ड पर्सन हो, कुछ भी हो जाए उसके ऊपर आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा। ऐसे कौन कौन से गुड्स सर्विसेज हैं जो ब्लॉक क्रेडिट है, चलिए बात करते हैं। अब फर्स्ट पॉइंट है मोटर व्हीकल। फर्स्ट पॉइंट है मोटर व्हीकल। तो अगर आपने कोई मोटर व्हीकल परचेज किया, मोटर व्हीकल परचेज किया जैसे कार हो गई, ट्रक हो गया, कोई भी मोटर व्हीकल हो सकता है। तो अगर आपने मोटर व्हीकल परचेज किया which is design to carry the goods, जो गुड्स को कैरी करने के काम आता है, जैसे ट्रक। अब ट्रक में अगर गुड्स लोड वगैरह करने हैं, वो सब करना है, उसके लिए आपने ट्रक परचेज किया तो इसके ऊपर आपको ITC मिल जाएगा। तो ऐसा कोई मोटर व्हीकल जो कि काम आता है गुड्स को कैरी करने के, तो उस केस में तो आपको क्रेडिट मिल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट अगर ऐसा कोई मोटर व्हीकल है जो काम आता है पैसेंजर्स को कैरी करने के लिए, लोगों को कैरी करने के लिए, तो ऐसे केस में हमें दो चीजें देखनी पड़ेगी। सबसे पहले कि उसका सीटिंग कैपेसिटी कितना है, इंक्लूडिंग ड्राइवर, ड्राइवर की सीट को मिला के कितने लोग बैठ सकते हैं। अगर बैठ सकते हैं 13 से ज्यादा लोग, तो इसका मतलब आपको ITC अलाउड है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो अगर कोई मोटर व्हीकल है जो गुड्स कैरी करने के लिए, उसके ऊपर भी ITC मिल जाएगा, पैसेंजर कैरी करने के लिए और 13 से ज्यादा लोग बैठ सकते हैं इंक्लूडिंग ड्राइवर, तो आपको ITC मिल जाएगा। बट अगर वहां पे 13 तक ही लोग बैठ सकते हैं, 13 से कम या 13 लोग तक बैठ सकते हैं, तो ऐसे केस में आपको ITC नहीं मिलेगा, ब्लॉक क्रेडिट कहलाएगा। ठीक है, जैसे आपने मान लो कोई बस खरीद ली एम्प्लॉइज के ट्रेवल के लिए, तो बस खरीदी उसमें 50 लोग बैठ सकते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं, आपको ITC मिल जाएगा। बट अगर आपने कार खरीदी जिसमें 4 लोग बैठ सकते हैं, तो उसके ऊपर आपको Input Tax Credit नहीं मिलेगा, भले आप बिजनेस में यूज कर रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है। बट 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 यहाँ पे तीन केसेस हैं जहां पे आपको क्रेडिट मिल जाएगा, भले ही 13 से कम की कैपेसिटी हो। कहां पे? अगर आपने वो कार या जो व्हीकल खरीदा है वो किस लिए खरीदा है, फर्दर सप्लाई करने के लिए, मतलब आपका काम ही क्या है, आप व्हीकल खरीदते हो और बेचते हो, तो ऐसे केस में आपको क्रेडिट मिल जाएगा। तो आपका बिजनेस ही अगर कार या मोटर व्हीकल खरीदने बेचने का, तो ऐसे केस में आपको क्रेडिट मिल जाएगा। और दूसरा, आप ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर की सर्विसेज प्रोवाइड करते हो, मतलब आप ओला उबर में गाड़ी चलाते हो, उसके लिए आपने गाड़ी परचेज करी, तो आपका काम ही क्या है, गाड़ी परचेज करके और उसके ऊपर आप लोगों को ट्रांसपोर्टेशन की सर्विसेज देते हो, तो ऐसे केस में उस गाड़ी खरीदने पे भी आपको क्या मिल जाएगा, क्रेडिट मिल जाएगा।
अगर आपका ड्राइविंग स्कूल है, आपने कोई कार वगैरह खरीदी लोगों को ड्राइविंग की ट्रेनिंग देने के लिए, तो ऐसे केस में भी उस कार पे आपको क्रेडिट मिल जाएगा। तो ऑल ओवर क्या निकला कि अगर गुड्स कैरी करने के लिए तो क्रेडिट मिल जाएगा, पैसेंजर कैरी करने के लिए तेरह से ज्यादा की सीट है तो क्रेडिट मिल जाएगा, तेरह तक अगर सीट है तो ऐसे केस में देखा जाएगा कि क्या फर्दर सप्लाई के लिए है, क्या ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर के लिए है, क्या ट्रेनिंग ऑफ ड्राइविंग के लिए है, तो अगर के लिए तो अलाउ हो जाएगा, वरना आपको क्रेडिट अलाउ नहीं होगा, क्रेडिट नहीं मिलेगा। एक और बात ध्यान रखना, हमने मोटर व्हीकल की बात करी तो मोटर व्हीकल में कुछ चीजें नहीं आती हैं। अगर कोई चीज मोटर व्हीकल में नहीं आती तो इसका मतलब उसके ऊपर ब्लॉक क्रेडिट लगेगा भी नहीं, मतलब ITC मिल जाएगा। अब मोटर व्हीकल में क्या क्या नहीं आता, चलिए बात करते हैं। Motor vehicle does not include railway, तो रेलवे को मोटर व्हीकल में नहीं रखा जाता, तो उसके ऊपर क्रेडिट मिल जाता है। अगर कोई स्पेशल पर्पस व्हीकल है, मान लो कोई फैक्ट्री है, फैक्ट्री में गोदाम है, गोदाम में माल को ऊपर नीचे रखने के लिए हमारे पास फोर्कलिफ्ट है। अब वो नॉर्मल रोड पे नहीं चलती, वो तो एक एनक्लोज बंद प्रीमाइस में कुछ स्पेशल पर्पस के लिए यूज किया जाता है, तो ऐसे चीज को मोटर व्हीकल में नहीं रखा जाता। इनके खरीदारी पे आपको क्रेडिट मिल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसके बाद अगर कोई ऐसा व्हीकल है जिसके चार से कम व्हील है एंड यहां पे एंड है लेस देन 25 सीसी इंजन, अगर बाइक भी खरीदोगे तो भी उसके ऊपर आपको क्रेडिट अलाउ नहीं होगा। बट हाँ, अगर वो बाइक 25 सीसी से कम का इंजन है तो आपको क्रेडिट अलाउ हो जाएगा, क्योंकि वो मोटर व्हीकल के डेफिनेशन में नहीं आएगा। तो ऐसा मोटर व्हीकल जो दो कंडीशन फुलफिल कर रहा हो, क्या उसके व्हील भी चार से कम होने चाहिए एंड उसका इंजन भी 25 सीसी से कम होना चाहिए, तब आपको क्या मिल जाएगा, उसके ऊपर क्रेडिट मिल जाएगा, क्योंकि वो मोटर व्हीकल की डेफिनेशन में ही नहीं आएगा। बट प्रैक्टिकली अभी 25 सीसी से कम का कोई आता नहीं है, बट हाँ क्वेश्चन में आ सकता है, तो उस हिसाब से आपको देखना पड़ेगा कि मोटर व्हीकल की डेफिनेशन में इंक्लूड नहीं होता। तो ये तो था फर्स्ट पॉइंट ब्लॉक क्रेडिट का। अब आते हैं सेकंड पॉइंट पे ब्लॉक क्रेडिट के, वेसल और एयरक्राफ्ट। अगर आपका कोई वेसल या एयरक्राफ्ट आपने खरीदा है, आपने कोई शिप खरीद लिया या फिर आपने कोई एयरक्राफ्ट खरीद लिया, तो ऐसे केस में अगर वो एयरक्राफ्ट और शिप काम आता है गुड्स को कैरी करने के लिए, तो उसकी खरीदारी पे आपने जो जीएसटी पे किया है उसका ITC आपको मिल जाएगा। बट अगर वो काम आता है पैसेंजर कैरी करने के लिए तो आपको ITC अलाउ नहीं होगा, एक्सेप्ट चार केसेस में। किन केसेस में? अगर आपने वो परचेज किया है वेसल और एयरक्राफ्ट टू सप्लाई फर्दर, तो आपने मतलब बाद में सेल करने के लिए आपने एयरक्राफ्ट वगैरह खरीदा है, तो ऐसे केस में आपको क्रेडिट मिल जाएगा। अगर आपने वेसल एयरक्राफ्ट वगैरह खरीदा है to provide the passenger transportation services, let's say Go Air या फिर इंडिगो ने कोई विमान खरीद लिया, कोई एयरक्राफ्ट खरीद लिया, तो ऐसे केस में उस एयरक्राफ्ट की खरीदारी पे जो उसने जीएसटी पे किया उसका क्रेडिट मिल जाएगा, क्योंकि वो पैसेंजर ऑफ ट्रांसपोर्टेशन की सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है। उसके बाद अगर उस जहाज को चलाने के लिए, उस एयरक्राफ्ट को चलाने के लिए ट्रेनिंग दी जा रही है, उसको नेविगेट करने के लिए ट्रेनिंग दी जा रही है, उसके लिए अगर आपने वेसल या एयरक्राफ्ट खरीदा है तब भी आपको क्या मिल जाएगा, ITC अलाउ हो जाएगा। बट अदरवाइज आपको ITC अलाउ नहीं होगा। तो कहने का मतलब अगर मान लो रिलायंस खरीद लेता है, रिलायंस कोई एयरक्राफ्ट खरीद लेता है अंबानी जी के आने जाने के लिए, तो ऐसे केस में ऐसे एयरक्राफ्ट पे ITC अलाउ नहीं होगा।
तो सिंपल बात क्या है, अगर गुड्स कैरी करने के लिए तो अलाउ हो जाएगा, पैसेंजर कैरी करने के लिए तो अलाउ नहीं होगा, एक्सेप्ट थ्री केसेस में। परचेज किया है for further supply, transportation of passenger की सर्विसेज के लिए और ट्रेनिंग के लिए, ट्रेनिंग ड्राइविंग की भी हो सकती है, नेविगेशन की भी हो सकती है, ठीक है, तो ITC अलाउ हो जाएगा। चलिए अब थर्ड पॉइंट आता है ब्लॉक क्रेडिट का। थर्ड पॉइंट, थर्ड पॉइंट में क्या बोला है कि अगर कोई जनरल इंश्योरेंस की सर्विसेज लेते हो आप, अपन ने ऊपर जो मोटर व्हीकल, वेसल, एयरक्राफ्ट की बात की ना, तो अगर हमने उसका कोई इंश्योरेंस करवाया है या फिर हमने उसका रिपेयर एंड मेंटेनेंस करवाया है तो क्या उसके खर्चे पे क्रेडिट मिलेगा? तो बोल दिया गया कि अगर वो वेसल, एयरक्राफ्ट, मोटर व्हीकल, ऐसा मोटर व्हीकल, वेसल, एयरक्राफ्ट है जिसके ऊपर क्रेडिट अवेलेबल है, मतलब हमने जब पॉइंट वन टू में बोला था ना कि गुड्स के लिए खरीदेंगे तो क्रेडिट अवेलेबल है, तो मतलब अगर पॉइंट वन और टू में जो हमने डिस्कस किया ब्लॉक क्रेडिट के, अगर उसमें ITC अवेलेबल है उस मोटर व्हीकल, वेसल, एयरक्राफ्ट पे, तो ऐसे केस में उस मोटर व्हीकल, वेसल, एयरक्राफ्ट के जनरल इंश्योरेंस और रिपेयर एंड मेंटेनेंस पे भी आपको ITC अलाउ कर दिया जाएगा। बट अगर उसके ऊपर ITC अलाउ नहीं है पॉइंट वन एंड टू में, तो आपको इसके general insurance, repair and maintenance पे भी ITC अलाउ नहीं किया जाएगा। बट उसमें भी एक्सेप्शन है। अगर आप मैन्युफैक्चरर हो, आप क्या बनाते हो, आप कार बनाते हो, ठीक है, अब कार बनाते हो तो आपने कार का क्या करवाया है, इंश्योरेंस करवाया है, रिपेयर एंड मेंटेनेंस करवाया है, तो ऐसे केस में आपको क्रेडिट अलाउ कर दिया जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो मैन्युफैक्चरर ऑफ सच व्हीकल को क्रेडिट अलाउ हो जाएगा, भले पॉइंट वन टू में क्रेडिट अलाउ हो या नहीं हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। या फिर अगर आपने व्हीकल जिससे इंश्योरेंस करवाया है, मान लो मैंने व्हीकल इंश्योरेंस करवाया बजाज फाइनेंस से, अब बजाज फाइनेंस ने आगे जाके किससे इंश्योरेंस करवा लिया, जनरल इंश्योरेंस से, ठीक है। अब मैंने जब बजाज इंश्योरेंस से करवाया तो ऐसे केस में मेरे को तो ITC अलाउ नहीं किया जाएगा, बट जो बजाज इंश्योरर है जिसने आपका व्हीकल इंश्योर किया है, अगर वो वापस इंश्योरेंस करवा रहा है तो उसके ऊपर उसको क्रेडिट मिल जाएगा। तो ध्यान रखना, क्या बात कर रहे हैं हम, अगर मोटर व्हीकल, वेसल, एयरक्राफ्ट पे क्रेडिट अवेलेबल नहीं है पॉइंट वन एंड टू में तो आपको भी ITC नहीं मिलेगा, और अगर वहां पे अवेलेबल है तो आपको ITC मिल जाएगा। But manufacturer of such vehicle है या फिर इंश्योरर ऑफ सच व्हीकल है तो उनको एनीवेज जनरल इंश्योरेंस और रिपेयर एंड मेंटेनेंस का क्रेडिट मिल जाएगा, ब्लॉक नहीं होगा। उसके बाद फोर्थ पॉइंट पे आ जाइए। फोर्थ पॉइंट क्या बोलता है कि अगर आपने कोई फूड एंड बेवरेज खरीदा है, अगर आपने आउटडोर कैटरिंग सर्विसेज ली है, आपने ब्यूटी ट्रीटमेंट लिया है, कॉस्मेटिक या प्लास्टिक सर्जरी करवाई है, हेल्थ सर्विसेज लिए हैं, लाइफ और हेल्थ इंश्योरेंस लिया है। कहने का मतलब आपने कोई फूड एंड बेवरेज खरीदा हो, आउटडोर कैटरिंग की सर्विसेज लिया हो, मतलब रेस्टोरेंट वगैरह का, ब्यूटी ट्रीटमेंट का सर्विसेज लिया हो, कॉस्मेटिक प्लास्टिक सर्जरी करवाया हो, हेल्थ सर्विसेज लिया हो, लाइफ और हेल्थ इंश्योरेंस करवाया हो। जैसे कंपनीज अपने एम्प्लॉइज का हेल्थ इंश्योरेंस करवा देती हैं, लाइफ इंश्योरेंस करवा देती हैं, या कंपनीज अपने एम्प्लॉय को हेल्थ की सर्विसेज दे देती हैं, ठीक है। तो ये सारे अगर सर्विसेज दी गई है, या फिर Renting, leasing, hiring of motor vehicle, aircraft, vessel. अगर आपने मोटर व्हीकल, वेसल, एयरक्राफ्ट को हायर पे लिया है, लीज पे लिया है, रेंट पे लिया है, जिसके ऊपर ITC अलाउ नहीं है पॉइंट वन और टू में, मतलब पॉइंट वन और टू में ITC अलाउ नहीं है, तो आपने उस मोटर व्हीकल, वेसल, एयरक्राफ्ट को अगर आपने रेंट पे, लीज पे, हायर पे ले लिया तो भी आपको उसके ऊपर क्रेडिट नहीं मिलेगा। इन सारी चीजों पे आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा, ITC नॉट अलाउड, ठीक है, क्योंकि ये सारे क्या हैं, पर्सनल नेचर के एक्सपेंस से हैं, तो इसलिए इनके ऊपर क्रेडिट नहीं मिलता है। बट हाँ, यहां पे बोल दिया गया कि अगर आपने ये सारे सर्विसेज लिए हैं to provide the same nature of services, same category of taxable supply provide करने के लिए अगर आपने ये सप्लाई लिया है तो ऐसे केस में आपको अलाउ हो जाएगा। जैसे let's say let's say कि मान लो ए लिमिटेड करके है जो कैटरिंग की सर्विसेज प्रोवाइड करता है, कैटरिंग की सर्विसेज प्रोवाइड करता है, उसको राम से क्या मिला, कॉन्ट्रैक्ट मिला कि आपको एक कैटरिंग करना है, ठीक है, यहाँ पे कैटरिंग करना है और उसके लिए आपको पूरा सारा देखभाल करना है, उसके लिए आपको दस लाख रुपए दिए जाएंगे। अब ए लिमिटेड ने क्या किया, खुद ने तो कुछ नहीं किया, इसने क्या किया, बी लिमिटेड से क्या किया, सर्विसेज ले लिया कैटरिंग का, मतलब सब कॉन्ट्रैक्टिंग कर दिया। तो ऐसे केस में ए लिमिटेड ने जो कैटरिंग का सर्विसेज लिया है बी लिमिटेड से, वो क्यों लिया है, ताकि वो आगे सर्विसेज प्रोवाइड सके कैटरिंग की। तो ऐसे केस में ए लिमिटेड ने जो बी लिमिटेड से सर्विसेज लिया है कैटरिंग का, उसके ऊपर ITC अलाउ हो जाएगा। अब अगर राम ने जो सर्विसेज लिया है ए लिमिटेड से, वो क्यों लिया है, खुद के कंजम्पशन के लिए, वो बिजनेस में लिया हो कैसे भी लिया कोई फर्क नहीं पड़ता, उसने आगे सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए नहीं लिया है, तो ऐसे केस में उसने जो पैसा पे किया उसके ऊपर क्रेडिट उसको नहीं मिलेगा। तो मतलब अगर आपने ये सर्विसेज लिए हैं to provide the further same category of services, तो आपको ITC अलाउ हो जाएगा। जैसे मैंने अगर कोई कार हायर पे ले ली टू प्रोवाइड आगे ऑन हायर, तो इसका मतलब मैंने सप्लाई लिया है to make the further taxable supply, तो ऐसे केस में क्रेडिट मिल जाएगा, अदरवाइज मेरे को क्रेडिट नहीं मिलेगा। उसके बाद अगर क्लब का मेंबरशिप लिया है, हेल्थ क्लब का मेंबरशिप लिया है, फिटनेस सेंटर का मेंबरशिप लिया है, तो उस मेंबरशिप पे भी आपको Input Tax Credit नहीं मिलेगा। अगर किसी कंपनी ने अपने एम्प्लॉइज को ट्रैवल बेनिफिट्स प्रोवाइड किए हैं, उसके लिए कुछ खर्चा किया, उसके ऊपर टैक्स पे किया है, तो उसके ऊपर भी जीएसटी नहीं मिलेगा, ITC नहीं मिलेगा। पर ध्यान रखना, जो हमने बात किया food and beverage, outdoor catering, beauty treatment, cosmetic plastic surgery, health services, life and health insurance, renting, leasing, hiring of motor vehicle, aircraft, vessel और membership of club, fitness centre, travel benefit to employees on vacation, तो फोर फाइव सिक्स पॉइंट में जो भी हमने डिस्कस किया है, अगर वो प्रोवाइड किया गया है एम्प्लॉय को, क्यों? क्योंकि कंपनी की स्टैचुरी ऑब्लिगेशन थी, एम्प्लॉयर की स्टैचुरी ऑब्लिगेशन थी, किसी एक्ट ने बोल रखा था कि ये चीजें आपको एम्प्लॉय को प्रोवाइड करनी पड़ेंगी, तो आपको यहां पे ITC अलाउ कर दिया जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। बट हाँ ध्यान रखना, कंपनी की पॉलिसी के अकॉर्डिंग अगर प्रोवाइड किया जा रहा है तो that is not a statutory obligation. Statutory obligation क्या होता है? जैसे फैक्ट्री एक्ट ने बोला, कोई एक्ट या फिर लॉ बोलता है तो उसे स्टैचुरी ऑब्लिगेशन बोलते हैं, अदरवाइज उसे स्टैचुरी ऑब्लिगेशन नहीं बोलेंगे।
ठीक है। तो जैसे मान लो अगर एम्प्लॉइज के घर पे जाने के लिए उन्हें मोटर व्हीकल या एयरक्राफ्ट की सर्विसेज दी जा रही है, वो कौन बोलता है कि भाई फैक्ट्री एक्ट बोलता है कि आपको ये सर्विसेज देनी पड़ेगी, तो ऐसे केस में उसका क्रेडिट मिल जाएगा। आपने कोई एम्प्लॉइज को हेल्थ इंश्योरेंस वगैरह प्रोवाइड किया, क्यों? क्योंकि आपका फैक्ट्री एक्ट बोलता था कि हेल्थ इंश्योरेंस करवाना पड़ेगा एम्प्लॉइज का, तो ऐसे केस में उसका क्रेडिट मिल जाएगा, अदरवाइज उसका क्रेडिट नहीं मिलेगा। उसके बाद आ जाइए पॉइंट नंबर सेवन पे, ब्लॉक क्रेडिट का पॉइंट नंबर सेवन। तो ये क्या है कि वर्क कॉन्ट्रैक्ट सर्विसेज और good services for self construction, कि भाई अगर आपने क्या किया, आपको कोई घर बनाना था, कोई कंस्ट्रक्शन करवाना था, तो आपने क्या किया, सामने वाले को ठेका दे दिया कि भाई गुड्स भी तू ले आना और कंस्ट्रक्शन भी कर देना, तो उसे बोलते हैं वर्क कॉन्ट्रैक्ट सर्विसेज, ठीक है। और एक हो सकता है कि आप खुद ही गुड्स खरीद के लाए और लेबर हायर पे लेके आए और उससे आपने कंस्ट्रक्ट करवाया, उसे बोलते हैं goods and services for self construction, ठीक है। ऐसा कोई भी अगर आपने गुड्स या सर्विसेज प्रोक्योर किया for construction of immovable property, को इमूवेबल प्रॉपर्टी जिसको मूव नहीं किया जा सकता उसे बोलते हैं इमूवेबल प्रॉपर्टी। मूवेबल प्रॉपर्टी है तो आपको ITC अलाउड है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर इमूवेबल प्रॉपर्टी के लिए आपने वर्क कॉन्ट्रैक्ट सर्विस या गुड्स एंड सर्विसेज परचेज करके लाए हो तो आपको Input Tax Credit नहीं मिलेगा। कब? ध्यान रखना, इसमें भी Input Tax Credit मिल जाएगा अगर आपने जो वर्क कॉन्ट्रैक्ट सर्विस लिया या फिर गुड्स एंड सर्विसेज आपने लिया है फॉर कंस्ट्रक्शन के लिए। देखो कंस्ट्रक्शन में रिपेयर वगैरह भी आ जाता है, तो अगर आपने ऐसा कोई खर्चा किया और उसे पी एंड एल में डेबिट कर दिया है, अगर उसे आपने पी एंड एल में खर्चा समझ के डेबिट कर दिया है तो ऐसे केस में उसके ऊपर ITC अलाउ हो जाएगा, तब आपको दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है। बट अगर आपने पी एंड एल में डेबिट नहीं किया, आपने उस खर्चे को क्या कर दिया, कैपिटलाइज कर दिया, जो आपने वर्क कॉन्ट्रैक्ट सर्विस लिया या फिर गुड्स एंड सर्विसेज लाया आप कंस्ट्रक्शन के लिए, उसको आपने अगर कैपिटलाइज कर दिया तो ऐसे केस में आपको देखना पड़ेगा कि वो खर्चा आपने इमूवेबल प्रॉपर्टी पे किया था, वो इमूवेबल प्रॉपर्टी अगर प्लांट एंड मशीनरी था तो आपको ITC अलाउ कर दिया जाएगा। अगर प्लांट एंड मशीनरी के अलावा कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी था तो उसके केस में वर्क कॉन्ट्रैक्ट सर्विसेज वगैरह की जो सर्विसेज हैं उसके ऊपर ITC आपको अलाउ नहीं किया जाएगा। तो सिंपल बात, अगर आपने कोई वर्क कॉन्ट्रैक्ट सर्विस किया है या फिर गुड्स एंड सर्विसेज लिए हैं for construction of immovable property और आपने पी एंड एल में चार्ज कर दिया तो क्रेडिट आपको मिल जाएगा। बट आपने पी एंड एल में चार्ज नहीं किया, आपने कैपिटलाइज कर दिया और कैपिटलाइज करने के बाद भी वो प्लांट एंड मशीनरी नेचर का है तो क्रेडिट मिल जाएगा, अगर प्लांट एंड मशीनरी नहीं है तो क्रेडिट नहीं मिलेगा। अब हमारे लिए जरूरी हो जाता है कि भाई प्लांट एंड मशीनरी क्या है। अब प्लांट एंड मशीनरी की डेफिनेशन क्या बोलता है, कोई भी ऐसा इक्विपमेंट, मशीनरी या फिर अपरेटस जो कि फिक्स है टू अर्थ बाय फाउंडेशन, तो मतलब ऐसा प्लांट एंड मशीनरी, ऐसा मशीनरी, इक्विपमेंट, अपरेटस जो कि धरती से फिक्स है, धरती से फिक्स है तभी तो वो इमूवेबल होगा। तो अगर वो धरती से फिक्स है और धरती पे फिक्स करने के लिए आपने क्या किया, मशीन के नीचे एक फाउंडेशन तैयार किया, मशीन के नीचे आपने मान लो एक फाउंडेशन तैयार किया, सीमेंट वगैरह से पूरा एक फाउंडेशन बनवाया जिसके ऊपर मशीन को रखा जाएगा, तो वो फाउंडेशन भी क्या हो जाएगा, प्लांट एंड मशीनरी की डेफिनेशन में आ जाएगा, इंक्लूडिंग सच फाउंडेशन और स्ट्रक्चर जिसके ऊपर उस मशीन को रखा गया है।
बट हाँ, प्लांट एंड मशीनरी में तीन चीजें नहीं आती, क्या? Land and building and other civil structure. अगर आपने कोई land and building civil structure बनवाया, कोई झोपड़ी बना ली, वो बना ली, ये सब उसमें नहीं आएगा। टेलीकम्युनिकेशन टावर और पाइपलाइन आउटसाइड फैक्ट्री, पाइपलाइन अगर इनसाइड फैक्ट्री है तो प्लांट एंड मशीनरी में आ जाएगा, पर अगर आपने पाइपलाइन आउटसाइड फैक्ट्री बिछाई है, पानी फैक्ट्री तक लाना था आपको, तो ऐसे केस में उसके ऊपर उसे प्लांट एंड मशीनरी में नहीं रखा जाएगा और उसके ऊपर ITC भी नहीं मिलेगा। तो मतलब अगर ये तीन चीजें हैं वो प्लांट एंड मशीनरी में नहीं आती, और प्लांट एंड मशीनरी में नहीं आती और इसके लिए वर्क कॉन्ट्रैक्ट सर्विस या गुड्स एंड सर्विसेज लिया है तो उसके ऊपर क्रेडिट नहीं मिलेगा। बट जो प्लांट एंड मशीनरी में आता है उसके तो ऊपर तो क्रेडिट मिल जाएगा। ठीक है, ठीक है। उसके बाद आ जाइए कि अगर आपने कोई सामान खरीदा है कॉम्पोजिशन सप्लायर से, तो ऐसे केस में उसके ऊपर आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा, क्योंकि बताओ कॉम्पोजिशन सप्लायर आपसे टैक्स कलेक्ट ही नहीं करता तो आपके क्रेडिट की बात भी आती नहीं है। और ऊपर से कॉम्पोजिशन सप्लायर ने भी अगर कोई माल खरीदा है तो उसके ऊपर भी उसको क्रेडिट नहीं मिलेगा। उसके बाद अगर आपने कोई माल खरीदा है for personal consumption, personal consumption हमने पहले ही बोला था क्रेडिट तभी मिलेगा अगर आप बिजनेस के लिए यूज करोगे। पर्सनल कंजम्पशन के लिए अगर कोई सामान खरीदोगे उसके ऊपर आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा, तो ब्लॉक क्रेडिट है। उसके बाद बोला गया है कि नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन। अब नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन कौन होता है? मान लो आउट ऑफ इंडिया को कोई बंदा है, वो इंडिया में आके थोड़े टाइम के लिए टेम्परेरी क्या करना चाहता है, व्यापार करना चाहता है, तो वो इंडिया में आके व्यापार करना चाहता है तो उसे क्या बोलेंगे, नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन। तो अगर कोई भी आउट ऑफ इंडिया का बंदा जिसका यहाँ पे कोई परमानेंट रेजिडेंस नहीं है, वो अगर इंडिया में आके कोई टेम्परेरी बेसिस पे कुछ व्यापार करना चाहता है तो उसे बोलेंगे नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन। तो यहाँ पे बोल दिया गया कि अगर नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन ने इंडिया में आके इंडिया में ही कोई गुड्स एंड सर्विसेज खरीदा है तो उसके ऊपर अगर उसने कोई जीएसटी पे किया है तो उसके ऊपर उसे ITC नहीं मिलेगा। अगर कोई नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन है, इंडिया में आके गुड्स एंड सर्विसेज परचेज करता है तो उसके ऊपर उसको क्रेडिट नहीं मिलेगा। दूसरी बात, अगर वो इंडिया में आके कोई गुड्स इंपोर्ट करता है तो उसे क्रेडिट मिल जाएगा, बट अगर वो सर्विसेज इंपोर्ट करेगा तो उसे क्रेडिट नहीं मिलेगा। तो कहने का मतलब अगर कोई नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन है इंडिया में और वो परचेज करता है, क्या करता है, वो इंपोर्ट ऑफ गुड्स कर रहा है, गुड्स का इंपोर्ट कर रहा है, तो उसे क्रेडिट मिल जाएगा। उसके अलावा उसे किसी भी चीज पे क्रेडिट नहीं मिलेगा, चाहे वो इंपोर्ट ऑफ सर्विस हो, चाहे इंडिया में ही उसने कोई गुड्स या सर्विसेज खरीदा, उसे ITC नहीं मिलेगा। उसके बाद अगर आपका कोई सामान खो गया है, अगर आपका कोई सामान खो गया है, कोई डिस्ट्रॉय हो गया है, खत्म हो गया है, चोरी हो गया है, तो ऐसे केस में उस सामान पे आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा। ठीक है, मान लो आपने एक आ, सामान परचेज किया, ठीक है, जिससे आप आउटपुट टैक्स उस क्या बनाओगे, आप एक आउटपुट सप्लाई बनाओगे, आप कोई गुड्स प्रोड्यूस करोगे। तो अगर आपका वो माल ही डिस्ट्रॉय हो गया, वो रॉ मटेरियल ही डिस्ट्रॉय हो गया, तो उसके ऊपर आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा। और मान लो उस रॉ मटेरियल से आपने वो गुड्स बना दिया और वो गुड्स आपका डिस्ट्रॉय हो गया, तो उस गुड्स में आपने जो भी रॉ मटेरियल यूज किया था उसके ऊपर आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा। तो ऐसा कोई भी आइटम जो कि लॉस्ट हो गया, डिस्ट्रॉय हो गया या फिर चोरी हो गया, उसके ऊपर आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा। और अगर आप ऑलरेडी क्रेडिट ले चुके हो और उसके बाद डिस्ट्रॉय वगैरह लॉस्ट हुआ है, तो आपने जो क्रेडिट ले रखा था उसे क्या करना पड़ेगा, रिवर्स करना पड़ेगा। उसके बाद अगर आपने कोई गिफ्ट या फ्री सैंपल दे दिया, आपने कोई रॉ मटेरियल खरीदा, उस रॉ मटेरियल से आपने कोई गुड्स बना के फ्री सैंपल दे दिया किसी कस्टमर को, गिफ्ट दे दिया, तो हमने क्रेडिट क्यों मिला था? क्योंकि आप आगे जाके आउटपुट सप्लाई पे टैक्स पे करने वाले थे। बट जब आपने फ्री में दे दिया, गिफ्ट दे दिया, फ्री सैंपल दे दिया, तो उसके ऊपर टैक्स पे नहीं हुआ, तो गवर्नमेंट बोलती है कि इसके रिलेटेड जो भी इनपुट है उसके ऊपर क्रेडिट नहीं मिलेगा। तो ऐसे रॉ मटेरियल जिससे कि आपने क्या बनाया था, गिफ्ट और फ्री सैंपल्स बनाए थे, उसके ऊपर आपको क्रेडिट नहीं मिलता। बट अगर आपने ऑलरेडी ITC ले लिया है तो हमें चेक करना पड़ेगा क्या वो शेड्यूल वन में फॉल कर रहा है। अगर वो शेड्यूल वन में फॉल कर रहा है, जैसे कि मान लो मैंने कोई बिजनेस एसेट है जो मैंने डिस्पोज ऑफ करी जिसके ऊपर ITC ले रखा है, तो ऐसे केस में मैं क्या करूंगा, जब वो मैं सप्लाई करूंगा तो शेड्यूल वन में आ जाएगा, तो मैं उसके ऊपर टैक्स पे करूंगा, तो ऐसे केस में आपको ITC अलाउ कर दिया जाएगा, बट आपको टैक्स पे करना पड़ेगा जो आपकी शेड्यूल वन की ट्रांजेक्शन होगी, जो भी आपने गिफ्ट या फ्री सैंपल दिया होगा। बट अगर वो शेड्यूल वन की ट्रांजेक्शन नहीं है, इसका मतलब आपको टैक्स पे नहीं करना है, और टैक्स पे नहीं करना है तो उसके रिलेटेड जो इनपुट्स हैं उसके ऊपर भी क्रेडिट नहीं मिलेगा। तो आपने अगर ऑलरेडी ले रखा है तो उसे रिवर्स करना पड़ेगा। चलिए, उसके बाद अगर आपने कोई टैक्स पे किया है एज पर सेक्शन 74, 129 और 130, मतलब आपने कोई टैक्स पे किया है 74 सेक्शन में टैक्स कब पे करते हैं, अगर आपने कोई फ्रॉड किया है तो गवर्नमेंट आपसे टैक्स मांगती है। 129, 130 में भी कब पे करते हैं, अगर आपका कोई सीजर या डिटेन हो जाता है माल, तो अगर आपने कोई वॉयलेशन किया है एक्ट का, फ्रॉड मिस रिप्रेजेंटेशन वगैरह किया है, उसके बदले में आपने कोई टैक्स पे किया है, तो उसका आपको कभी भी क्रेडिट नहीं मिलेगा, क्योंकि फ्रॉड करके आप टैक्स पे कर रहे हो फिर आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा। ठीक है, ये होता है आपका ब्लॉक क्रेडिट। ये पूरा था आपका ब्लॉक क्रेडिट जो कि हमने पढ़ा। ठीक है, उसके बाद हम बात करेंगे अब, उसके बाद क्या बात करेंगे, उससे पहले मैं आपको कुछ एक दो डेफिनेशन पढ़ा देना चाहता हूं, वो डेफिनेशन आपके आगे जाके काम में आएंगी। सबसे पहले एग्जेम्प्ट सप्लाई क्या होता है? एग्जेम्प्ट सप्लाई में क्या क्या आता है, हमने एग्जेम्पशन चैप्टर में पढ़ा था। एक तो निल रेटेड सप्लाई आती है जिसके ऊपर टैक्स रेट क्या होती है, निल होती है, या फिर जिसको नोटिफिकेशन या स्पेशल ऑर्डर से एग्जेम्प्ट कर दिया गया है, या फिर ऐसी सप्लाई जिसके ऊपर टैक्स नहीं लगता, लेट्स से अल्कोहल हो गया, पेट्रोल डीजल हो गया, है ना, जो पांच पेट्रोलियम प्रोडक्ट थे, aviation turbine fuel, natural gas वगैरह, उसे बोलते हैं एग्जेम्प्ट सप्लाई। और जीरो रेटेड सप्लाई किसे बोलते हैं? ये हमने इंपोर्ट एक्सपोर्ट चैप्टर में पढ़ा कि जीरो रेटेड सप्लाई बोलते हैं या तो आप एक्सपोर्ट कर रहे हो, या तो आप एक्सपोर्ट कर रहे हो, या फिर आपने सप्लाई किया है किसी एसईजेड डेवलपर और यूनिट को, तो उसे बोलते हैं जीरो रेटेड सप्लाई। ठीक है, चलिए अब मैं क्या समझाना चाहता हूं आपको, उसके लिए मैं आपके लिए एक छोटा सा एग्जांपल लूंगा। ठीक है, उसके लिए मैं आपसे एक छोटा सा एग्जांपल लूंगा, उसके बाद अपन डिटेल में जाएंगे। ठीक है, हमने सबसे पहले डिटेल में ये डिस्कस किया था कि हमें गवर्नमेंट क्रेडिट क्यों दे रहा है। गवर्नमेंट हमारे क्रेडिट इसलिए दे रहा है क्योंकि मैं जो इनपुट्स यूज कर रहा हूं उस इनपुट्स को यूज करके एक आउटपुट प्रोड्यूस करूंगा और उसको सेल करूंगा और उसके ऊपर टैक्स पे करूंगा, और उसके ऊपर टैक्स पे करूंगा तो गवर्नमेंट बोलती है कि यार तू टैक्स पे कर रहा है आउटपुट पे, चल तेरे को इनपुट पे क्रेडिट दे देते हैं। ठीक है, ये बात होती है। तो अब होता क्या है कि मैं कभी मान लो ऐसा सप्लायर हूं कि जो मैं ऐसी सप्लाई भी करता हूं जिसके ऊपर टैक्स बनता है, कुछ ऐसी सप्लाई भी करता हूं जो एग्जेम्प्ट है, तो मैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप की सप्लाई करता हूं। अब कैसे पता चलेगा कि कितना इनपुट मिलेगा कितना नहीं मिलेगा? लेट्स से एक कोचिंग इंस्टीट्यूट का एग्जांपल लेता हूं। ठीक है, मान लो एक एबी कोचिंग इंस्टीट्यूट है, एबी कोचिंग इंस्टीट्यूट है जो सीए सीएस सीएमए के पेनड्राइव CLASSES बेचता है और बुक्स बेचता है, पेनड्राइव CLASSES और बुक्स बेचता है। ठीक है, तो उसका सेल में क्या क्या आता है? एक तो वो बुक सेल करता है, बुक्स क्या होती हैं, एग्जेम्प्ट होती हैं। ठीक है, तो ये तो एग्जेम्प्ट सप्लाई होगी जो सेल ऑफ बुक्स है। और एक वो करता है sale of pen drive classes, sale of pen drive classes, वो क्या है, टैक्सेबल है, उसके ऊपर क्या लगता है, टैक्स लगता है। अब इसके लिए क्या किया, क्या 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 परचेज किया, पहले तो हमने एक तो परचेज किया पेन ड्राइव, एक तो पेन ड्राइव परचेज किया, तो पेन ड्राइव परचेज किया वो सिर्फ और सिर्फ किसमें काम आने वाली है, इस टैक्सेबल सप्लाई के काम आने वाली है। ठीक है, तो इसके ऊपर क्या क्या सिर्फ और सिर्फ किसमें काम आ रहा है, टैक्सेबल सप्लाई में काम आ रहा है। फिर मैंने क्या किया, परचेज किया, जैसा मान लो मैंने लिया प्रिंटिंग सर्विसेज। अब प्रिंटिंग सर्विसेज किससे और किसके काम आ रही है, सिर्फ और सिर्फ बुक्स के काम आ रही है। उसके बाद मैंने सर्विसेज लिया एडवर्टाइजमेंट सर्विसेज, प्रिंटिंग सर्विसेज सिर्फ और सिर्फ बुक्स के काम आ रही है, मतलब एग्जेम्प्ट सप्लाई में काम आ रही है। और एडवर्टाइजमेंट सर्विसेज में मैं बुक्स की भी एडवर्टाइजमेंट करता हूं और पेनड्राइव CLASSES की भी एडवर्टाइजमेंट करता हूं, तो ये क्या हो गया, कॉमन हो गया। तो मुझे सिर्फ आप खुद के लॉजिक से बताना कि देखो मैंने जो पेनड्राइव परचेज करी उसके ऊपर जो टैक्स पे किया वो पेनड्राइव मैं किसमें यूज कर रहा हूं, पेनड्राइव CLASSES प्रोवाइड करने में, जिसके ऊपर मैं टैक्स पे कर रहा हूं। तो इसका मतलब गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट मेरे को इस पे ऊपर क्रेडिट दे देगी, बिल्कुल दे देगी। क्यों? क्योंकि आप सिर्फ और सिर्फ क्या कर रहे हो, इससे टैक्सेबल सप्लाई कर रहे हो, तो गवर्नमेंट आपको क्रेडिट दे देगी क्योंकि आप आगे जाके उस पर टैक्स पे करोगे। अब जो मैं प्रिंटिंग सर्विसेज ले रहा हूं, प्रिंटिंग सर्विसेज ले रहा हूं, वो मैं किसके लिए कर रहा हूं, बुक्स को बेचने के लिए। और बुक्स क्या है, एग्जेम्प्ट। तो मतलब मैंने जो इनपुट लिया है वो ऐसे आउटपुट में यूज कर रहा हूं जिसके ऊपर टैक्स ही नहीं बनता। तो इसका मतलब गवर्नमेंट क्या मुझे इस पे क्रेडिट दे देगी? नहीं देगी, क्योंकि मैं आगे जाके टैक्स तो पे कर ही नहीं रहा, तो गवर्नमेंट मेरे को पुराना टैक्स क्रेडिट नहीं देगी। तो प्रिंटिंग सर्विसेज मतलब ऐसी सप्लाई, ऐसे इनपुट या इनपुट सर्विसेज जो सिर्फ और सिर्फ किसके काम आ रहे हैं, एग्जेम्प्ट सप्लाई में काम आ रहे हैं, उसके ऊपर आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा। उसके बाद आपने एडवर्टाइजमेंट सर्विसेज ली है। अब एडवर्टाइजमेंट सर्विसेज आपके सेल ऑफ बुक्स में भी काम आ रहा है और sale of pen drive classes में भी काम आ रहा है। बुक्स आपकी एग्जेम्प्ट है, पेन ड्राइव आपकी टैक्सेबल है। अब कैसे मैं पता लगाऊं कि एडवर्टाइजमेंट कितना टैक्सेबल के लिए है, कितना एग्जेम्प्ट के लिए है? तो इसे बोलेंगे कॉमन, मतलब ऐसी इनपुट या इनपुट सर्विसेज जो आपने लिए हैं टैक्सेबल के लिए भी और एग्जेम्प्ट के लिए भी, उन्हें बोलते हैं कॉमन इनपुट्स। तो उसके ऊपर जो भी टैक्स आपने पे किया है उसमें से आपको टैक्सेबल वाले के लिए जो आपने पे किया वो तो मिल जाएगा, एग्जेम्प्ट वाले के लिए जो आपने पे किया वो आपको नहीं मिलेगा। उसके लिए हम यूज करेंगे रूल 42। उसके लिए हम यूज करेंगे रूल 42 अगर हमें इनपुट या इनपुट सर्विसेज की बात करनी है। कोई कॉमन इनपुट या इनपुट सर्विसेज लिए हैं जो कि दोनों में काम आ रहे हैं, एग्जेम्प्ट और टैक्सेबल, तो हम यूज करेंगे रूल 42 जो बताएगा कि कितना पोर्शन एग्जेम्प्ट के लिए है, कितना पोर्शन टैक्सेबल के लिए है उस कॉमन क्रेडिट में से। और फिर हम रूल 43 का यूज करेंगे अगर आपने कोई कैपिटल गुड्स खरीदा है, अगर आपने कोई कैपिटल गुड्स खरीदा है जो टैक्सेबल सप्लाई के भी काम आ रहा है और एग्जेम्प्ट के भी काम आ रहा है, तो ऐसे केस में कितना टैक्सेबल के लिए कितना एग्जेम्प्ट के लिए वो पता लगेगा रूल 43 में कैपिटल गुड्स के केस में। ठीक है, तो यही लिखा हुआ फंडामेंटल ऑफ ITC कि अगर आपने कोई इनपुट खरीदा है या इनपुट सर्विसेज खरीदा है या कैपिटल गुड्स खरीदा है, वो सिर्फ और सिर्फ किसके काम आ रहा है, टैक्सेबल सप्लाई के या फिर जीरो रेटेड सप्लाई के। ध्यान रखना, जीरो रेटेड सप्लाई क्या होती है, एक्सपोर्ट की सप्लाई होती है। तो एक्सपोर्ट या फिर ऐसी डेवलपर को कर रहे हो तो इन सब चीजों को गवर्नमेंट प्रमोट करना चाहती है। तो जीरो रेटेड सप्लाई में भले ही आपका टैक्स बर्डन गवर्नमेंट जीरो कर देती है, पर जीरो रेटेड सप्लाई में आपको Input Tax Credit दे दिया जाता है। तो अगर आपने ये जो इनपुट इनपुट सर्विसेज और कैपिटल गुड्स का यूज किया जा रहा है सिर्फ और सिर्फ किसके लिए, टैक्सेबल और जीरो रेटेड सप्लाई के लिए, तो ऐसे केस में आपको पूरा ITC अलाउ कर दिया जाता है।
बट अगर आपने यूज किया है सिर्फ और सिर्फ नॉन बिजनेस पर्पज के लिए, पर्सनल पर्पज के लिए या फिर एग्जेम्प्ट सप्लाईज के लिए, तो ऐसे केस में आपको उसका ITC अलाउ नहीं किया जाता। और अगर आपने दोनों में यूज किया है, एग्जेम्प्ट में भी टैक्सेबल में भी, तो ऐसे केस में आपको ITC अवेलेबल तो कर दिया जाएगा, but for the portion of taxable और जीरो रेटेड सप्लाई। तो जो आपने जीरो रेटेड या टैक्सेबल सप्लाई करने के लिए किया होगा, सिर्फ उतने पोर्शन पे आपको क्या कर दिया जाएगा, अलाउ कर दिया जाएगा Input Tax Credit. एग्जेम्प्ट और नॉन बिजनेस वाले पे आपको अलाउ नहीं किया जाएगा। तो बात करते हैं रूल 42 की, जो बताता है कि कैसे अपोर्शन किया जाएगा ITC ऑन इनपुट और इनपुट सर्विसेज पे। तो ये क्या होता है, एक मंथली प्रोसेस होता है, मंथली प्रोसेस होता है, ठीक है। सबसे पहले अपन क्या करेंगे, सबसे पहले हमें पता लगाना है कि हमने इस महीने में कितना टोटल टैक्स पे किया है इनपुट और इनपुट सर्विसेज पे। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले पता लगाएंगे कि इनपुट और इनपुट सर्विसेज जो मैंने इस महीने में लिए हैं उस पर टोटल कितना टैक्स पे किया है, उस पर टोटल कितना जीएसटी पे किया है, उसे डिनोट करेंगे हम टी से, वो लिख लेंगे हम, ठीक है। अब उसमें से हम क्या करेंगे, जो चीजें हमें अलाउ नहीं है वो लेस करते जाएंगे। क्या क्या अलाउ नहीं है, पहली बात, अगर हमने कोई ऐसा इनपुट या इनपुट सर्विसेज है जो यूज किया है सिर्फ और सिर्फ किसके लिए, नॉन बिजनेस या पर्सनल पर्पस के लिए। अगर आपने कोई ऐसा इनपुट या इनपुट सर्विसेज जो सिर्फ और सिर्फ non personal non business purpose के लिए यूज किया है, इसका मतलब उसका ITC आपको नहीं मिलना चाहिए, तो उसके ऊपर जितना आपने टैक्स पे किया है उससे बोलेंगे T1 और लेस कर देंगे, हमने जो टोटल टैक्स पे किया तो उसमें से लेस कर देंगे कि भाई ये तो हमें नहीं मिलेगा। दूसरी बात, अगर आपने कोई टैक्स पे किया है ऐसे इनपुट और इनपुट सर्विसेज पे जो सिर्फ और सिर्फ किसके काम आ रहे हैं, एग्जेम्प्ट सप्लाईज करने के काम आ रहे हैं, तो वो भी हमें क्रेडिट नहीं मिलेगा, तो उसे भी T2 नाम से डिनोट करके लेस कर दिया जाएगा। पहले हमने क्या किया था, टोटल टैक्स डिसाइड किया कि टोटल टैक्स कितना पे किया मंथ के अंदर। अब उसमें से हम वो वाली चीजें लेस करते जा रहे हैं जिसके ऊपर हमें क्रेडिट नहीं मिलने वाला। पहले हमने लेस किया ऐसे इनपुट और इनपुट सर्विसेज जो सिर्फ और सिर्फ नॉन बिजनेस पर्पस के लिए T1 नाम से, और जो सिर्फ और सिर्फ एग्जेम्प्ट सप्लाई के लिए T2 नाम से, उसे लेस कर दिया। अब हमने ब्लॉक क्रेडिट भी लेस कर दिया। ब्लॉक क्रेडिट कौन सा था, 17 सेक्शन 5 में अपन ने पढ़े थे कुछ आइटम जो हम भले किसी भी चीज में यूज करें, सारी कंडीशन फुलफिल करें, तो भी वो क्रेडिट हमें नहीं मिलेगा। अब ये ब्लॉक क्रेडिट वाला इनपुट जो हमने यूज किया हो वो भले टैक्सेबल सप्लाईज के लिए किया हो तो भी इसका क्रेडिट हमें नहीं मिलेगा, तो ये ब्लॉक क्रेडिट को लेस कर दिया T3 नाम से। अब उसके बाद जो टैक्स बचा वो कौन सा टैक्स है, वो ऐसा टैक्स है जो या तो हमने पे किया है सिर्फ और सिर्फ टैक्सेबल या जीरो रेटेड सप्लाई करने के लिए, या फिर ऐसा टैक्स जो कि हमने यूज किया है सिर्फ और सिर्फ जो कॉमन के लिए यूज किया, टैक्सेबल और एग्जेम्प्ट दोनों के लिए यूज किया।
उसमें ये बचा, क्योंकि टोटल टैक्स में से जो सिर्फ और सिर्फ एग्जेम्प्ट नॉन बिजनेस या ब्लॉक था वो तो हमने सारा हटा दिया। अब हमारे पास वही बचा जो सिर्फ और सिर्फ या तो टैक्सेबल के लिए काम में आया है या फिर टैक्सेबल और एग्जेम्प्ट दोनों में काम में आया है, तो उसे बोलेंगे C1। और ये जो अमाउंट होगा ये हम पूरा का पूरा अमाउंट हमारा क्या करेंगे, क्रेडिट लेजर में अवेल कर लेंगे। ये पूरा का पूरा अमाउंट हम क्या कर लेंगे, अवेल कर लेंगे। पर आप बोलोगे सर कॉमन क्रेडिट में से आपने बोला था एग्जेम्प्ट वाला तो आपको मिलेगा ही नहीं, मतलब ऐसे गुड्स इनपुट सर्विसेज और इनपुट्स जो कि दोनों में काम आ रहे थे, टैक्सेबल और एग्जेम्प्ट दोनों में, तो उसमें जो एग्जेम्प्ट के लिए काम आ रहा है उतना पोर्शन तो आपको मिलना ही नहीं चाहिए, बट आपने तो पूरा ले लिया। करेंगे उसको रिवर्स करेंगे, पहले हम एक बार पूरा का पूरा क्रेडिट ले लेंगे, पूरा का पूरा हम क्या कर लेंगे, ले लेंगे, बाद में हम पता लगाएंगे कितना पोर्शन एग्जेम्प्ट के लिए था उसे हम वापस कर देंगे। अब क्या किया, अब इसमें दोनों चीजें हैं, एक तो जो सिर्फ और सिर्फ टैक्सेबल के लिए है और एक कॉमन के लिए। तो अगर हम जो सिर्फ और सिर्फ टैक्सेबल के लिए जो इनपुट और इनपुट सर्विसेज यूज हुए हैं अगर वो लेस कर दें तो हमारे पास क्या आ जाएगा, सिर्फ और सिर्फ कॉमन क्रेडिट, मतलब ऐसे इनपुट और इनपुट सर्विसेज जो टैक्सेबल और एग्जेम्प्ट दोनों में यूज हुए हैं। तो मैंने T4 नाम से सिर्फ और सिर्फ टैक्सेबल और जीरो रेटेड सप्लाई वाले भी लेस कर दिए। अब मेरे पास बचा कॉमन क्रेडिट, जिसे बोलेंगे C2, जिसे बोलेंगे C2 common credit. अब ये ऐसा टैक्स है जो हमने exempt as well as taxable supply दोनों के लिए किया है, ठीक है। अब इसमें से पता लगाएंगे कि कितना पोर्शन एग्जेम्प्ट सप्लाई के लिए था, उसे बोलेंगे D1। मतलब C2 का कॉमन क्रेडिट का कितना पोर्शन एग्जेम्प्ट सप्लाई के लिए था वो हो जाएगा D1, और इसमें से C2 का कितना पोर्शन नॉन बिजनेस पर्पस के लिए था, कॉमन क्रेडिट का कितना पोर्शन नॉन बिजनेस पर्पस के लिए था, उसे बोलेंगे D2। D2 normally आपको कैलकुलेट करना नहीं है जब तक आपको क्वेश्चन में ना दे रखा हो। D2 क्या होता है, C2 का 5% क्या हो जाता है, D2 हो जाता है। अब आपको ये कैलकुलेट नहीं करना है क्वेश्चन में जब तक स्पेसिफिकली ना दिया हो। अब बात करते हैं D1 की। अब कॉमन क्रेडिट में से पता लगाना है कि कितना क्रेडिट, कॉमन क्रेडिट का कितना पार्ट एग्जेम्प्ट सप्लाई के लिए काम आ रहा है, तो वो आ जाएगा D1। कैसे पता लगाएंगे, टर्नओवर के बेसिस पे। हम बोलेंगे कि हमारा कॉमन क्रेडिट है C2, अब उसमें से हमने कॉमन भी सेल किया है, सॉरी एग्जेम्प्ट भी सेल किया है, टैक्सेबल भी सेल किया है, उसमें से एग्जेम्प्ट कितना सेल किया है उस रेशो में हम मान लेंगे कि जो कॉमन क्रेडिट का पार्ट है वो एग्जेम्प्ट सप्लाई के लिए काम में आया है। इसका मतलब common credit into exempt supply divide by total turnover in state क्या हो जाएगा, D1 हो जाएगा, कॉमन क्रेडिट का उतना पार्ट जो कि एग्जेम्प्ट सप्लाई के लिए काम में आया है। अब C2 तो हमने ऊपर कैलकुलेट कर लिया, ठीक है। अब हमें पता लगाना है कि एग्जेम्प्ट सप्लाई क्या होती है और टोटल टर्नओवर क्या होता है। एग्जेम्प्ट सप्लाई का डेफिनेशन दिया गया है, रूल 42 और रूल 43 दोनों में सेम रहेगा ये डेफिनेशन। क्या दिया गया है, एग्जेम्प्ट सप्लाई का डेफिनेशन दिया गया है। पहली बात तो एग्जेम्प्ट सप्लाई क्या होती है, निल रेटेड, एग्जेम्प्ट और नॉन टैक्सेबल सप्लाई। ये तो एग्जेम्प्ट सप्लाई होती होती है, डेफिनेशन में ही है।
नॉर्मल डेफिनेशन में भी निल रेटेड एग्जेम्प्ट और नॉन टैक्सेबल सप्लाई आती है। अब उसके बाद और गवर्नमेंट ने क्या बोला कि अगर आपने कोई सेल किया है, वो सेल किसमें, रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में टैक्सेबल है। आपने जो सेल किया है वो रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में टैक्सेबल है, टैक्स कौन पे करेगा, आपका कस्टमर पे करेगा, तो आपके लिए वो क्या माना जाएगा, एग्जेम्प्ट सप्लाई माना जाएगा। तो मतलब अगर आपने एज ए सप्लायर कोई सेल किया है जो कि रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में टैक्सेबल है, तो उसे भी एग्जेम्प्ट सप्लाई में इंक्लूड किया जाएगा। उसके बाद अगर आपने कोई लैंड या बिल्डिंग सेल किया है, अगर आपने लैंड या बिल्डिंग सेल किया है जो कि शेड्यूल थ्री में आता है, तो ऐसे केस में उसे भी क्या माना जाएगा, एग्जेम्प्ट सप्लाई माना जाएगा। नॉर्मली देखो शेड्यूल थ्री क्या होता है, शेड्यूल थ्री में आने वाली ट्रांजेक्शन सप्लाई ही नहीं होती, शेड्यूल थ्री में आने वाली ट्रांजेक्शन सप्लाई ही नहीं होती, तो जब सप्लाई ही नहीं होती तो वो एग्जेम्प्ट सप्लाई भी नहीं हो सकती। बट गवर्नमेंट ने बोल दिया कि शेड्यूल थ्री की बाकी ट्रांजेक्शन तो हम एग्जेम्प्ट सप्लाई नहीं मानेंगे, तो शेड्यूल थ्री की ट्रांजेक्शन को एग्जेम्प्ट सप्लाई में नहीं रखा जाएगा एक्सेप्ट लैंड एंड बिल्डिंग को। तो यहां पे बोल दिया कि लैंड एंड बिल्डिंग का जो सेल किया है आपने वो भले ही शेड्यूल थ्री में आ रहा है तो भी उसे क्या माना जाएगा, एग्जेम्प्ट सप्लाई माना जाएगा। बट कितना, आपने चाहे कितने में भी सेल किया हो, यहां पे हम क्या लेंगे, स्टैंप ड्यूटी वैल्यू लेंगे। आपने दो करोड़ में सेल किया हो, स्टैंप ड्यूटी वैल्यू डेढ़ करोड़ है, तो डेढ़ करोड़ ही माना जाएगा sale of land and building exempt supply, दो करोड़ नहीं माना जाएगा, ठीक है। उसके बाद सेल ऑफ सिक्योरिटी, देखो सेल ऑफ सिक्योरिटी हमने पढ़ा था कि सिक्योरिटी ना तो गुड्स होता है ना सर्विसेज होता है, इसका मतलब ये सप्लाई ही नहीं होता, और जब सप्लाई नहीं होता तो एग्जेम्प्ट सप्लाई भी नहीं हो सकता। बट गवर्नमेंट ने बोल दिया कि अगर आपने सिक्योरिटीज को सेल किया है तो उसे भी एग्जेम्प्ट सप्लाई में रखा जाएगा। कितना, one percent of the sale value. कितने में परचेज किया वो मतलब नहीं है, परचेज वैल्यू को मतलब नहीं रहेगा, आपने सिक्योरिटीज को कितने में सेल किया है उसका वन परसेंट हम क्या ले लेंगे, एग्जेम्प्ट सप्लाई में कैलकुलेट कर लेंगे। तो क्या होगा, nil rated exempt non taxable, outward taxable supply भले ही रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में जो टैक्सेबल हो रही है, sale of land and building, sale of security. Land and building में स्टैंप ड्यूटी वैल्यू लेंगे, सेल ऑफ सिक्योरिटी में one percent of sale value लेंगे। अब इसमें से क्या क्या चीजें एग्जेम्प्ट सप्लाई में नहीं आएंगी, देखो जो interest on loan deposit advance होता है, हमने एग्जेम्पशन चैप्टर में पढ़ा था कि वो एग्जेम्प्ट होता है, तो एग्जेम्प्ट होता है, एग्जेम्प्ट सप्लाई में आएगा। बट गवर्नमेंट ने बोल दिया कि interest on deposit loan advance को आपको एग्जेम्प्ट सप्लाई में नहीं लेना है। उसके बाद अगर आपने कोई ऐसी सप्लाई की जिसके ऊपर एक्साइज वैट और सीएसटी पे किया है, तो नॉर्मली ये वैल्यू ऑफ सप्लाई में इंक्लूड होता है, बट जब आप एग्जेम्प्ट सप्लाई कैलकुलेट करोगे तो ऐसे केस में इस एक्साइज वैट और सीएसटी को इंक्लूड नहीं किया जाएगा। मान लो आपने कोई सिगरेट सेल की है, ठीक है, आपने सिगरेट सिगरेट का एग्जांपल नहीं लेता हूं, मैं लेता हूं, मान लो आपने सेल किया है, पेट्रोल सेल किया है, ठीक है, पेट्रोल सेल किया है, अस्सी लाख रुपए का सेल किया और उसके ऊपर बीस लाख रुपए क्या है, एक्साइज ड्यूटी, एक करोड़ रुपए का सेल किया है। अब ये एग्जेम्प्ट सप्लाई है क्योंकि इस पे जीएसटी नहीं लगता, तो ऐसे केस में क्या अस्सी लाख एग्जेम्प्ट सप्लाई माना जाएगा, एक करोड़ माना जाएगा? तो नॉर्मली तो वैल्यू ऑफ सप्लाई क्या होता है, एक करोड़, बट हम यहाँ पे एक्साइज ड्यूटी वैट सीएसटी को इग्नोर करेंगे, जो मेन वैल्यू है अस्सी लाख रुपए उसी को किसमें रखेंगे, एग्जेम्प्ट सप्लाई में इंक्लूड किया जाएगा। अगर कोई वैल्यू ऑफ ड्यूटी स्क्रिप्ट है उसको भी एक्सक्लूड किया जाएगा। इतना बात ध्यान रखना है आपको एग्जेम्प्ट सप्लाई के लिए, एग्जेम्प्ट सप्लाई क्या होता है, ठीक है, ये हमने पता लगा लिया एग्जेम्प्ट सप्लाई। अब टोटल टर्नओवर इन स्टेट क्या होगा, तो उसने बोला कि जो आपका एग्जेम्प्ट सप्लाई आपने ऊपर कैलकुलेट किया है वो ले लेना, प्लस तो टैक्सेबल टर्नओवर, जो आपने टैक्सेबल सप्लाई की है उसको ऐड कर देना, आपका क्या आ जाएगा, total turnover in state. But ध्यान रखना ऊपर जो हमने एग्जेम्प्ट सप्लाई कैलकुलेट की थी उसमें हमने interest on loan deposit advance को इंक्लूड नहीं किया था, बट टोटल टर्नओवर में interest on loan deposit advance को इंक्लूड किया जाएगा, ठीक है, टोटल टर्नओवर में इसको भी इंक्लूड किया जाएगा, ठीक है, ये बात हो गई। तो ये हमारा मंथ, मंथली प्रोसेस है, ठीक है। चलिए अब हम आपको एक एग्जांपल से समझाता हूं, उसके बाद मैं आपको इसको वापस रिवाइज करा दूंगा तो आपके दिमाग में एकदम फिट हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल एबीसी लिमिटेड क्या है, दो प्रोडक्ट बनाता है, प्रोडक्ट ए जो कि टैक्सेबल है, प्रोडक्ट बी जो कि एग्जेम्प्ट है। दोनों का सेल कितना है, प्रोडक्ट ए का बीस लाख है, प्रोडक्ट बी का तीस लाख है। पार्ट्स परचेज, अब इन्होंने पार्ट्स परचेज किए, रॉ मटेरियल परचेज किए इसको बनाने के लिए, पार्ट एक्स परचेज किया जिससे सिर्फ और सिर्फ क्या बनेगा, प्रोडक्ट ए, मतलब सिर्फ और सिर्फ टैक्सेबल प्रोडक्ट बनेगा, तो पूरा क्रेडिट मिल जाएगा। पार्ट वाई जो कि सिर्फ और सिर्फ प्रोडक्ट बी के काम में आ रहा है, मतलब एग्जेम्प्ट में काम आ रहा है, तो इसके ऊपर तो क्रेडिट नहीं मिलेगा। पार्ट जेड जो कि दोनों के काम में आ रहा है, कॉमन में काम आ रहा है, तो उसके ऊपर टैक्स पे किया है। Also made a sale of land for दो करोड़, दो, दो करोड़ रुपए के लिए लैंड की सेल की है। स्टैम्प ड्यूटी पे करी हमने दो लाख रुपए, स्टैम्प ड्यूटी की रेट कितनी है, पांच परसेंट। तो हम इससे क्या निकालेंगे, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू निकालेंगे। कैसे निकलती है, देखो वैल्यू इंटू रेट क्या होता है, स्टैम्प ड्यूटी। तो हम अगर उल्टा कैलकुलेट करेंगे तो कितना हमने स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू क्या किया, दो लाख रुपए पे किया है, डिवाइड बाय फाइव परसेंट, क्योंकि फाइव परसेंट पे किया तो हमारा वैल्यू आ जाएगा कितना स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू है। एंड सेल ऑफ सिक्योरिटी किया है पांच करोड़ रुपए। हमने एक कार परचेज किया है having seating capacity of four of बीस lakh and tax paid there on दो लाख रुपए। इंटरेस्ट अर्न किया हमने फिक्स डिपॉजिट पे पांच लाख रुपए, और हमने एक मोबाइल फोन परचेज किया जो ओनर खुद के लिए यूज कर रहा है एक लाख रुपए का, और उसके ऊपर पच्चीस हजार रुपए का क्या किया है, जीएसटी पे किया है। तो सबसे पहले तो हम पता लगाएंगे कि हमने टोटल टैक्स कितना पे किया है इस मंथ में। सबसे पहले हमने तीन पार्ट परचेज किए थे, उसमें हमने साठ हजार रुपए, अड़तालीस हजार रुपए, बहत्तर हजार रुपए टैक्स पे किया था। तो ये हमने एक टैक्स पे किया साठ हजार, अड़तालीस हजार और बहत्तर हजार। प्लस हमने जो कार परचेज करी उसके ऊपर दो लाख रुपए का टैक्स पे किया है, और हमने जो मोबाइल फोन परचेज किया उसके ऊपर पच्चीस हजार रुपए का टैक्स पे किया है। तो ये सारा टोटल करेंगे तो हमारा टोटल टैक्स कितना आ गया, चार लाख पांच हजार रुपए, जिसे हम डिनोट करते हैं टी से।
टी से, ये इतना हमने टोटल टैक्स पे किया है। अब इसमें से हम क्या करेंगे, जो सिर्फ और सिर्फ किसके काम आया है, नॉन बिजनेस पर्पस के लिए, पर्सनल पर्पस के लिए काम आया है, उसको हटा देंगे, उसे क्या बोलते हैं, टी वन। तो जो मोबाइल फोन पे जो हमने टैक्स पे किया था वो सिर्फ और सिर्फ किसके काम आया था, पर्सनल पर्पस के लिए काम आ रहा था, तो वो पच्चीस हजार रुपए को हमने लेस कर दिया टी वन नाम से। अब उसके बाद ऐसा इनपुट जो सिर्फ और सिर्फ किसके काम आ रहा था, एग्जेम्प्ट सप्लाई के, तो हमने पार्ट एक्स वाई जेड की जब बात की थी, पार्ट एक्स किसके काम आ रहा था, टैक्सेबल के काम आ रहा था, पार्ट जेड कॉमन में काम आ रहा था, बट जो पार्ट वाई था वो प्रोडक्ट बी के काम आ रहा है, मतलब एग्जेम्प्ट प्रोडक्ट के काम आ रहा है, तो इसका जो अड़तालीस हजार है उसका क्रेडिट हमें नहीं मिलेगा, तो टी टू नाम से इसको लेस कर दिया जाएगा, अड़तालीस हजार लेस कर दिया। उसके बाद ऐसा क्रेडिट जो कि ब्लॉक क्रेडिट है अंडर सेक्शन 17 सबसेक्शन 5, तो हमने जो कार परचेज की थी जिसकी सीटिंग कैपेसिटी कितनी है, चार, तो ऐसे केस में वो ब्लॉक क्रेडिट है, तो उसके ऊपर जो टैक्स पे किया वो हमें अलाउ नहीं होगा, तो टी थ्री नाम से इस टैक्स को मैंने लेस कर दिया। अब हमारे पास बचा एक लाख बत्तीस हजार, जो क्या है, जो या तो मैंने सिर्फ और सिर्फ टैक्सेबल सप्लाई के लिए किया है या फिर मैंने कॉमन पर्पस के लिए किया है। तो अगर आप देखोगे sixty thousand plus seventy two thousand कितना हो गया, वन लाख थर्टी टू थाउजेंड मेरा क्या आ गया, सी वन आ गया। अब इतना क्रेडिट मैं क्या कर लूंगा, ले लूंगा, ये पूरा का पूरा क्रेडिट मैं अवेल कर लूंगा, गवर्नमेंट से ले लूंगा। अब उसके बाद इसमें से मैं क्या लेस करूंगा, जो मैं सिर्फ और सिर्फ टैक्सेबल सप्लाई के लिए कर रहा हूं, तो मैंने टैक्सेबल सप्लाई के लिए साठ हजार रुपए किया है पार्ट एक्स, ये मैंने लेस कर दिया। बचा क्या फिर मेरे पास बहत्तर हजार रुपए कॉमन क्रेडिट। ये है कॉमन क्रेडिट जो कि टैक्सेबल के भी काम आया और एग्जेम्प्ट के भी काम आया। अब इसमें से पता लगाना है कितना एग्जेम्प्ट के लिए है, कितना टैक्सेबल के लिए है। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, डी वन कैलकुलेट करना पड़ेगा। और डी वन कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास होना चाहिए एग्जेम्प्ट सप्लाई और टोटल टर्नओवर। और एग्जेम्प्ट सप्लाई अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो सबसे पहले हमने एक एग्जेम्प्ट प्रोडक्ट बी का सेल किया है कितना, तीस लाख रुपए का, एक तो ये हो जाएगा प्लस, और हमने क्या एग्जेम्प्ट सेल किया है। अब देखो रूल 42 में sale of land and building को भी क्या माना जाता है, एग्जेम्प्ट माना जाता है, कितना, स्टैंप ड्यूटी वैल्यू। तो स्टैंप ड्यूटी वैल्यू कैलकुलेट करेंगे, दो लाख डिवाइड बाय फाइव परसेंट, ये आपका क्या आ जाएगा, स्टैंप ड्यूटी वैल्यू आ जाएगा चालीस लाख रुपए। तीस लाख प्लस चालीस लाख प्लस और आपने कोई आ, सेल ऐसा किया हो जो कि एग्जेम्प्ट हो, sale of security, sale of security के केस में भी one percent of the sale value क्या माना जाता है, एग्जेम्प्ट सप्लाई। तो पांच करोड़ का एक परसेंट कितना हो गया, पांच लाख। और कोई मैंने सेल किया है, इंटरेस्ट अर्न किया है, देखो इंटरेस्ट हमारे एग्जेम्प्ट सप्लाई में नहीं आता, ये हमने रूल 42 का जो एग्जेम्प्ट सप्लाई की डेफिनेशन में पढ़ा था, तो इसको इंक्लूड नहीं किया जाएगा। तो पांच करोड़ का एक परसेंट कितना हो जाएगा, पांच लाख। तो तीस लाख प्लस चालीस लाख प्लस पांच लाख कितना हो गया, पिचहत्तर लाख रुपए का मेरा क्या हो गया, एग्जेम्प्ट सप्लाई हो गया। अब टोटल टर्नओवर कैलकुलेट करूंगा, पिचहत्तर लाख तो ये हो गया, प्लस जो हमने प्रोडक्ट ए का सेल किया था वो कितना किया, बीस लाख रुपए का, तो ये हो गया बीस लाख। और जो इंटरेस्ट ऑन फिक्स्ड डिपॉजिट मैंने एग्जेम्प्ट में इंक्लूड नहीं किया था, टोटल टर्नओवर में इंक्लूड होगा, तो इस पांच लाख रुपए को और इंक्लूड कर लूंगा। तो पचहत्तर लाख प्लस पच्चीस लाख प्लस पांच लाख, सॉरी बीस लाख, सॉरी पचहत्तर लाख प्लस 20 लाख था ये प्रोडक्ट जो मैंने ए सेल किया है, तो 20 लाख 75 लाख प्लस 5 लाख कितना हो गया, 1 करोड़ रुपए हो गया, 1 करोड़ रुपए। अब इस 1 करोड़ रुपए ये क्या हो गया, टोटल टर्नओवर। तो मैं क्या करूंगा, जो मैंने सी टू कैलकुलेट किया था बहत्तर हजार रुपए इंटू एग्जेम्प्ट सप्लाई 75 lakh divided by total turnover 1 crore, तो ये क्या आ जाएगा 54,000। तो मेरा ऐसा मतलब ये वो पार्ट है जो कॉमन क्रेडिट में से एग्जेम्प्ट सप्लाई के लिए काम आ रहा था 54,000। तो ये मुझे क्या करना पड़ेगा, रिवर्स करना पड़ेगा। कहने का मतलब मैंने टोटल 1,32,000 का मैंने क्या ले लिया था, क्रेडिट ले लिया था। अब इसमें से मैं क्या कर दूंगा, 54,000 रिवर्स कर दूंगा, रिवर्स कर दूंगा ITC में से, ठीक है। तो ये मेरा बाकी बचा हुआ क्या जाएगा, कॉमन क्रेडिट में से कितना एलिजिबल है वो क्या आ जाएगा, सी थ्री। इस प्रकार से ये सॉल्व होता है, ठीक है। अब मैं आपको एक बार वापस इसको रिवाइज करवा देता हूं। तो सबसे पहले क्या करना है, मंथली बेसिस पे टोटल टैक्स कितना पे किया वो लेना है, उसमें से हमें लेस करना है कितना मैंने सिर्फ और सिर्फ पर्सनल और बिजनेस पर्पस के लिए किया वो लेस कर दूंगा, कितना मैंने सिर्फ और सिर्फ एग्जेम्प्ट के लिए किया वो लेस कर दूंगा, ब्लॉक क्रेडिट लेस कर दूंगा, मेरे पास सी टू आ जाएगा कॉमन क्रेडिट। अब उस सॉरी सी वन आ जाएगा, सी वन को मैं क्या करूंगा, पूरा क्रेडिट ले लूंगा। अब उसमें से मैं लेस करूंगा सिर्फ और सिर्फ टैक्सेबल वाला, तो मेरे पास आ जाएगा सी टू, वो आ जाएगा कॉमन क्रेडिट जो कि सिर्फ और सिर्फ टैक्सेबल और एग्जेम्प्ट दोनों के लिए हुआ है। उसके बाद उसमें से कितना एग्जेम्प्ट के लिए हुआ है वो मैं कैलकुलेट करूंगा डी वन, वो कैसे करूंगा, C two into E by F. E क्या होता है, exempt supply divide by total turnover. Exempt supply की बात करूं तो उसका फॉर्मूला क्या है, nil rated exempt non taxable outward supply under RCM, sale of land and building के केस में stamp duty value, sale of security के केस में 1% ऑफ सेल वैल्यू। इसमें एक्सक्लूड किया जाएगा interest on loan deposit advance के ऊपर जो अगर आपने इंटरेस्ट इनकम अर्न किया है उसको एग्जेम्प्ट सप्लाई में नहीं लिया जाएगा। शेड्यूल 3 की कोई भी transaction except sale and land और बिल्डिंग को छोड़ के बाकी कोई भी नहीं लिया जाएगा। एक्साइज वैट सीएसटी वगैरह के जो टैक्स हैं वो भी इसमें नहीं लिए जाएंगे, वैल्यू ऑफ ड्यूटी स्क्रिप भी नहीं लिया जाएगा। टैक्सेबल टर्नओवर में exempt turnover plus taxable supply आ जाएगी, उसमें ध्यान रखना interest on loan deposit advance जो एग्जेम्प्ट सप्लाई में नहीं लिया था वो यहां पे लेना पड़ेगा। अब ध्यान रखना, ये तो हमने किया मंथली प्रोसेस। अब इसी प्रकार से क्या होता है, एनुअल प्रोसेस होता है। सेम प्रोसेस हमें एनुअली भी करना पड़ता है रॉ मटेरियल के केस में, इनपुट और इनपुट सर्विसेज के केस में। फॉर एग्जाम्पल मान लो मैंने अप्रैल 21 से लेके मार्च 22 तक हर महीने मैंने ऊपर मंथली प्रोसेस किया और मेरे पास जो D1 का नंबर आया, D1 और D2 का टोटल मिला के नंबर आया, मतलब कॉमन क्रेडिट में से एग्जेम्प्ट सप्लाई कितना आया, 10 लाख रुपए हो गया। हर मंथ का मैंने ऐड किया तो 10 लाख रुपए हो गया, इतना मैंने रिवर्स कर दिया मंथली बेसिस पे। अब जब मैंने पूरे साल का कैलकुलेट किया, पूरे साल का सारे फिगर मैंने क्या लिया, पूरे साल के बेसिस पे लिए, सेम प्रोसेस करना है, पूरे साल के फिगर लेने हैं और मैंने कैलकुलेट किया तो अब मेरा D1 D2 आ रहा है कितना, 12 लाख रुपए, ठीक है। तो अब इसका मतलब मुझे रिवर्स कितना करना चाहिए था, 12 लाख रुपए, बट मैंने रिवर्स कितना किया, 10 लाख रुपए। तो मुझे 2 लाख रुपए क्या करना पड़ेगा और रिवर्स करना पड़ेगा, including interest at the rate 18% per annum. और कब से लगेगा इंटरेस्ट, 1 अप्रैल 2022 से।
1 अप्रैल 2022 से जब तक मैं ये 2 लाख रुपए पे नहीं कर देता तब तक के लिए मुझे इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा 18% पर एनम की रेट से। अब मान लो अगर मेरा जो साल के बेसिस पे कैलकुलेट कर रहा हूं वो आ रहा है 8 लाख रुपए, इसका मतलब मुझे रिवर्स कितना करना चाहिए था, 8 लाख रुपए, बट मैंने कर कितना दिया, 10 लाख रुपए। तो 2 लाख रुपए मैं क्या कर सकता हूं, क्रेडिट ले सकता हूं गवर्नमेंट से। 2 लाख रुपए मैं क्या ले लूंगा, क्रेडिट से ले लूंगा गवर्नमेंट से। कब तक ले सकता हूं, सितंबर मंथ की रिटर्न तक ले सकता हूं। पर ध्यान रखना ये ज्यादा इंपॉर्टेंट पोर्शन नहीं है एनुअल प्रोसेस वाला, फिर भी मैंने आपको बता दिया क्या कंसेप्ट है, बट ये एनुअल प्रोसेस वाला ज्यादा रेलेवेंट पोर्शन नहीं है। चलिए अब आ जाइए रूल 43 पे। रूल 43 टू हमने पढ़ा कि अगर इनपुट या इनपुट सर्विसेज है तो उसके केस में हम अपॉर्शनमेंट कैसे करते हैं। अब हम बात करेंगे अगर आपने कैपिटल गुड्स खरीदा है तो उस केस में आप अपॉर्शनमेंट कैसे करते हैं। ठीक है, देखिए रूल 43 में क्या होता है कि आपने जो कैपिटल गुड्स परचेज किए हैं, आपने जो कैपिटल गुड्स परचेज किए हैं, अगर वो कैपिटल गुड्स सिर्फ और सिर्फ किस काम में आ रहे हैं, टैक्सेबल और जीरो रेटेड सप्लाई के काम में आ रहे हैं, तो आपको उसके ऊपर पूरा का पूरा क्रेडिट मिल जाएगा। ठीक है, आप इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में ले सकते हो, पूरा का पूरा क्रेडिट आपको मिल जाएगा। जस्ट लाइक आपने रॉ मटेरियल वाले में किया था रूल 42 में, वैसा ही यहां पे भी है, बेसिक वही है। और अगर कैपिटल गुड्स सिर्फ और सिर्फ किसमें काम आ रहा है, नॉन बिजनेस पर्पज के लिए या फिर एग्जेम्प्ट सप्लाई के लिए, तो ऐसे केस में उसके ऊपर आपको ITC नहीं मिलेगा। अगर आपने 10 लाख रुपए की मशीन खरीदी, उसके ऊपर 1,80,000 टैक्स पे किया और वो मशीन काम में आ रही है टैक्सेबल और जीरो रेटेड सप्लाई के लिए, तो आपको पूरा का पूरा 1,80,000 क्रेडिट मिल जाएगा। बट अगर वो सिर्फ और सिर्फ काम आ रही है नॉन बिजनेस या एग्जेम्प्ट सप्लाई के लिए, तो आपको एक रुपया भी उसका क्रेडिट नहीं मिलेगा। उसके बाद अब ऐसी भी मशीन हो सकती है जो टैक्सेबल और एग्जेम्प्ट दोनों में काम आ रही हो, तो उसे हम बोलेंगे भाई कॉमन क्रेडिट। ठीक है, तो उसके ऊपर जो टैक्स पे किया है उसे हम क्या बोलेंगे, कॉमन क्रेडिट, उसे डिनोट किया जाएगा ए से। और जितनी भी ऐसी मशीनें हैं जो कॉमन में काम आ रही है, मान लो हमारे पास 4 ऐसी मशीनें जो कि टैक्सेबल और एग्जेम्प्ट दोनों में काम आ रही है, तो सबके ऊपर कितना कितना टैक्स पे किया है उसका हम टोटल कर लेंगे, उसे बोलेंगे टीसी, जिसे बोलते हैं कॉमन क्रेडिट। ठीक है, अब जो इतना जो क्रेडिट है, मतलब जो मैंने मशीन खरीदी, खरीदने पे वो कॉमन में काम आएगी टैक्सेबल और एग्जेम्प्ट दोनों में, उसके ऊपर मुझे पूरा का पूरा क्रेडिट एक बार मिल जाएगा। तो पूरा का पूरा 1,80,000 रुपए का क्रेडिट मुझे क्या मिल जाएगा, अभी गवर्नमेंट दे देगी। और गवर्नमेंट क्या बोलेगी, एक बार तो हमने तुझे 1,80,000 रुपए दे दिया, बट तू इस मशीन का यूज टैक्सेबल और एग्जेम्प्ट दोनों में करने वाला है, इसका मतलब तेरा क्रेडिट 1,80,000 नहीं बनता। तो गवर्नमेंट क्या करेगी, गवर्नमेंट ने बोला कि हम मानते हैं कि जो कैपिटल गुड्स है वो कितने महीने काम आता है, 60 महीने काम आता है। तो गवर्नमेंट बोलेगी जिस महीने तूने ये कैपिटल गुड्स खरीदा है उस महीने तू पूरा का पूरा क्रेडिट ले ले, ठीक है, जितना भी तूने टैक्स पे किया है। अब क्या करना, उस क्रेडिट को डिवाइड करना 60 से, 60 से डिवाइड करेगा तो तेरा क्या आ जाएगा, मंथली कॉमन क्रेडिट आ जाएगा।
मंथली कॉमन क्रेडिट आ जाएगा कि हर मंथ का इस महीने का तेरा कॉमन क्रेडिट कितना है जो एग्जेम्प्ट और टोटल दोनों में काम आ रहा है। अब इसमें से तो क्या करना, उस मंथ का जो एग्जेम्प्ट और टोटल टर्नओवर है उसके बेसिस पे क्या करना, एग्जेम्प्ट सप्लाई के रिलेटेड क्रेडिट निकाल लेना और उतना आपको गवर्नमेंट को वापस करना पड़ेगा, क्योंकि गवर्नमेंट ने आपको एक बार के लिए पूरा क्रेडिट दे दिया। अब गवर्नमेंट क्या कर रही है, गवर्नमेंट आपको बोल रही है कि ऐसा करना नेक्स्ट 60 महीने के लिए तू क्या करेगा कि उसको हर महीने का क्रेडिट जो होगा उसमें ई बाय एफ करके तू मुझे क्या कर देगा, वापस कर देगा। एग्जाम्पल के साथ करेंगे और समझेगा, पर बता देता हूं कि in GST common credit on capital goods are initially availed fully, पहले आपको पूरा क्रेडिट दे दिया जाता है, फिर मंथली बेसिस पे जितना क्रेडिट एग्जेम्प्ट सप्लाई को एट्रीब्यूट करता है उतना आपको गवर्नमेंट को वापस करना पड़ता है by adding to output tax liability. Output tax liability में ऐड करके आपको वापस करना पड़ता है गवर्नमेंट को। अब देखो यूजफुल लाइफ हमेशा 5 साल, जिसको 60 महीने या 20 क्वार्टर भी बोल सकते हैं, लिया जाता है। तो monthly common monthly credit calculate करने के लिए क्या करोगे, जो आपका कॉमन क्रेडिट है उसको डिवाइड करोगे 60 से, तो ये आपका क्या आ जाएगा, मंथली क्रेडिट आ जाएगा। अब मंथली कॉमन क्रेडिट को आप क्या करोगे, एग्जेम्प्ट सप्लाई से इंटू करोगे, डिवाइड करोगे टोटल टर्नओवर से। ये एग्जेम्प्ट सप्लाई और टोटल टर्नओवर जो हमने रूल 42 में किया था, सेम वही इसका फॉर्मूला यहां पे भी है। और आप क्या कैलकुलेट कर लोगे, कॉमन क्रेडिट में से कितना क्रेडिट एग्जेम्प्ट सप्लाई से रिलेटेड है वो हमें पता लग जाएगा, और उसे क्या करना पड़ेगा, आपको ऐड करना पड़ेगा आउटपुट टैक्स लायबिलिटी में, ऐड करना पड़ेगा आउटपुट टैक्स लायबिलिटी में। ठीक है, चलिए फॉर एग्जांपल एक एग्जांपल करते हैं, उससे समझेगा बहुत अच्छे से। अब एबीसी लिमिटेड है जो दो प्रोडक्ट बनाता है, प्रोडक्ट ए टैक्सेबल है, प्रोडक्ट बी एग्जेम्प्ट है। दोनों का सेल क्या है, देखो 20 लाख रुपए सेल है प्रोडक्ट ए का जो टैक्सेबल है, और 30 लाख रुपए सेल है प्रोडक्ट बी का जो कि एग्जेम्प्ट है। कैपिटल गुड्स परचेज किए हैं मैन्युफैक्चर करने के लिए, हमने मशीन एक खरीदी है जो कि सिर्फ और सिर्फ किसके काम आ रही है, प्रोडक्ट ए को बनाने में काम आ रही है। तो इसके ऊपर जितना भी हमने टैक्स पे किया है वो हमें क्रेडिट मिल जाएगा। क्यों? क्योंकि ए क्या है, टैक्सेबल प्रोडक्ट। मशीन दो है जो कि सिर्फ और सिर्फ प्रोडक्ट बी को बनाने में काम आ रही है, इसका मतलब सिर्फ और सिर्फ एग्जेम्प्ट प्रोडक्ट बनाने में काम आ रही है, तो इसका जो टैक्स पे किया वो हमें क्रेडिट नहीं मिलेगा। मशीन तीन जो हमने खरीदी है वो हमने दोनों के लिए यूज में ली है, taxable as well as exempt product के लिए। तो ऐसे केस में इसके ऊपर पूरा का पूरा क्रेडिट एक बार के लिए मिल जाएगा और बाद में हमें प्रोसेस करना पड़ेगा। चलिए देखते हैं क्या करना पड़ेगा। अब देखना, also made a sale of land for 2 crore, same details है जो हमने ऊपर वाले क्वेश्चन में किया है। चलिए अब आगे हम इसका क्या निकालते हैं, क्रेडिट निकालते हैं। सबसे पहले हमें कितना क्रेडिट मिल जाएगा, तो हमने मशीन वन जो परचेज किया है उसके ऊपर पूरा का पूरा क्रेडिट मिल जाएगा। क्यों? क्योंकि वो सिर्फ और सिर्फ किसके काम आ रहा है, टैक्सेबल प्रोडक्ट के काम आ रहा है। तो ये 6 लाख रुपए का जो हमने टैक्स पे किया था वो पूरा का पूरा क्रेडिट हमें मिल जाएगा। उसके बाद मशीन दो का क्रेडिट हमें बिल्कुल भी नहीं मिलेगा क्योंकि वो सिर्फ और सिर्फ एग्जेम्प्ट प्रोडक्ट के काम आ रहा है। मशीन थ्री का जो कि दोनों में काम आ रहा है, टैक्सेबल और एग्जेम्प्ट, उसका पूरा का पूरा क्रेडिट एक बार के लिए मुझे मिल जाएगा 7,20,000। तो मेरे पास टोटल क्रेडिट कितना ले लिया मैंने, 13,20,000। अब इसमें से मुझे देखना है कि कितना कॉमन क्रेडिट है, अगर कॉमन क्रेडिट देखूं तो सिर्फ और सिर्फ कौन सा है, मशीन तीन, मशीन नंबर तीन, जो कि टैक्सेबल और एग्जेम्प्ट दोनों में काम आ रही है, तो मैंने सात लाख बीस हजार यहाँ पे ले लिया। अब उसको मैंने मंथली में कन्वर्ट कर दिया, मंथ में कन्वर्ट कर दिया, डिवाइड कर दिया बाय सिक्सटी से, कितना आ गया, बारह हजार रुपए पर। मतलब हर मंथ का क्रेडिट कितना है, बारह हजार नेक्स्ट साठ महीने के लिए। तो ये वाला जो प्रोसेस करना है ना, ये नेक्स्ट सिक्सटी मंथ के लिए करना पड़ेगा। जिस मंथ में मैंने मशीन परचेज करी है उसके साठ महीने तक मुझे प्रोसेस करना पड़ेगा। अब वो बारह हजार रुपए जो मंथली क्रेडिट आया उसका मुझे क्या करना पड़ेगा, ई बाई एफ करना पड़ेगा। देखो ऊपर वाले क्वेश्चन में और नीचे वाले क्वेश्चन में सब डिटेल सेम थी, तो ऊपर वाले क्वेश्चन में हमारा एग्जाम सप्लाई कितना आया था, पिचहत्तर लाख और टोटल टर्नओवर एक करोड़ आया था। तो वही करूंगा मैं, बारह हजार रुपए का जो मेरा मंथली कॉमन क्रेडिट है टीएम, उसको मैं डिवाइड करूंगा वन करोड़ से इंटू करूंगा सेवेंटी फाइव लाख से। इसका मतलब इस महीने मेरा कॉमन क्रेडिट में से एग्जेम्प्ट सप्लाई के लिए कितना क्रेडिट है, नौ हजार रुपए। तो इस महीने मेरे को नौ हजार रुपए क्या करना पड़ेगा, आउटपुट टैक्स लायबिलिटी में ऐड करना पड़ेगा, आउटपुट टैक्स लायबिलिटी में ऐड करना पड़ेगा और ये टैक्स पे करना पड़ेगा। ठीक है, तो क्या करूंगा, तेरह लाख बीस हजार एक बार पूरा क्रेडिट ले लूंगा, फिर अगले साठ महीने तक मैं जो कॉमन में यूज आ रही है मशीन उसका क्रेडिट करता जाऊंगा रिवर्स, तो वो मैं रिवर्स करता जाऊंगा यहाँ पे। ठीक है, ये अपने आप को समझता है, इतना ही हमारा रूल 43 है। तो रूल 42, रूल 43 हमने करके देखा। अब कुछ स्पेशल ट्रीटमेंट है, हो सकता है, हो सकता है, ठीक है, क्या हो सकता है, हो सकता है कि आपके जो मशीनरी थी वो यूज में चेंज आ जाए। मान लो आपने जो मशीन वन खरीदी थी टैक्सेबल प्रोडक्ट के लिए, अब मान लो वो एग्जेम्प्ट में भी काम आ रही है, मतलब टैक्सेबल और एग्जेम्प्ट दोनों में काम आ रही है। हो सकता है कि भाई मशीन खरीदी हमने, पहले तो टैक्सेबल में काम ले रहे थे, अब हम टैक्सेबल और एग्जेम्प्ट दोनों में काम लेने लग गए। ठीक है, तो उसे बोलेंगे कॉमन यूज में। अब हो सकता है आप पहले मशीनरी को कॉमन यूज में ले रहे थे, अब आपने क्या कर दिया, उसको सिर्फ और सिर्फ टैक्सेबल प्रोडक्ट में काम लेना यूज कर दिया। तो उस टाइम पे हम ट्रीटमेंट क्या करेंगे, ये हमारे लिए ट्रीटमेंट बताया गया है। अब मान लो आपकी मशीन तो प्रोडक्ट बी में यूज हो रही है और प्रोडक्ट ए में यूज दोनों में हो रही है, बट दोनों क्या हुए, प्रोडक्ट बी जो एग्जेम्प्ट था वो भी क्या हो गया, टैक्सेबल हो गया। तो इसका मतलब पहले जो मशीनरी कॉमन में काम आ रही थी अब क्या हो गई, सिर्फ और सिर्फ टैक्सेबल के काम आने लग गई, क्योंकि दोनों प्रोडक्ट क्या हो गए, टैक्सेबल हो गए। तो ऐसे केस में क्या ट्रीटमेंट किया जाएगा वो हमें यहाँ पे पढ़ना है। ठीक है, अगर आपके कैपिटल गुड्स के यूज में चेंज आ जाता है या फिर गुड्स के स्टेटस में, मतलब जो एग्जेम्प्ट है वो टैक्सेबल हो जाए, टैक्सेबल एग्जेम्प्ट हो जाए, अगर ऐसा हो जाता है तो क्या ट्रीटमेंट किया जाएगा ऑन कैपिटल गुड्स पे जो हमने क्रेडिट लिया है। तो उसके लिए उसके लिए मैं आपको एग्जांपल से समझाता हूं। ठीक है, देखो पहला एग्जांपल ले लेते हैं।
एग्जाम्पल हमने लिखा हुआ है, सिर्फ फर्स्ट क्राइटेरिया लेते हैं। मतलब पहले मशीन क्या आ रही थी, कॉमन पर्पस के लिए यूज आ रही थी, टैक्सेबल और एग्जेम्प्ट दोनों में काम आ रही थी। अब वो किसमें आ रही है, सिर्फ और सिर्फ टैक्सेबल में काम आ रही है। अब वो सिर्फ और सिर्फ टैक्सेबल में काम आ रही है। देखो जब वो पहले कॉमन में काम आ रही थी तो हमने पूरा का पूरा क्रेडिट ले लिया होगा, तो हमने जो एक लाख अस्सी हजार रुपए का टैक्स पे किया, दस लाख की मशीन खरीदी, एक लाख अस्सी हजार रुपए का क्रेडिट टैक्स पे किया है, कब, एक चार दो हजार इक्कीस को। तो हमने अप्रैल दो हजार इक्कीस में ही पूरा का पूरा क्रेडिट ले लिया होगा, फुल क्रेडिट ले लिया होगा। और अगर अब वो मेरे क्या किसमें काम आ रही है, सिर्फ और सिर्फ टैक्सेबल में काम आ रही है, तो मैं अगर शुरुआत में भी पूरा का पूरा टैक्सेबल में काम ले रहा होता तो भी मैं पूरा क्रेडिट लेता, तो वो तो मैं ऑलरेडी ले चुका। अब सिंपल सी बात यह है कि जब वो मेरे कॉमन क्रेडिट में काम आ रही थी तो मैं क्या कर रहा था, हर महीने उसे क्या कर रहा था, मंथली कॉमन क्रेडिट निकाल के ई बाय एफ कर रहा था। क्यों? क्योंकि वो हर महीने मेरे एग्जेम्प्ट प्रोडक्ट बनाने में भी काम आ रही थी और टैक्सेबल प्रोडक्ट बनाने में भी काम आ रही थी। बट अब एक पंद्रह फरवरी 2022 से उसे क्या करने लग गया, सिर्फ और सिर्फ टैक्सेबल प्रोडक्ट बनाने लग गया। तो इसका मतलब अब आगे जाके एग्जेम्प्ट में काम नहीं आ रही है वो। तो पंद्रह फरवरी वाले महीने के बाद आपको किसी भी महीने में वो मंथली रिवर्सल करने की जरूरत नहीं है, ई बाय एफ करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अब वो मशीनरी कॉमन में काम आ ही नहीं रही है, एग्जेम्प्ट में काम आ ही नहीं रही है, वो सिर्फ और सिर्फ टैक्सेबल में काम आ रही है और क्रेडिट में पूरा ऑलरेडी ले चुका हूं, तो और कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। तो अगर पहले कॉमन में यूज हो रही थी और अब टैक्सेबल में यूज हो रही है, तो ऐसे केस में आप पूरा क्रेडिट ऑलरेडी ले चुके हो, पूरा क्रेडिट आप ऑलरेडी ले चुके हो, तो कुछ करने की जरूरत नहीं है। दूसरी बात, no further monthly reversal required, और टीसी में से निकाल लो। जो कॉमन क्रेडिट कैलकुलेट करते हैं उसमें से उसे रिमूव कर दो, क्योंकि अब वो कॉमन क्रेडिट नहीं रहा, क्योंकि वो सिर्फ और सिर्फ अब टैक्सेबल में काम आ रहा है और अब आपको फर्दर मंथली रिवर्सल करने की जरूरत नहीं है। ये बात अपने को समझता है। चलिए अब सेकंड एग्जांपल लेते हैं। अब सेकंड एग्जांपल लेते हैं। अब मान लो कि टैक्सेबल में काम आ रहा था, पहले टैक्सेबल में काम आ रहा था, अब क्या हो गया, कॉमन में यूज आने लग गया, एग्जेम्प्ट प्रोडक्ट भी बनाने लग गए। तो जब टैक्सेबल में काम आ रहा था, ठीक है, तो मैंने पूरा का पूरा क्रेडिट ले लिया होगा, फुल क्रेडिट ले लिया होगा, और कॉमन में आ रहा है तो भी मैं पूरा का पूरा क्रेडिट ले लूंगा, उसमें कोई दोहराई नहीं है। कॉमन में पूरा क्रेडिट मिल जाता है, टैक्सेबल में पूरा क्रेडिट मिल जाता है। फर्क क्या रहता है, कॉमन में क्या रहता है कि आपको रेस्ट ऑफ द जितना भी उसका यूजफुल लाइफ होता है उसमें आपको क्या करना पड़ता है, ई बाय एफ करना पड़ता है कि हर महीने की कितनी क्रेडिट है उसमें से कितना मैंने एग्जेम्प्ट के लिए किया, ठीक है। तो अब मुझे क्या करना पड़ेगा, पंद्रह फरवरी को जब मैं उसे कॉमन में यूज करने लग गया तो आपको क्या करना पड़ेगा, पंद्रह फरवरी से इसे क्या करना पड़ेगा, हर महीने इसे क्या करना पड़ेगा, कॉमन क्रेडिट में लेना पड़ेगा, कॉमन क्रेडिट में लेना पड़ेगा। मान लो एक लाख अस्सी हजार है, ठीक है, तो आपको डिवाइड बाय सिक्सटी करके तीन हजार रुपए उसको ई बाय एफ करना पड़ेगा हर महीने। हर महीने कब तक, जब तक इसकी यूजफुल लाइफ समाप्त नहीं हो जाती। कब होगी, एक चार दो हजार इक्कीस को खरीदा था मैंने, एक चार इक्कीस से पांच साल निकाल लो, इकतीस मार्च बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, तो इकतीस मार्च छब्बीस तक, मुझे क्या करना पड़ेगा, ये हर महीने ई बाई एफ करना पड़ेगा मार्च मंथ, मार्च 2022 से लेके, ठीक है। अब तक तो मैंने क्या किया, सिर्फ टैक्सेबल के लिए यूज किया, अब इसके बाद मैं सिर्फ एग्जेम्प्ट के लिए भी यूज कर रहा हूं, तो मंथली क्रेडिट को मुझे ई बाई एफ भी करना पड़ेगा, और क्रेडिट मैं ऑलरेडी पूरा ले चुका हूं। तो चलिए, अगर मैं पहले सिर्फ टैक्सेबल के लिए यूज कर रहा था, अब एक कॉमन में यूज कर रहा हूं, तो ऐसे केस में क्या करना है, पूरा क्रेडिट मैं ऑलरेडी ऑब्टेन कर चुका हूं तो कोई नो ट्रीटमेंट, बट मंथली जो रिवर्सल है वो करने पड़ेंगे, आपको कॉमन क्रेडिट में ऐड करना पड़ेगा और मंथली रिवर्सल करना पड़ेगा for the remaining useful life, remainder useful life, मतलब जो बची हुई लाइफ है। ऐसा नहीं कि जब मैंने कन्वर्ट किया वहां से पांच साल, जब मैंने ओरिजिनली परचेज किया था वहां से पांच साल काउंट होंगे, ना कि जहां से मैंने उसका कन्वर्ट किया है यूज, ठीक है। हमारे दो एग्जाम्पल हो गए। अब मैं आ जाता हूं थर्ड एग्जाम्पल पे, अब मैं आ जाता हूं थर्ड एग्जाम्पल पे। लेट्स से अब मैं पहले किस में यूज कर रहा था, एग्जेम्प्ट में यूज कर रहा था, सिर्फ और सिर्फ एग्जेम्प्ट में यूज कर रहा था। अब मैं किस में यूज करने लग गया, कॉमन में यूज करने लग गया, ठीक है। तो जब मैं एग्जेम्प्ट में यूज कर रहा था, सिर्फ और सिर्फ एग्जेम्प्ट में यूज कर रहा था, तो मैंने क्रेडिट अवेल नहीं किया था, क्योंकि जब मैं सिर्फ और सिर्फ एग्जेम्प्ट में यूज कर रहा हूं तो मैं क्रेडिट अवेल नहीं कर सकता। बट अब मैं क्या करने लग गया, कॉमन पर्पस के लिए यूज करने लग गया। तो जब कॉमन पर्पस के लिए यूज करने लग गया तो गवर्नमेंट ने क्या बोला, तो 15 फरवरी को जब कॉमन में यूज करने लगा ना, तब क्या कर, पूरा का पूरा क्रेडिट ले ले, एक लाख अस्सी हजार रुपए का क्रेडिट ले ले, एक लाख अस्सी हजार रुपए का क्रेडिट ले ले, एक लाख अस्सी हजार का क्रेडिट दे दिया। बट मुझे बताओ क्या ये सही है? क्योंकि हमने माना था कि एक चार दो हजार इक्कीस से पांच साल, मतलब 31 मार्च 2026 तक क्या है इसका यूजफुल लाइफ है। अब पांच साल में से आपने एक साल सिर्फ और सिर्फ किसमें यूज किया है, एग्जेम्प्ट में यूज किया है, फिर भी आपने उसे पूरा का पूरा क्रेडिट दे दिया, क्या गलत बात नहीं है? तो यहां पे गवर्नमेंट ने बोला ऐसा कर, एक बार तो पूरा का पूरा क्रेडिट ले ले, आप पूरा पूरा एक लाख अस्सी हजार क्रेडिट ले ले। अब क्या कर, जो एक साल तूने एग्जेम्प्ट पर्पज में यूज किया है उस एक साल के लिए तुझे क्रेडिट नहीं मिलना चाहिए, तो उतना तुझे रिवर्स करना पड़ेगा। कैसे रिवर्स करना पड़ेगा? गवर्नमेंट ने बोला देख, क्वार्टर होते हैं एक साल में चार, एक साल में कितने क्वार्टर होते हैं, चार होते हैं, तो पांच साल में, पांच साल जो यूजफुल लाइफ है उसमें कितने क्वार्टर हो जाएंगे, बीस हो जाएंगे। तो पर क्वार्टर तेरा कितना डेप्रिसिएशन बनता है, पांच परसेंट, मतलब पर क्वार्टर तो कितना यूज करता है, पांच परसेंट यूज करता है, सौ बाय बीस क्या हो जाएगा, पांच परसेंट, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने बोला ऐसा कर, जैसे ही तू एक क्वार्टर यूज करेगा या फिर part of the quarter use करेगा, उसे क्या मान लिया जाएगा, फाइव परसेंट तूने यूज कर लिया। तो मैंने एक चार दो हजार इक्कीस से, देखो मैं पहले एक बार और बता देता हूं कि जीएसटी में क्वार्टर क्या होते हैं। जीएसटी में देखो जैन से मार्च एक क्वार्टर हो जाता है, अप्रैल से जून एक क्वार्टर हो जाता है, जुलाई से सितंबर एक क्वार्टर हो जाता है और अक्टूबर से दिसंबर एक क्वार्टर हो जाता है। इसमें कोई चेंज नहीं होता, यही क्वार्टर है, इसी क्वार्टर की डेफिनेशन दे दिया गया है। अब मुझे बताओ, मैंने मशीन कब खरीदी थी? 1 अप्रैल को, और मैंने यूज करना कब चालू किया कॉमन में? 15 फरवरी को। मतलब 15 फरवरी तक मैं सिर्फ और सिर्फ एग्जेम्प्ट प्रोडक्ट में यूज कर रहा था। तो कितने क्वार्टर हो गए? अप्रैल से लेके जून वाला क्वार्टर, जुलाई से सितंबर वाला क्वार्टर और अक्टूबर से दिसंबर वाला क्वार्टर, 3 क्वार्टर तो ये हो गए। अब 2022 में जनवरी से मार्च वाला क्वार्टर मैंने बोला 5% क्वार्टर और पार्ट ऑफ द क्वार्टर, तो मेरे टोटल क्वार्टर कितने हो गए? 4 हो गए, अप्रैल से जून वाला, जुलाई से सितंबर वाला, अक्टूबर से दिसंबर वाला। उसके बाद जनवरी से फरवरी हुआ है, पार्ट ऑफ द क्वार्टर, उसे भी पूरा मान लिया जाएगा। तो इसका मतलब मैंने 4 क्वार्टर के लिए इस मशीन को यूज किया है सिर्फ और सिर्फ एग्जेम्प्ट सप्लाई के लिए, सिर्फ और सिर्फ एग्जेम्प्ट सप्लाई के लिए। तो गवर्नमेंट ने बोला ऐसा कर, 1,80,000 रुपए का 5% पर क्वार्टर 4 क्वार्टर के लिए कितना बनता है? 1,80,000 इंटू 5% इंटू 4 क्वार्टर, 36,000 रुपए। ऐसा करिए 36,000 रुपए तुझे क्या करना पड़ेगा? रिवर्स करना पड़ेगा। क्यों करना पड़ेगा रिवर्सल? क्योंकि तूने एक साल के लिए इसे सिर्फ और सिर्फ किसमें यूज किया है? एग्जेम्प्ट पर्पज के लिए यूज किया है। तो वो एक साल का जो क्रेडिट है वो तुझे क्या करना पड़ेगा? रिवर्स करना पड़ेगा, क्योंकि तेरे को पूरा का पूरा क्रेडिट दे दिया गया था। अब एक और चीज, जब मैं इसे कॉमन में यूज कर रहा हूं तो इसका मतलब मुझे हर मंथ क्या करना पड़ेगा? कॉमन क्रेडिट को रिवर्स करना पड़ेगा, ई बाई एफ करना पड़ेगा। तो 1,80,000 को 60 से डिवाइड करके 3,000, उसको मुझे क्या करना पड़ेगा? ई बाई एफ करना पड़ेगा हर महीने। कब तक? जब तक इसकी यूजफुल लाइफ है 31/3/2026 तक। ठीक है, तो ये क्या हो गया, अगर पहले एग्जेम्प्ट में यूज हो रहा था, अब कॉमन में यूज हो रहा है। तो देखो पूरा क्रेडिट ले लो और रिवर्स कर दो credit for the period for which used only in the exempt supplies, and reversal amount कितना होगा? 5% पर क्वार्टर और part of the quarter used for the exempt supply. और अब मंथली रिवर्सल भी करने पड़ेंगे क्योंकि कॉमन में यूज आ रहा है, तो इसे रिमेनिंग लाइफ के लिए मंथली क्वार्टर भी रिवर्सल करने पड़ेंगे और कॉमन क्रेडिट में ऐड करना पड़ेगा। ठीक है, ये बात अपने को समझ में आता है। अब उसके बाद हो सकता है कि पहले आप कॉमन में यूज कर रहे हो, अब आप एग्जेम्प्ट में यूज करने लग गए। पहले आप कॉमन में यूज कर रहे थे, अब आप एग्जेम्प्ट में यूज करने लग गए। चलिए अब एग्जाम्पल लेते हैं। पहले आप कॉमन में यूज कर रहे थे, अब आप करने लग गए एग्जेम्प्ट में। तो मुझे बताओ, आपने पूरा का पूरा क्रेडिट ले लिया होगा। अगर आप एग्जेम्प्ट कॉमन में यूज कर लेते तो पूरा का पूरा क्रेडिट आपने ले लिया होगा। एंड आप क्या कर रहे होगे, मंथली ई बाई एफ कर रहे होगे, मंथली ई बाई एफ कर रहे होगे। और अब हम क्या बोल रहे हैं कि अब आपने क्या किया, अब इसे एग्जेम्प्ट में यूज करना चालू कर दिया। तो इसका मतलब, इसका मतलब आपने पूरा क्रेडिट ले लिया, पूरे 5 साल का क्रेडिट ले लिया, बट आइडली आप जब से इसको एग्जेम्प्ट में यूज करने लग गए उसके बाद तो आप क्या करोगे, सिर्फ और सिर्फ एग्जेम्प्ट प्रोडक्ट बनाओगे, तो बाकी बचे हुए पीरियड का आपका जितना भी क्रेडिट है वो आपको क्या कर देना चाहिए, रिवर्स कर देना चाहिए। गवर्नमेंट ने आपको क्रेडिट दिया था पूरा का पूरा, क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट को लगा था कि आप पांच साल तक इसे यूज करोगे टैक्सेबल प्रोडक्ट बनाने में, बट आपने क्या किया, अब सिर्फ और सिर्फ एग्जेम्प्ट प्रोडक्ट बना रहे हो। तो बचा हुआ जो पीरियड है, हमने अभी तक इसको कितना क्वार्टर यूज किया है, चार क्वार्टर यूज किया है, तो टोटल क्वार्टर कितने होते हैं, बीस क्वार्टर, उसमें से मैंने चार क्वार्टर यूज कर लिया, अब कितने बचे, सोलह क्वार्टर। तो सोलह क्वार्टर के लिए मैं इसे किसमें यूज करने वाला हूं, एग्जेम्प्ट में, तो मुझे उतना क्रेडिट रिवर्स करना पड़ेगा, एक लाख अस्सी हजार into sixteen quarter into five percent, तो कितना हो गया, एक लाख अस्सी हजार into five percent into sixteen, तो एक लाख चौवालीस हजार रुपए मेरे को क्या करना पड़ेगा, रिवर्स करना पड़ेगा, आउटपुट टैक्स लायबिलिटी में ऐड करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि नेक्स्ट फोर ईयर तक आप इसे सिर्फ और सिर्फ एग्जेम्प्ट प्रोडक्ट में लेने वाले हो, तो आपको क्रेडिट नहीं मिलना चाहिए। और जब आप एग्जेम्प्ट में यूज करने लगे सिर्फ और सिर्फ, तो ये मंथली रिवर्सल का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, तो मंथली रिवर्सल बंद हो जाएगा। ठीक है, तो यही किया अपन ने। कॉमन से अगर एग्जेम्प्ट में जाते हो तो पूरा क्रेडिट आपने ऑलरेडी ले रखा है, तो जो बाकी बची हुई लाइफ है उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, रिवर्स करना पड़ेगा। No further monthly reversal required, अब आपको मंथली रिवर्सल करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, इतनी सी बात है। अब ये जो रूल 40 और रूल 43 हमने पढ़ा, ये था रूल ऑफ 42 और रूल 43। अब इसके लिए बैंक और एनबीएफसी को एक ऑप्शन दिया गया है, चाहे तो बैंक, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन और एनबीएफसी चाहे तो रूल 42 और रूल 43 फॉलो ना करे। तो क्या करेंगे सर, तो अगर रूल 42 और रूल 43 वो फॉलो नहीं करना चाहते तो वो क्या कर सकते हैं कि जितना उनका एलिजिबल ITC बनता है, एलिजिबल ITC मतलब एलिजिबल ITC में नॉन बिजनेस पर्पस वाला और ब्लॉक क्रेडिट नहीं आता, ब्लॉक क्रेडिट और नॉन बिजनेस पर्पस वाला क्रेडिट हटा दो, बाकी बचा हुआ टैक्सेबल और एग्जेम्प्ट वाला जितना भी क्रेडिट है उसका वो क्या कर सकते हैं, 50% क्रेडिट क्या कर सकते हैं, अवेल कर सकते हैं ऑन इनपुट, इनपुट सर्विसेज और कैपिटल गुड्स, और बाकी उन्हें छोड़ना पड़ेगा। गवर्नमेंट ने बोला कि आपके लिए सिंप्लीफाई कर देते हैं, आपको रूल 42 43 यूज मत करो, आप ऐसा करना सिर्फ 50% क्रेडिट ले लेना और मुंह मत दिखाना किसको, बैंक, फाइनेंशियल ईयर, एनबीएफसी को। तो वो ये ऑप्शन ऑप्ट कर सकते हैं। पर ध्यान रखना, एक बार ये ऑप्शन ऑप्ट कर लिया तो जो बाकी बचा हुआ पीरियड है फाइनेंशियल ईयर, वो उस फाइनेंशियल ईयर में वापस रिवर्स नहीं कर सकते, यही ऑप्शन आपको ऑप्ट करना पड़ेगा। दूसरी बात, अगर उन्होंने अपने इंटर ब्रांच से कोई सर्विसेज लिए तो उसके ऊपर 50% का रेस्ट्रिक्शन नहीं लगता, उसके ऊपर पूरा का पूरा 100% उन्हें क्या मिल जाएगा, क्रेडिट मिल जाएगा। ये ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है तो इसके ऊपर ज्यादा फोकस करने की जरूरत नहीं है, ये ऐसे ही फालतू का है, इसके ऊपर ज्यादा फोकस करने की जरूरत है नहीं। चलिए अब हम नेक्स्ट टॉपिक पे जाएंगे। अब तो अब स्टार्ट करते हैं अपन कुछ स्पेशल प्रोविजंस, कुछ स्पेशल केसेस हैं जिससे कि आपको क्रेडिट मिलेगा। ऐसे कौन से केसेस हैं? देखो, हो सकता है, मुझे एक बात बताओ कि अगर आप कॉम्पोजिशन स्कीम में हो, ठीक है, अगर आप कॉम्पोजिशन सप्लायर हो, तो हमने बात किया था कि कॉम्पोजिशन सप्लायर को टैक्स का क्रेडिट नहीं मिलता। अगर कॉम्पोजिशन सप्लायर ने कोई सामान खरीदा, उसके ऊपर टैक्स पे किया, तो उसका क्रेडिट उसको नहीं मिलता।
अगर आप मान लो सिर्फ और सिर्फ एग्जेम्प्ट सप्लाई करते थे या फिर कोई एग्जेम्प्ट सप्लाई करते थे जिसके रिलेटेड आपके जो गुड्स वगैरह थे उसके ऊपर आपको क्रेडिट नहीं मिला। अब क्या हुआ, आप कॉम्पोजिशन से रेगुलर स्कीम में आ गए। आप अब आप कॉम्पोजिशन सप्लायर नहीं रहे, अब आप रेगुलर स्कीम में आ गए, आप नॉर्मल टैक्स पे करते हो, तो इसका मतलब आपको वो क्रेडिट मिलना चाहिए। तो अब क्रेडिट मिलना तो चालू हो जाएगा, बट जब आप कॉम्पोजिशन में थे तब आपने कुछ सामान खरीदा था, इनपुट इनपुट सर्विसेज खरीदे थे जिसके ऊपर आपने टैक्स पे किया था, तो वो आपके स्टॉक में पड़े हैं जब आपने रेगुलर स्कीम में कन्वर्ट किया, तो क्या उस पर क्रेडिट मिल पाएगा, उसके बारे में ये प्रोविजन बात करता है। अगर आपने एग्जेम्प्ट सप्लाई कर रहे थे पहले, अब वो क्या किया, गवर्नमेंट ने उसे टैक्सेबल कर दिया, तो क्या जब आप एग्जेम्प्ट थे तब आपने परचेज किया था उसके ऊपर क्रेडिट नहीं मिला होगा, बट जब वो टैक्सेबल हुआ तो आप जब इसकी सप्लाई करोगे तो इसके ऊपर आप टैक्स पे करोगे, इसका मतलब आपको क्रेडिट मिलना चाहिए। तो क्या आपका उस दिन जो स्टॉक में माल पड़ा है उसके ऊपर क्रेडिट मिल पाएगा, इसके बारे में हम बात करेंगे। या फिर अगर आप रजिस्टर नहीं थे, आप रजिस्टर नहीं थे, आप अनरजिस्टर्ड पर्सन थे, ठीक है, अब आप रजिस्टर हो गए। जब आप अनरजिस्टर्ड पर्सन थे तब आपको कोई क्रेडिट नहीं मिला क्योंकि आप टैक्स पे नहीं करने वाले थे, तो क्रेडिट किस बात का। तो अब आप रजिस्टर हो गए, अब आप टैक्स पे करने वाले हो। तो जब आप अनरजिस्टर्ड थे तब आपने कुछ सामान परचेज किया था, उसके ऊपर टैक्स पे किया था, वो आपके स्टॉक में पड़ा है, तो क्या उसके ऊपर क्रेडिट मिलेगा, क्योंकि अब आप उस स्टॉक का यूज करने वाले हो सप्लाई करने में जिसके ऊपर आप टैक्स पे करोगे। तो इसके बारे में हम बात करेंगे इस स्पेशल केस में। तो ये स्पेशल केस क्या बोलता है कि अगर अगर आप पहले कॉम्पोजिशन सप्लायर थे, आप कॉम्पोजिशन सप्लायर थे और अब आप क्या हो गए, रेगुलर स्कीम में आ गए। आप पहले एग्जेम्प्ट सप्लाई करते थे और अब क्या हो गया, टैक्सेबल सप्लाई करने लग गए, तो ऐसे केस में आपको क्रेडिट मिल जाएगा ऑन इनपुट्स जो आपने खरीदे हैं, भले रॉ मटेरियल फॉर्म में हो, भले सेमी फिनिश गुड्स फॉर्म में हो या फिर फिनिश गुड्स फॉर्म में हो। अगर जो भी स्टॉक पड़ा होगा ना, input as on raw material, semi finish goods और फिनिश गुड्स का, या फिर कोई कैपिटल गुड्स भी अगर आपने खरीदे होंगे उसके ऊपर भी आपको क्रेडिट मिल जाएगा अगर आपके स्टॉक में पड़ा है। जिस दिन, किस दिन का देखना पड़ेगा, day immediately preceding the date on which liable to pay tax under regular scheme. तो आप जिस दिन रेगुलर स्कीम में एंटर हुए, मान लीजिए आप 1 जुलाई को रेगुलर स्कीम में एंटर हुए, तो आप क्या करोगे, 30 जून की तारीख को जितना भी आपका स्टॉक था या कैपिटल गुड्स थे उसके ऊपर आपको ITC मिल जाएगा। या फिर 1 जुलाई से आपका क्या हुआ, एग्जेम्प्ट से टैक्सेबल हो गया गुड्स, तो 30 जून को आपको जितना भी क्रेडिट, जितना भी स्टॉक आपका पड़ा था उसके ऊपर क्या मिल जाएगा, क्रेडिट मिल जाएगा। ठीक है, अब ध्यान रखना, जब आप कॉम्पोजिशन से रेगुलर में जा रहे हो, एग्जेम्प्ट से टैक्सेबल में जा रहे हो, तो आपको input as a raw material, semi finish goods, finish goods हो या कैपिटल गुड्स हो, सबके ऊपर क्रेडिट मिल जाएगा। बट ध्यान रखना, अगर आपने आप अनरजिस्टर्ड थे और रजिस्टर हो गए, अनरजिस्टर्ड थे और अब रजिस्ट्रेशन करवा लिया आपने, तो ऐसे केस में आपको सिर्फ और सिर्फ क्रेडिट किस पे मिलेगा, input on raw material, finish goods और सेमी फिनिश गुड्स। तो आपको कैपिटल गुड्स पे क्रेडिट नहीं मिलेगा। तो आपने अगर जब आप अनरजिस्टर्ड थे, अगर आपने कोई कैपिटल गुड्स परचेज किया, उसके ऊपर आपने टैक्स पे किया है और आप रजिस्टर भी हो रहे हो तो भी आपको उसके ऊपर क्रेडिट नहीं मिलेगा। अगर आप रजिस्टर हो तो बात अलग है, रजिस्टर ही नहीं थे आप और अब रजिस्टर हो तो ऐसे केस में आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। और किस दिन का स्टॉक लेंगे, देखो ध्यान रखना, रजिस्ट्रेशन के केस में थोड़ा सा क्या आता है, यह आता है कि देखो रजिस्ट्रेशन दो टाइप से होता है। एक होता है कि आपके ऊपर लायबिलिटी है रजिस्ट्रेशन करवाने की, मान लो जो आपकी टर्नओवर लिमिट थी, टर्नओवर लिमिट होती है 20 लाख रुपए मान लो, ठीक है, आप इस साल आपने 20 लाख से ज्यादा का सेल कर दिया, तो ऐसे केस में जैसे ही आपका 20 लाख से ऊपर सेल होगा तो आप रजिस्ट्रेशन के लिए लायबल हो जाओगे। तो एक तो होता है कि भाई आपने कोई ऐसा काम कर दिया जिसके कारण से आपके ऊपर ऑब्लिगेशन आ गया कि आपको रजिस्टर होना पड़ेगा, और एक हो सकता है कि आपने अपनी मर्जी से रजिस्ट्रेशन करवाया हो, ठीक है। अब अगर आपके ऊपर ऑब्लिगेशन है रजिस्ट्रेशन करवाने का, तो जिस दिन आपका ऑब्लिगेशन आया रजिस्ट्रेशन का, मान लो आपका 1 जुलाई को टर्नओवर आपका एक्सीड कर गया 20 लाख रुपए से 1 जुलाई को, तो क्या करना पड़ेगा, 1 जुलाई के 30 दिन के अंदर अंदर, जब आप लायबल हुए इसके 30 दिन के अंदर अंदर आपको रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करना होता है। अगर आपने 30 दिन के अंदर रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर दिया, मान लो आपने 30 जुलाई तक अगर रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर दिया, तो आपका जो रजिस्ट्रेशन डेट क्या माना जाएगा, आपका रजिस्ट्रेशन डेट 1 जुलाई माना जाएगा। यह माना जाएगा कि आप 1 जुलाई से ही रजिस्टर हो गए जब आप date on the date on which you become liable to register. भले ही आपको रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट बाद में ग्रांट किया जाए या कभी भी किया जाए। अगर आपने अप्लाई नहीं किया 30 दिन के अंदर, अगर आपने अप्लाई किया मान लो 5 अगस्त को, तो यह माना जाएगा कि जिस दिन आपको सर्टिफिकेट रजिस्ट्रेशन ग्रांट हुआ है, अब 5 अगस्त को अप्लाई किया और बाद में आपको डिपार्टमेंट ने सर्टिफिकेट इशू किया 8 अगस्त को, तो यह माना जाएगा कि आपने 8 अगस्त को रजिस्टर हुए हो, तो इतना फर्क पड़ जाएगा। तो अगर आपने 30 दिन के अंदर अंदर अप्लाई कर दिया रजिस्ट्रेशन के लिए, तो जिस दिन आप लायबल हुए थे रजिस्ट्रेशन के लिए उसी दिन को क्या माना जाएगा कि आप रजिस्टर हो गए। और अगर आपने 30 दिन के अंदर अप्लाई नहीं किया तो जिस दिन आपको सर्टिफिकेट मिलेगा उस दिन माना जाएगा कि आप रजिस्ट्रेशन के लिए लायबल हुए, रजिस्ट्रेशन हुआ है। और अगर आपने वॉलंटरीली रजिस्टर करवाया है तो जिस दिन आपको रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट ग्रांट होगा उसी दिन को क्या माना जाएगा कि आपको रजिस्ट्रेशन मिला है, ठीक है। अब उसे बोलते हैं इफेक्टिव डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन। तो अगर आप रजिस्टर नहीं थे और आपने रजिस्ट्रेशन करवाया अभी, ठीक है, तो ऐसे केस में आपको जो भी स्टॉक पड़ा होगा उसके ऊपर क्रेडिट मिल जाएगा। बट किस दिन का, जो इफेक्टिव डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन है उससे एक दिन पीछे वाला जो दिन है उस दिन जितना स्टॉक था उसके ऊपर क्रेडिट मिल जाएगा।
तो कितना फर्क आ जाएगा ध्यान रखना। एक और बात बोल दी इसमें कि input tax credit can be availed only if invoice is not older than 1 year. तो कहने का मतलब आपके स्टॉक में जो भी इनपुट पड़ा है या कैपिटल गुड्स पड़े हैं, अगर वो एक साल से पुराने हैं तो उसके ऊपर क्रेडिट नहीं मिलेगा। अगर एक साल से पुराने हैं तो उसके ऊपर क्रेडिट नहीं मिलेगा। जिस दिन आपने कॉम्पोजिशन से रेगुलर में आए, एग्जाम से टैक्सेबल हुआ या फिर रजिस्ट अनरजिस्टर्ड से रजिस्टर हुए, उससे एक दिन पहले जो जो बात कर रहे हैं उस दिन से हमें देखना पड़ेगा कि क्या उस दिन वो गुड्स एक साल पुराने हैं। अगर वो एक साल पुराने हैं या कैपिटल गुड्स भी एक साल पुराना है तो उसके ऊपर क्रेडिट नहीं मिलेगा। मान लो आपने नाइन मंथ्स पहले नाइन मंथ्स पहले आपने दस लाख रुपए का गुड्स खरीदा था, उसके ऊपर क्रेडिट था एक लाख अस्सी हजार। तो क्या एक लाख अस्सी हजार पूरा क्रेडिट मिल जाएगा? नहीं, क्योंकि नौ महीने आपने या तो उसे कॉम्पोजिशन में यूज किया है या फिर उसने आपने एग्जाम सप्लाई में यूज किया या फिर आप रजिस्टर नहीं थे, तो उस नौ महीने का क्रेडिट आपको नहीं बनता, वो उसके लिए आप एलिजिबल नहीं हो। तो क्या बोला कि आप क्या करो, आपने जितना टैक्स पे किया था, एक लाख अस्सी हजार पे किया था, उसमें से नौ महीने के कितने क्वार्टर हो गए, तीन क्वार्टर हो गए, तो पर क्वार्टर पांच परसेंट लेस कर दो, पांच परसेंट इंटू तीन क्वार्टर इंटू एक लाख अस्सी हजार, उतना लेस कर दो, बाकी बचा हुआ आप क्या ले सकते हो, क्रेडिट ले सकते हो। तो एक लाख अस्सी हजार इंटू पांच परसेंट इंटू तीन माइनस एक लाख अस्सी हजार, तो अब बाकी बचा हुआ जो एक लाख तिरपन हजार है उसका क्रेडिट आप ले सकते हो, पर पूरा का पूरा नहीं मिलेगा। तो क्रेडिट कैपिटल गुड्स के केस में कितना मिलेगा, total ITC minus five percent of each quarter और part of the quarter from date of invoice to addition. तो मतलब आप जिस दिन से ये क्वार्टर काउंट कर रहे हो ना, कहां से काउंट करोगे, जिस दिन आपका डेट ऑफ इनवॉइस है उस गुड्स का से लेके जिस दिन का आप स्टॉक काउंट कर रहे हो वहां से तक आप काउंट करोगे। अच्छा, तो क्या क्या कंडीशन ख्याल में रखनी पड़ेंगी अगर आपको ये ITC अवेल करना है। पहली बात, आपको इलेक्ट्रॉनिकली एक डिक्लेरेशन फाइल करना पड़ेगा तीस दिन के अंदर अंदर। कब से तीस दिन, जब आप कॉम्पोजिशन से रेगुलर में गए, एग्जाम से टैक्सेबल में गए, या जो भी आपने जो कन्वर्ट किया है उस दिन से तीस दिन में आपको ये डिटेल फाइल करनी है, जिसमें पूरा डिटेल दिया रहेगा कि भाई क्या क्या इनपुट और कैपिटल गुड्स मेरे स्टॉक में पड़े थे, वो डिटेल आपको तीस दिन के अंदर अंदर देना है, ठीक है। उसके बाद अगर एग्रीगेट क्रेडिट दो लाख से ऊपर है, अगर आप जो क्रेडिट लेना चाहते हो इनपुट कैपिटल गुड्स में जो भी क्रेडिट लेना चाहते हो, अगर वो दो लाख रुपए से ऊपर बनती है तो ऐसे केस में आपको वो जो डिटेल्स आपने सबमिट करी है वो सर्टिफाई करवानी पड़ेंगी सीए और सीएमए से। क्या क्या कंडीशन है, पहली बात, आपको इलेक्ट्रॉनिकली एक डिक्लेरेशन फाइल करना पड़ेगा तीस दिन के अंदर अंदर कि भाई ये इनपुट और कैपिटल गुड्स मेरे पास पड़े थे जिसके ऊपर मैं क्रेडिट लेना चाहता हूं, और अगर वो क्रेडिट दो लाख रुपए से ऊपर का बनता है तो ऐसे केस में उन डिटेल्स को सर्टिफाई करवाना पड़ेगा किससे, सीए और सीएमए से।
ओके, उसके बाद बात आती है कुछ ऐसे स्पेशल केसेस जिसकी वजह से आपसे Input Tax Credit छीन भी लिया जा सकता है। जो हमने ऊपर केसेस की बात करी उससे रिवर्स बात करते हैं कि मान लो मैं रेगुलर टैक्स पेयर था तो मुझे क्रेडिट मिल रहा था, बट अब मैं क्या हो गया, कॉम्पोजिशन में कन्वर्ट हो गया, तो क्या मुझे क्रेडिट मिलना चाहिए? नहीं मिलना चाहिए। अब मुझे बताओ, जब रेगुलर के टाइम मैंने कोई माल परचेज किया होगा, कुछ कैपिटल गुड्स परचेज किए होंगे, तो उसके ऊपर तो मुझे क्रेडिट मिल गया होगा, तो जो मेरे स्टॉक में पड़े हैं क्या उनसे क्रेडिट वापस ले लेना चाहिए? बिल्कुल ले लेना चाहिए। ये वाली बात हम इस सब्जेक्ट में करेंगे। टैक्सेबल सप्लाई करा था, अब एग्जेम्प्ट करने लग गया, तो क्या मुझे स्टॉक पे इनपुट में से वापस ले लेना चाहिए? मेरा रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया, क्या मुझसे वो वापस ले लेना चाहिए जो स्टॉक में पड़ा है माल, क्रेडिट? चलिए बात करते हैं। अगर आप रेगुलर स्कीम से कॉम्पोजिशन में जाते हो, टैक्सेबल सप्लाई से अब सिर्फ एग्जेम्प्ट सप्लाई करने लग गए, कैंसिलेशन ऑफ रजिस्ट्रेशन हो गया, रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया, तो ऐसे केस में आपको अमाउंट रिवर्स करना पड़ेगा इक्विवेलेंट टू ITC. आपने जितना ITC ले रखा था किस पे, जो भी स्टॉक पड़ा था as a raw material form में, सेमी फिनिश गुड्स फॉर्म में, फिनिश गुड्स फॉर्म में और कैपिटल गुड्स, तो मतलब आपने जितना भी Input Tax Credit ले रखा था, जो भी स्टॉक पड़ा था as a raw material, semi finish goods, finish goods form में या फिर कैपिटल गुड्स में भी जो ITC ले रखा था, उस पर आपको वापस करना पड़ेगा on the date preceding the date of. जिस दिन आपने कॉम्पोजिशन में स्विच किया, जिस दिन आपको ये टैक्सेबल सप्लाई एग्जेम्प्ट हो गई, या जिस दिन आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया, उससे पिछले वाले दिन जितना भी स्टॉक पड़ा था raw material, semi finish goods, finish goods या फिर कैपिटल गुड्स का, उसके ऊपर आपने जितना भी ITC लिया है वो आपको क्या करना पड़ेगा, रिवर्स करना पड़ेगा, आउटपुट टैक्स लायबिलिटी में ऐड करना पड़ेगा। अब सर कैसे पता लगाएं कितना ITC लिया था? देखो, जब वो आपने इनपुट्स रॉ मटेरियल वगैरह खरीदा होगा तो उसमें आपके पास इनवॉइस अवेलेबल होगा, तो जो इनवॉइस अवेलेबल है तो इनवॉइस के बेसिस पे इसको रिवर्स कर दो। जैसे मान लो आपने 5000 टन माल खरीदा था, उसका आपने 10 लाख रुपए पे किया था और 1,80,000 रुपए टैक्स पे किया था। अब मान लो आपके स्टॉक में भाई 2000 टन माल पड़ा है, तो अब सिंपल बात है ना कि भाई 1,80,000 5000 टन पे था, 2000 टन पे कितना हो जाएगा, बहत्तर हजार रुपए, तो बहत्तर हजार रुपए का क्रेडिट रिवर्स कर दो। तो मतलब इनवॉइस के बेसिस पे आपने कितना टैक्स पे किया था वो आप रिवर्स कर दो। अगर मान लो आपके पास इनवॉइस अवेलेबल नहीं है, अगर आपके पास इनवॉइस अवेलेबल नहीं है तो आप ये देखोगे कि मार्केट में कितने का माल बिकता है। मान लो ये 2000 टन माल मार्केट में बिक रहा है 6 लाख रुपए का, तो 6 लाख रुपए में कितना टैक्स बनता है, उतना टैक्स पे कर दो। सिंपल सी बात है कि या तो इनवॉइस के बेसिस पे कर दो या फिर आज मार्केट में कितने का माल बिक रहा है, कितनी रेट चल रही है, उस हिसाब से टैक्स पे कर दो जो भी स्टॉक में पड़ा है। पर अगर मार्केट प्राइस यूज करोगे तो आप कहीं गलत मार्केट प्राइस तो नहीं यूज कर रहे, इसलिए बोल दिया कि उसे सर्टिफाई करवाना पड़ेगा सीए सीएमए से। दूसरी बात आती है कैपिटल गुड्स के केस में। कैपिटल गुड्स के केस में कितना आपसे रिटर्न लिया जाएगा, तो इसमें बोल दिया गया कि देखो अगर मान लो आप 10 महीने तक रेगुलर स्कीम में थे तो मतलब आपका हक बनता था कि आप 10 महीने तक क्या मिले, आपको क्रेडिट मिले, बट 10 महीने के बाद वाले पीरियड के लिए आपको क्रेडिट नहीं मिलना चाहिए। मान लो आपने 10 लाख रुपए का गुड्स खरीदा था, कैपिटल गुड्स, उस पर 1,80,000 रुपए का टैक्स पे किया था। तो अब देखो आपने 10 महीने तो ऑलरेडी उसको यूज कर लिया, तो 10 महीने का तो कोई दिक्कत नहीं है, बाकी जो बचे हुए महीने ध्यान रखना हमने हर जगह कैसे लेस किया था, पर क्वार्टर लेस किया था, 5% पर क्वार्टर लेस किया था। बट अगर आप कॉम्पोजिशन से रेगुलर में जा रहे हो, टैक्सेबल से एग्जेम्प्ट में जा रहे हो और रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो रहा है, तो यहाँ पे मंथली बेसिस पे कैलकुलेट किया जाएगा। पूरे साल में कितने होते हैं, पूरे 5 सालों में कितने महीने होते हैं, 60 महीने। तो अगर आपने 10 महीने ऑलरेडी यूज कर लिया तो 10 महीने लेस कर दो, बाकी बचा कितना, 50 महीने। तो 50 महीने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ITC रिवर्स करना पड़ेगा। तो टोटल आपने ITC लिया था 1,80,000 इंटू 50 महीने का रिवर्स करना है आउट ऑफ 60 मंथ्स, तो 1,80,000 इंटू 50 डिवाइड बाय 60, ये आपको 1,50,000 रुपए क्या करना पड़ेगा, रिवर्स करना पड़ेगा, आउटपुट टैक्स लायबिलिटी में ऐड करना पड़ेगा। ध्यान रखना यहाँ पे रिमेनिंग यूजफुल लाइफ के लिए आपको रिवर्स करना है पर इन मंथ्स, इन मंथ्स, ठीक है। अब बताओ ये एक केस हो सकता है, या फिर एक केस हो सकता है कि आपको गवर्नमेंट ने क्रेडिट दिया था, मान लो आपने कोई कैपिटल गुड्स खरीदा, ठीक है, आपने कैपिटल गुड्स खरीदा, आपने उसे 10 महीने तक यूज किया और फिर आपने सेल कर दिया। अब बताओ गवर्नमेंट ने आपको कैपिटल गुड्स पे पूरा का पूरा क्रेडिट पहले दिन ही दे देती है। गवर्नमेंट बोलती है जब आप कैपिटल गुड्स परचेज करोगे तभी आपको पूरा का पूरा क्रेडिट दे देते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट आप पे ट्रस्ट करती है। गवर्नमेंट बोलती है कि हम मानते हैं कि आप 5 साल तक क्या करोगे, इस गुड्स को यूज करोगे। पर अब इसने क्या किया, इस बंदे ने 10 महीने बाद ही, 10 महीने बाद ही क्या किया, इसने इस गुड्स को बेच दिया, कैपिटल गुड्स को बेच दिया। अब गवर्नमेंट ने बोला कि हमने तुम्हें पूरा क्रेडिट दे दिया, बट तुमने अगर अभी गुड्स को बेच दिया तो जो बचा हुआ टाइम पीरियड है उसके लिए तो तुमने यूज किया ही नहीं, तो उतना ITC तुम्हें क्या करना पड़ेगा, रिवर्स करना पड़ेगा, उतना ITC रिवर्स करना पड़ेगा। या फिर या फिर जो आपने सेल किया है, जितने में सेल किया है उसके ऊपर आपका कितना टैक्स बनता है उतना टैक्स हमें पे कर दो, दोनों में से जो भी हायर होगा वो आपको अमाउंट पे करना पड़ेगा। Let's say let's say मैं एग्जांपल लेता हूं, मैंने 10 लाख रुपए का गुड्स परचेज किया, मैंने 10 लाख रुपए का गुड्स परचेज किया, ठीक है, मैंने इसको 4 क्वार्टर के लिए यूज कर लिया, इसके ऊपर मैंने 1,80,000 रुपए का टैक्स पे किया था। अब 1,80,000 रुपए मैंने 4 क्वार्टर तो इसको यूज कर लिया, देखो यहां पे भी क्वार्टर में होगा, 4 क्वार्टर मैंने यूज कर लिया, तो मैं क्या करता हूं, बाकी के बचे हुए 16 क्वार्टर हैं उसके लिए मैं क्या कर देता हूं, इसको क्रेडिट निकाल लेता हूं। तो 16 क्वार्टर की अगर मैं निकालूं तो 1,80,000 इंटू एक लाख अस्सी हजार इंटू फाइव परसेंट इंटू सोलह, तो मतलब 1,44,000 रुपए का मेरे को क्या करना पड़ेगा, क्रेडिट वापस करना पड़ेगा। अब मान लो मैं इस गुड्स को सेल कर रहा हूं ना, क्योंकि मैं डिस्पोज ऑफ कर रहा हूं, मैंने सेल किया है 8 लाख रुपए में, तो आठ लाख रुपए पे टैक्स कितना बनता है? मान लो आठ लाख नहीं तो आठ लाख पचास हजार मान लो यार, तो वो सेम हो जाएगा अमाउंट। मान लो आठ लाख पचास हजार रुपए में सेल करता हूं, इसके ऊपर अठारह परसेंट टैक्स कितना बनता है? आठ लाख पचास हजार इंटू अठारह परसेंट, ये बना एक लाख तिरपन हजार। तो दोनों में से कौन सा बड़ा, एक लाख तिरपन हजार या एक लाख चौवालीस हजार? तो एक लाख तिरपन हजार। ये एक लाख तिरपन हजार क्या हो जाएगा, आपको आउटपुट टैक्स लायबिलिटी में ऐड करना पड़ेगा, गवर्नमेंट को वापस देना पड़ेगा। पर ध्यान रखना, अगर आपने कोई मोल्ड्स, डाइज या जिग्स या ब्रिक्स खरीदे थे, ठीक है, तो ऐसे केस में, इनके केस में आप क्या करोगे, ट्रांजैक्शन वैल्यू पे ही टैक्स पे कर सकते हो, जितने में सेल किया उतने पे टैक्स पे कर सकते हो। इसके ऊपर आपको ITC का पूरा लफड़ा लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चलिए ये वाला बात हो गया। अब एक केस है transfer of ITC on account of change in constitution. देखो देख, मैं बताता हूं, ये वाला जो टॉपिक है ना कुछ काम का नहीं है, ठीक है, बट फिर भी मैं आपको इन शॉर्ट आपको बता रहा हूं, ठीक है। होता क्या है कि भाई अगर कोई दो कंपनीज हैं, अगर दो कंपनीज आपस में मिल जाती हैं, ठीक है, तो उन दोनों कंपनीज के पास क्रेडिट पड़ा है, क्योंकि गवर्नमेंट, हमने क्रेडिट अवेल किया होगा तो गवर्नमेंट ने हमारे खाते में डाल दिया होगा। तो ए लिमिटेड और बी लिमिटेड दोनों के खाते में कुछ क्रेडिट पड़ा है। अगर वो ए लिमिटेड और बी लिमिटेड आपस में मिलकर एक नई कंपनी बना लेते हैं ए बी लिमिटेड, तो क्या वो क्रेडिट जो ए लिमिटेड और बी लिमिटेड के पास पड़ा था वो ट्रांसफर हो पाएगा ए बी लिमिटेड को? मान लो ए बी लिमिटेड टूट के ए लिमिटेड और बी लिमिटेड बन जाती है, तो क्या ए बी लिमिटेड के खाते में जो क्रेडिट पड़ा था वो ए लिमिटेड और बी लिमिटेड को ट्रांसफर हो पाएगा? या मान लो ए लिमिटेड सेल कर दिया किसको, बी लिमिटेड को, ठीक है, तो अब जब ए लिमिटेड का सेल कर दिया तो ए लिमिटेड के जो क्रेडिट पड़ा था क्या वो ट्रांसफर हो पाएगा सेल के साथ? ये सारी बातों पे क्वेश्चन जो है वो ये खत्म करता है प्रोविजन। ये क्वेश्चन क्या, ये क्या बोलता है कि जो भी अनयूटिलाइज्ड क्रेडिट पड़ा है क्रेडिट लेजर में, मतलब अवेल तो कर लिया पर उसको यूटिलाइज नहीं किया, क्रेडिट लेजर में पड़ा है, तो उसको ट्रांसफर किया जा सकता है टू द सक्सीडिंग बिजनेस। तो जो सक्सीडिंग बिजनेस है उसको ट्रांसफर किया जा सकता है, हर किसी को नहीं किया जा सकता। ये सिर्फ डीमर्जर, मर्जर, अमालगमेशन, सेल के केस में किया जा सकता है जब सेम बिजनेस आपका ट्रांसफर हो रहा है। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, जैसे मान लो ए लिमिटेड ने बी लिमिटेड को बिजनेस सेल किया है, तो अब ए लिमिटेड के खाते में जो भी क्रेडिट पड़ा है इसके लिए ए लिमिटेड को क्या करना पड़ेगा, ITC 02 फाइल करना पड़ेगा। एक फॉर्म होता है ITC 02, वो फाइल करना पड़ेगा। उसके साथ सीएसीएमए का सर्टिफिकेट लगाना पड़ेगा कि भाई जब ए लिमिटेड को हम सेल कर रहे हैं ना, तो सेल के साथ इसकी लाइबिलिटीज भी हम ट्रांसफर कर रहे हैं बी लिमिटेड को, क्योंकि लाइबिलिटीज ट्रांसफर हो जाती है तो ये माना जाता है कि आपने बिजनेस सेल कर दिया। तो ये सीएमए सीएसएमए का सर्टिफिकेट लग जाएगा और ITC 02 फाइल करना पड़ेगा। अब उसके बाद सामने वाला जो बी लिमिटेड है वो क्या करेगा, इस ट्रांसफर डिटेल्स को एक्सेप्ट कर लेगा, और जैसे ही वो एक्सेप्ट कर लेगा तो ये जिस एक लिमिटेड के अकाउंट में जितना भी ITC पड़ा था वो सारा ट्रांसफर हो जाएगा बी लिमिटेड के अकाउंट में। ध्यान रखना ये ट्रांसफर स्टेट वाइज होगा और वैल्यू ऑफ एसेट्स के बेसिस पे होगा, ठीक है। इसको मैं एक एग्जांपल से समझा देता हूं आपको तो इजी रहेगा आपके लिए। Let's say ये मान लो आ, एबी लिमिटेड है, ठीक है, एबी लिमिटेड का ना राजस्थान में बिजनेस है और पंजाब में बिजनेस है, ठीक है। राजस्थान में उसकी कितनी एसेट है, 40 करोड़ की एसेट है, और पंजाब में 60 करोड़ की एसेट है, ठीक है। और राजस्थान वाले बिजनेस के पास कितना क्रेडिट पड़ा है, मान लो 10 लाख रुपए का क्रेडिट पड़ा है। पंजाब वाले बिजनेस के पास ये मान लो कि 20 लाख रुपए का क्रेडिट पड़ा है, ठीक है। अब राजस्थान वाली 40 करोड़ की, अब ए बी लिमिटेड ने अपना आधा बिजनेस किसको ट्रांसफर कर दिया, एक्स वाई लिमिटेड को, ठीक है। अब जो राजस्थान वाला बिजनेस था, राजस्थान वाले बिजनेस से 40 करोड़ की एसेट में से 20 करोड़ की एसेट किसको ट्रांसफर कर दी, एक्स वाई लिमिटेड को। और पंजाब वाले बिजनेस में से 20 करोड़ की एसेट किसको ट्रांसफर कर दी, एक्स वाई लिमिटेड को, 60 करोड़ की एसेट में से। तो अब देखो, अब ना ऐसे नहीं होगा सेंट्रल लेवल पे, हम बात करेंगे स्टेट वाइज। अब राजस्थान वाली जो क्रेडिट पड़ी थी हमारे पास 10 लाख रुपए की, उसको कितना डिवाइड किया जाएगा वो देखते हैं। अब राजस्थान वाली जो ट्रांसफर की जाएगी ना, वो 10 लाख रुपए की क्रेडिट है मेरे पास, और मैंने कितने एसेट में से कितना ट्रांसफर किया है। राजस्थान में मेरे पास 40 करोड़ का एसेट था, उसमें से 20 करोड़ का एसेट मैंने ट्रांसफर कर दिया, तो जो मेरी लेजर है, क्रेडिट लेजर है, उसमें बैलेंस है वो भी उसी रेशो में ट्रांसफर हो जाएगा। तो 20 करोड़ डिवाइड बाय 40 करोड़, तो ये मेरा 5 लाख रुपए जो क्रेडिट राजस्थान वाला लेजर में था वो ट्रांसफर हो जाएगा। अब मैं अगर पंजाब वाले की बात करूं तो पंजाब में क्या था, मेरे पास 20 लाख रुपए की लायबिलिटी पड़ी थी। क्या पड़ा है मेरे पास, लेजर में बैलेंस पड़ा 20 लाख रुपए का ITC पड़ा है, और मैंने चालीस बीस करोड़ एसेट ट्रांसफर कर दिया आउट ऑफ 60 करोड़। तो मैं यहां पे कितना कर दूंगा, 20 बाय 60, ये आपका छह लाख छियासठ हजार छह सौ छियासठ पंजाब वाली जो क्रेडिट है उसमें से ट्रांसफर हो जाएगा एक्स वाई लिमिटेड को, ठीक है। तो इस प्रकार से कहने का मतलब based on value of asset आपका ट्रांसफर किया जाएगा बैलेंस। दूसरी बात स्टेट वाइज किया जाएगा, और ये किस दिन का बैलेंस किया जाएगा, ये बैलेंस तो हर रोज चेंज होता रहता है क्रेडिट बैलेंस। तो जिस दिन आपने ITC 02 फाइल किया है उस दिन का आपको बैलेंस लेना है और उसको डिस्ट्रीब्यूट करना है, ठीक है। ये बात समझ में आती है। तो ये फालतू का टॉपिक था ये वाला जो ट्रांसफर अमलगमेशन वाला, इस पे ज्यादा दिमाग मत लगाना, बट मैंने फिर भी आपको इन शॉर्ट में आपको एग्जांपल के साथ बता दिया है, तो I guess वो आपके इतना काम में आ जाएगा। अब हम बात करते हैं इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर की। अब हम बात करेंगे इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर की। एक नया कंसेप्ट है इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर। क्या कंसेप्ट है, होता क्या है कि जैसे मान लो एक कॉर्पोरेट ऑफिस है, एक हेड ऑफिस है, वो हेड ऑफिस काम कर रहा है, ठीक है। अब हेड ऑफिस का काम क्या है, कुछ भी नहीं होता, ठीक है, वहां पे लोग बैठे हैं। अब वहां से प्लेस ऑफ बिजनेसेस हैं, इसके चार जगह पे बिजनेस कर रहा है। मान लो राजस्थान में कर रहा है, गुजरात में कर रहा है, पंजाब में कर रहा है या महाराष्ट्र में कर रहा है। ये चार जगह पे इसके बिजनेसेस हैं। अब देखो एक्चुअल में जो सेल परचेज हो रही है वो कहां पे हो रही है, एक्चुअल में जो सेल हो रही है ना वो कहां से हो रही है, राजस्थान से हो रही है, गुजरात से हो रही है, पंजाब से हो रही है, महाराष्ट्र से हो रही है। अब जो ये कॉर्पोरेट ऑफिस है इसका कुछ भी काम नहीं है, ये भी मान लो महाराष्ट्र में है। अब ये कॉर्पोरेट ऑफिस से कोई भी सेल नहीं हो रही, बट क्या होता है कि जब बड़ी कंपनीज होती है ना वो कुछ सेंट्रलाइज्ड सर्विसेज अवेल करती हैं। जैसे मान लो इन आईटी से रिलेटेड सर्विसेज लेनी है, आईटी से रिलेटेड सर्विसेज, तो अब राजस्थान, गुजरात, पंजाब, महाराष्ट्र अलग अलग से नहीं खरीदेंगे, ये क्या करेंगे, एक साथ खरीद लेंगे, आईटी की सर्विसेज आउटसोर्स कर देंगे। तो अब उसका जो बिलिंग होगा वो किसको होगा, हेड ऑफिस को होगा, महाराष्ट्र वाले हेड ऑफिस को बिल होगा, क्योंकि सबने एक साथ खरीदा है। या फिर मान लो कोई सिक्योरिटी सर्विसेज ले ली, सबने एक साथ ले ली और उसका बिल किसके पास आ रहा है, कॉर्पोरेट ऑफिस के पास आ रहा है, महाराष्ट्र के पास, क्योंकि सबसे रिलेटेड है। तो ऐसे केस में जब बिल किसके पास आ रहा है, इनपुट सर्विसेज से रिलेटेड बात हो रही है इनपुट सर्विसेज की, अगर बिल किसके पास आ रहा है, कॉर्पोरेट ऑफिस के पास, तो ITC किसको मिलेगा, कॉर्पोरेट ऑफिस को। Input Tax Credit भी किसको मिलेगा, कॉर्पोरेट ऑफिस को। बट एक्चुअल में कॉर्पोरेट ऑफिस के पास तो कोई लाइबिलिटी है ही नहीं। लाइबिलिटी तब आएगी जब वो सेल करेगा, और सेल कहां से हो रहा है, राजस्थान से, गुजरात से, पंजाब से, महाराष्ट्र से, फैक्ट्री से हो रहा है। अब कॉर्पोरेट ऑफिस वाला तो कुछ सेल कर ही नहीं रहा है, जब सेल ही नहीं कर रहा है तो वो उस क्रेडिट का क्या करेगा जो उसको क्रेडिट मिलेगा। तो जो ITC अवेलेबल है कॉर्पोरेट को वो कुछ काम ही नहीं आ पाएगी। No use of ITC as output tax lies at the business place, क्योंकि जो सारा आउटपुट टैक्स है वो कहां बन रहा है, बिजनेस प्लेस पे बन रहा है, जो प्लेस ऑफ बिजनेस जहां से काम कर रहे हैं वहां पे टैक्स बन रहा है। तो इसका तो कुछ काम ही नहीं रहा कॉर्पोरेट ऑफिस का, तो इसके पास तो ITC पड़ा रह जाएगा, कुछ काम ही नहीं आएगा, यूज ही नहीं कर पाएगा। तो ऐसे केस में आईएसडी का कंसेप्ट लाया गया और इसे बोला गया कि इसे बोलेंगे हम इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर। ये कॉर्पोरेट ऑफिस वाले ने जितना भी टैक्स पे किया है इनपुट सर्विसेज को अवेल करने के लिए, वो वो डिस्ट्रीब्यूट कर सकता है रिस्पेक्टिव प्लेस ऑफ बिजनेसेस को जिसने भी उन सर्विसेज का यूज किया है। अब मान लो कोई आईटी की सर्विसेज थी, इन चारों बिजनेसेस ने यूज किया है, तो वो जो उसके ऊपर जो सर्विसेज का ऊपर जो टैक्स पे किया है वो पूरा का पूरा डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा राजस्थान, पंजाब, गुजरात और महाराष्ट्र के बीच में, बेस्ड ऑन टर्नओवर। तो ये होता है इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर का कंसेप्ट। पर एक बात, इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर को अलग से रजिस्ट्रेशन लेना पड़ता है as a ISD distributor, as a ISD उसको सेपरेट रजिस्ट्रेशन लेना पड़ता है। दूसरी बात, वो जब डिस्ट्रीब्यूशन करेगा क्रेडिट का, तो ध्यान रखना हो सकता है कि कोई सर्विसेज सिर्फ और सिर्फ किसने लिया हो, राजस्थान वाले प्लेस ऑफ बिजनेस ने लिया हो और उसके रिलेटेड बिल आ गया कॉर्पोरेट ऑफिस के पास। तो बताओ, जब कोई पता है कि यार ये वाली सर्विसेज किसने यूज करी है, सिर्फ और सिर्फ राजस्थान ने यूज करी है, तो जब वो कोई services related to any specific recipient है, इन प्लेस ऑफ बिजनेसेस को क्या बोलेंगे, रेसिपिएंट। तो अगर वो कोई सर्विसेज रिस्पेक्टिव टू एक पर्टिकुलर रेसिपिएंट है, तो ऐसे केस में वो डिस्ट्रीब्यूट भी किसको होगा, उस पर्टिकुलर रेसिपिएंट को ही होगा। तो कहने का मतलब जो इनपुट सर्विसेज का यूज करेगा उसी को क्रेडिट डिस्ट्रीब्यूट होगा। अगर किसी एक ने ही किया है यूज तो उस एक को ही डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो ITC specific to particular recipient distributed to such specific recipient only.
अब मान लो एक ऐसा सर्विसेज लिया जिसका राजस्थान और गुजरात दोनों यूज कर रहे हैं, राजस्थान और गुजरात यूज कर रहे हैं, पंजाब और महाराष्ट्र यूज नहीं कर रहे, तो ऐसे केस में उस इनपुट सर्विस से रिलेटेड जो भी टैक्स होगा वो किसमें डिस्ट्रीब्यूट होगा, सिर्फ राजस्थान और गुजरात में। और टर्नओवर का रेशो भी किसका लेंगे, राजस्थान और गुजरात का, उस रेशो में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। अब मान लो कोई ऐसी सर्विसेज ली जा रही है जिसमें सारी यूनिट यूज कर रही है, राजस्थान भी, गुजरात भी, पंजाब भी, महाराष्ट्र भी, तो ऐसे केस में इन चारों को डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा इन चारों के टर्नओवर के रेशो में। देखो अगर ITC attributable to more than one recipient तो ITC डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा टर्नओवर ऑफ रेसिपेंट जिसको डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं divided by total turnover of all recipient to which ITC relates. अगर दो लोगों से रिलेट करती है दोनों का टर्नओवर लेंगे, और अगर चारों से रिलेट करती है चारों का लेंगे। ITC attributable to all recipient तो उसमें भी सेम हो जाएगा। कहने का मतलब अगर मुझे एक लाख रुपए मैंने टैक्स पे किया है और उसको अगर सिर्फ राजस्थान और गुजरात में यूज हुआ है तो राजस्थान और गुजरात के टर्नओवर के रेशो में राजस्थान और गुजरात को डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। अगर मान लो चारों ने यूज किया है तो चारों के टर्नओवर के रेशो में चारों को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा Input Tax Credit को। ध्यान रखना यहां पे जो भी टर्नओवर लिया जाएगा वो कब का लिया जाएगा, पिछले फाइनेंशियल ईयर का लिया जाएगा, पिछले फाइनेंशियल ईयर का। और अगर पिछले फाइनेंशियल ईयर का अवेलेबल नहीं है तो पिछले क्वार्टर का ले लिया जाएगा, ठीक है, ये चीज हो जाएगी। दूसरी बात, टर्नओवर के अंदर एक्साइज ड्यूटी, वैट और सीएसटी को इंक्लूड नहीं किया जाएगा। जो टर्नओवर लिया जाएगा उसके अंदर excise duty, VAT, CST include नहीं होगा। उसके बाद जब हम ट्रांसफर करेंगे तो मान लो हो सकता है कॉर्पोरेट ऑफिस के पास कोई ऐसा क्रेडिट आया हो जो कि इनएलिजिबल है। मान लो यहां पे आउटडोर कैटरिंग सर्विसेज का बिल आया है, आउटडोर कैटरिंग सर्विसेज का बिल आया है जिसकी सर्विसेज ली है राजस्थान और गुजरात दोनों ने। अब बताओ क्या आउटडोर कैटरिंग सर्विसेज एलिजिबल होता है? ब्लॉक क्रेडिट होता है ये तो, और जब ब्लॉक क्रेडिट होता है तो उसका क्रेडिट हमें नहीं मिलता, तो ये क्या हो गया, इनएलिजिबल क्रेडिट। फिर भी इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर को ये डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा राजस्थान और गुजरात के बीच में। तो अगर उसने टैक्स पे कर दिया तो उसे डिस्ट्रीब्यूट करना ही है, डिस्ट्रीब्यूट करना ही है, चाहे वो एलिजिबल क्रेडिट हो चाहे इनएलिजिबल क्रेडिट हो। अगर इनएलिजिबल होगी तो जिसको डिस्ट्रीब्यूट किया गया वो उसका यूज नहीं करेगा, अगर एलिजिबल होगी तो सामने वाला यूज कर लेगा, बट उसको डिस्ट्रीब्यूट तो करना पड़ेगा और सेपरेटली डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा कि भाई ये एलिजिबल क्रेडिट है, ये इनएलिजिबल क्रेडिट है, सेपरेटली डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा, ठीक है, eligible as well as ineligible credit to be distributed. दूसरी बात, अब मान लो जो ये राजस्थान वाला प्लेस ऑफ बिजनेस है वो रजिस्टर ही नहीं है, अब वो राजस्थान वाला जो प्लेस ऑफ बिजनेस है वो डिस्ट्रीब्यूट करना है राजस्थान वाला, वो रजिस्टर ही नहीं है, तो इसका मतलब वो ITC नहीं ले सकता। बट फिर भी हमने बोला कि डिस्ट्रीब्यूट तो करना पड़ेगा, वो उस ITC का यूज नहीं कर पाएगा, अवेल नहीं कर पाएगा, कोई बात नहीं, पर इसको डिस्ट्रीब्यूट जरूर किया जाएगा। मान लो राजस्थान वाला सिर्फ और सिर्फ एग्जेम्प्ट सप्लाई करता है तो भी उसको डिस्ट्रीब्यूट तो करना पड़ेगा, भले ही सामने वाला यूज नहीं कर पाए। तो ITC distributed even recipient unregistered और मेकिंग ओनली एग्जेम्प्ट सप्लाई। कहने का मतलब सिंपल है कि जो हेड ऑफिस है, जो आईएसडी है, उसका सिर्फ काम क्या है, टैक्स पे करना और उसके रिलेटेड जो ITC को डिस्ट्रीब्यूट कर देना, वो अपने पास नहीं रखेगा। अब बताओ किस फॉर्म में जाएगा आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी किस फॉर्म में जाएगा?
तो यहां पे बोल दिया गया कि अगर जो आईएसडी था उसके पास जो क्रेडिट अवेलेबल है वो कौन सा है, वो आईजीएसटी के फॉर्म में क्रेडिट अवेलेबल है, तो उसे डिस्ट्रीब्यूट भी किस फॉर्म में करना पड़ेगा, आईजीएसटी के फॉर्म में ही डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। मान लो कोई ऐसा सप्लाई लिया था जो इंटरस्टेट था, तो आईजीएसटी का क्रेडिट मिला होगा, तो आईजीएसटी का जब क्रेडिट मिला तो आईजीएसटी के फॉर्म में ही उसे डिस्ट्रीब्यूट भी करना पड़ेगा। अगर मान लो क्रेडिट जो इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर के पास है वो सीजीएसटी और एसजीएसटी है, मान लो इंट्रास्टेट सप्लाई किया और उसके रिलेटेड सीजीएसटी और एसजीएसटी का क्रेडिट मिला, अब उसके पास सीजीएसटी और एसजीएसटी का क्रेडिट पड़ा है तो उसे किस फॉर्म में डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा? तो ऐसे केस में हमें देखना पड़ेगा कि आईएसडी कहां पे रजिस्टर है और रेसिपिएंट कहां पे रजिस्टर है। मान लो ये जो हेड ऑफिस है वो कहां पे है, महाराष्ट्र में रजिस्टर्ड है, और आप डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हो महाराष्ट्र वाले को, तो ऐसे केस में अगर सीजीएसटी था तो सीजीएसटी डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, एसजीएसटी था तो एसजीएसटी के फॉर्म में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। बट अगर मान लो महाराष्ट्र में कॉर्पोरेट ऑफिस है, जो आईएसडी है वो महाराष्ट्र में है और डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है राजस्थान, गुजरात या पंजाब को, तो ऐसे केस में देखो वो तीनों ही कहां महाराष्ट्र में नहीं है, तो इसका मतलब वो महाराष्ट्र वाले एसजीएसटी का यूज नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए महाराष्ट्र वाला क्या करेगा, महाराष्ट्र वाला उसे आईजीएसटी फॉर्म में डिस्ट्रीब्यूट करेगा। कहने का मतलब देखो अगर आईजीएसटी क्रेडिट है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, सबको आईजीएसटी फॉर्म में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। अगर सीजीएसटी या फिर एसजीएसटी है तो उसमें देखना पड़ेगा कि भाई जो रेसिपिएंट है और जो आईएसडी है वो दोनों सेम स्टेट में है तो उसी फॉर्म में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा सीजीएसटी एसजीएसटी फॉर्म में, और अगर डिफरेंट स्टेट में है तो ऐसे केस में आईजीएसटी फॉर्म में डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा। ठीक है, उसके बाद जिस मंथ में ITC मिला है उसी मंथ में आपको डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा, उसको बाद में आप डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर पाओगे। अगर आप भूल गए तो उसके बाद आप यूज डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर पाओगे। अगर मान लो आपको कोई डेबिट नोट आता है, कोई डेबिट नोट आता है, कोई 10 लाख रुपए का सप्लाई किया, उसके बाद 1 लाख रुपए का और डेबिट नोट आया, तो उसके ऊपर जो आपने टैक्स पे किया है उसको भी सेपरेटली इंडिपेंडेंटली डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा जैसे नॉर्मली किया जाता है। बट अगर क्रेडिट नोट आया, अगर क्रेडिट नोट आया तो ऐसे केस में जिस रेशो में हमने ओरिजिनली डिस्ट्रीब्यूट किया था, मान लो हमें 10 लाख रुपए का इनवॉइस आया था, हमने 10 लाख रुपए पे 1,80,000 रुपए का क्रेडिट डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, अब उसके बाद सामने वाले ने 2 लाख रुपए का क्रेडिट नोट इश्यू कर दिया, तो अब जो क्रेडिट रिवर्स होगा ना वो उसी रेशो में रिवर्स होगा जिस रेशो में हमने उसे डिस्ट्रीब्यूट किया था ओरिजिनली। ठीक है, उसके बाद अगर मान लो हमें क्रेडिट नोट इतने रिसीव हो गए कि हम जितना डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं ना क्रेडिट, जितना क्रेडिट हम दे रहे हैं राजस्थान, पंजाब, गुजरात को, उससे ज्यादा तो उसका क्रेडिट नोट का रिवर्सल आ रहा है, तो ऐसे केस में जो नेट अमाउंट होगा नेगेटिव में अगर आएगा तो उसे आउटपुट टैक्स लायबिलिटी में ऐड किया जाएगा। ठीक है, और बस इतना आपके लिए ये आईएसडी में इतना ही ध्यान में रखना है, काफी है। उसके बाद आता है utilization of ITC concept. Utilization of ITC, कि अगर आपके पास ITC है, ITC आपने अवेल तो कर लिया, अब आप उसका यूटिलाइजेशन कैसे करोगे उसके ऊपर ये आपका टॉपिक है, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने बोला कि अगर आपके पास आईजीएसटी क्रेडिट है, अगर आपके पास आईजीएसटी क्रेडिट है तो उसका सबसे पहले आप यूज किसमें करोगे, आईजीएसटी की लायबिलिटी को पे करने में। अगर आपके पास कोई आईजीएसटी का क्रेडिट है तो उसका सबसे पहले यूज किसमें करोगे, आईजीएसटी की लायबिलिटी को पे करने में। अब जब आईजीएसटी की लायबिलिटी पूरी पे हो जाएगी तब आप उस आईजीएसटी क्रेडिट का यूज कर सकते हो सीजीएसटी को पे करने में, एसजीएसटी या फिर यूटीजीएसटी किसी को भी पे कर सकते हो इन एनी ऑर्डर। आप चाहो तो पहले सीजीएसटी से को लायबिलिटी को पे कर दो, आप चाहो तो पहले एसजीएसटी लायबिलिटी को पे कर दो आईजीएसटी क्रेडिट का यूज करके। आप चाहो तो 50% सीजीएसटी में यूज कर लो, 60% एसजीएसटी में यूज कर लो, 60% एसजीएसटी में यूज कर लो, तो वो आपके ऊपर है कितना आप यूज करना चाहते हो। सीजीएसटी एसजीएसटी में कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो मतलब आईजीएसटी का अगर आपके पास कोई क्रेडिट है तो आप उसको सबसे पहले आईजीएसटी की लायबिलिटी पे करने में यूज करोगे। आईजीएसटी का लायबिलिटी पे करने के बाद आप उसको सीजीएसटी, एसजीएसटी और यूटीजीएसटी में किसी भी प्रोपोर्शन में, किसी भी ऑर्डर में आप उसका यूज कर सकते हो। उसके बाद अगर आपके पास सीजीएसटी का क्रेडिट पड़ा है तो उसका आप सबसे पहले यूज करोगे सीजीएसटी की लायबिलिटी पे करने में, सबसे पहले यूज करोगे सीजीएसटी की लायबिलिटी पे करने में। और सीजीएसटी की लायबिलिटी एक बार आपने पे कर दी तो फिर आप उससे आईजीएसटी का लायबिलिटी पे कर सकते हो, पर सीजीएसटी का यूज एसजीएसटी को पे करने में नहीं किया जा सकता और ना ही एसजीएसटी क्रेडिट का यूज सीजीएसटी की लायबिलिटी पे करने में किया जा सकता है। तो सीजीएसटी एसजीएसटी के काम नहीं आ सकता, एसजीएसटी सीजीएसटी के काम नहीं आ सकता, पर सीजीएसटी का क्रेडिट अगर पड़ा है तो सीजीएसटी की लायबिलिटी पहले पे होगी और उसके बाद आईजीएसटी की लायबिलिटी पे हो जाएगी। और एसजीएसटी का अगर क्रेडिट पड़ा है तो सबसे पहले एसजीएसटी की लायबिलिटी पे होगी और फिर आईजीएसटी की लायबिलिटी पे हो जाएगी। देखो तो आईजीएसटी तो यूनिवर्सल है, आईजीएसटी से आप सीजीएसटी पे कर सकते हो, एसजीएसटी पे कर सकते हो, बट और आईजीएसटी पे करने के लिए आप सीजीएसटी और एसजीएसटी दोनों का यूज कर सकते हो, पर एसजीएसटी और सीजीएसटी आपस में यूज नहीं हो सकते। अब दो बातों का खास ध्यान में रखना पड़ेगा कि आप सीजीएसटी का क्रेडिट आपके पास पड़ा है, एसजीएसटी का क्रेडिट पड़ा है, आप इसका यूज नहीं कर सकते जब तक कि आपका पूरा का पूरा आईजीएसटी क्रेडिट खत्म नहीं हो जाता। आप आईजीएसटी से आईजीएसटी की लायबिलिटी पे करो, फिर भी अगर क्रेडिट पड़ा है तो उससे सीजीएसटी की लायबिलिटी, एसजीएसटी की लायबिलिटी पे करो। जब तक आपका आईजीएसटी क्रेडिट खत्म नहीं हो जाता तब तक आप सीजीएसटी और एसजीएसटी का क्रेडिट यूज नहीं कर सकते। दूसरी बात, अगर आपको एसजीएसटी का यूज करना है, अगर आपको एसजीएसटी या फिर यूटीजीएसटी का यूज करना है टू पे आईजीएसटी लायबिलिटी, आईजीएसटी की लायबिलिटी को पे करने के लिए आपको एसजीएसटी को यूज करना है, तो ऐसे केस में आपको पहले सीजीएसटी का क्रेडिट एग्जॉस्ट करना पड़ेगा। तो मतलब सबसे पहले आईजीएसटी की लायबिलिटी पे करने के लिए क्या यूज करना पड़ेगा, आईजीएसटी क्रेडिट, उसके बाद सीजीएसटी क्रेडिट, और सीजीएसटी क्रेडिट अगर एग्जॉस्ट हो जाता है तभी आप एसजीएसटी क्रेडिट का यूज कर सकते हो आईजीएसटी की लायबिलिटी पे करने में। ये आपके ऊपर थोड़ा सा रेस्ट्रिक्शन लगाया गया है।
और दूसरी बात, जो क्रेडिट का आप यूज करते हो, क्रेडिट का जो यूज करते हो, क्रेडिट का, वो सिर्फ और सिर्फ टैक्स की पेमेंट करने में ही यूज किया जा सकता है। जो आपने सेल पे जो टैक्स किया है ना, सेल पे जो टैक्स पे किया है, सिर्फ और सिर्फ उसे पे करने में यूज किया जा सकता है। आपने अगर परचेज पे रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में टैक्स पे करना है तो वो आपको कैश में ही पे करना पड़ेगा, उसके ऊपर आप क्रेडिट यूज नहीं कर सकते। तो अगर आपने इनपुट टैक्स पे किया है अंडर रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म, या फिर आप कोई फीस पेनल्टी या फिर इंटरेस्ट पे कर रहे हो, तो उसमें आप क्रेडिट का यूज नहीं कर सकते। क्रेडिट का यूज सिर्फ टैक्स को पे करने में हो सकता है, वो भी कौन सा, सेल के ऊपर जो टैक्स होता है उसको पे करने में यूज किया जा सकता है। हाँ, तो एक बार आपने रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म को कैश में पे कर दिया तो उसका क्रेडिट आप जरूर ले सकते हो इन सेम पीरियड। दूसरी बात एक और ध्यान रखनी है कि भाई जब हमने कोई माल परचेज किया किसी अनरजिस्टर्ड सप्लायर से, किसी अनरजिस्टर्ड सप्लायर से माल परचेज किया, इसका मतलब सामने वाला अनरजिस्टर्ड है, सामने वाले ने टैक्स नहीं लगाया होगा। जब सामने वाले ने टैक्स नहीं लगाया तो क्रेडिट की बात तो आती ही नहीं है। अब हम जो ITC का यूटिलाइजेशन है उसको समझेंगे एक एग्जांपल के साथ। एक एग्जांपल के साथ इसका यूटिलाइजेशन हम समझेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। एग्जांपल है कि मान लीजिए आपके पास आईजीएसटी का, सीजीएसटी, एसजीएसटी का ओपनिंग ITC बैलेंस, मतलब पहले से जो ITC का बैलेंस पड़ा है वो कितना है, आईजीएसटी का 11 लाख है, सीजीएसटी का 10 लाख है, एसजीएसटी का 8 लाख है। क्रेडिट आपने अवेल कर लिया कितना, आईजीएसटी 7 लाख अवेल किया, एसजीएसटी सीजीएसटी 6 लाख अवेल किया और एसजीएसटी भी 5 लाख अवेल किया। लाइबिलिटी आपकी कितनी है, आईजीएसटी की लाइबिलिटी आपके पास 22 लाख, सीजीएसटी की लाइबिलिटी है 14 लाख और एसजीएसटी की लाइबिलिटी है 9 लाख। तो सबसे पहले तो अपन पता लगाएंगे कि हमारे पास ITC कितना अवेलेबल है। उसके लिए देखो आपके पास ओपनिंग बैलेंस है प्लस आपने कितना क्रेडिट अवेल किया है, ये टोटल क्या हो जाएगा आपके पास क्रेडिट जो कि आपके पास यूज करने के लिए अवेलेबल है। तो 11 लाख प्लस 7 लाख 18 लाख आईजीएसटी अवेलेबल है, 16 लाख सीजीएसटी अवेलेबल है, 13 लाख रुपए एसजीएसटी अवेलेबल है मेरे पास। ठीक है, इसको टोटल करना है। उसके बाद हमारी लाइबिलिटी कितनी है, लाइबिलिटी कितनी है, 22 लाख रुपए की लाइबिलिटी आईजीएसटी में, 14 लाख रुपए की लाइबिलिटी सीजीएसटी में, 9 लाख रुपए की लाइबिलिटी एसजीएसटी में। अब देखो हम सबसे पहले यूज करेंगे क्रेडिट किसमें, सबसे पहले कौन सा क्रेडिट यूज किया जाता है, आईजीएसटी का क्रेडिट, क्योंकि जब तक आईजीएसटी का क्रेडिट एग्जॉस्ट नहीं हो जाता तब तक आप सीजीएसटी एसजीएसटी का क्रेडिट यूज नहीं कर सकते। तो मैंने आईजीएसटी का क्रेडिट पड़ा था मेरे पास 18 लाख रुपए, सबसे पहले क्या पे करूंगा, आईजीएसटी की लाइबिलिटी। तो आईजीएसटी की लाइबिलिटी पे करूंगा 18 लाख रुपए, मेरा आईजीएसटी खत्म हो गया। अब सीजीएसटी का क्रेडिट यूज करूंगा, सीजीएसटी का क्रेडिट मेरे पास पड़ा है 16 लाख रुपए और मेरी लाइबिलिटी कितनी है 14 लाख रुपए। तो मैंने 14 लाख रुपए सबसे पहले तो क्या पे किया, सीजीएसटी का लाइबिलिटी पे कर दिया। अब उसके पास जो, उसके बाद जो मेरे पास 2 लाख रुपए का सीजीएसटी का बैलेंस बचा, क्योंकि मेरे पास क्रेडिट कितना था 16 लाख, तो 2 लाख रुपए का मैं यूज कर लूंगा कहां पे, आईजीएसटी को पे करने में। अब मेरा सीजीएसटी का क्रेडिट भी खत्म हो गया। अब मेरे पास है एसजीएसटी, एसजीएसटी का क्रेडिट है मेरे पास 13 लाख रुपए, पर मेरा लाइबिलिटी कितना है, 9 लाख रुपए। तो सबसे पहले तो एसजीएसटी का लाइबिलिटी पे कर दूंगा 9 लाख रुपए। फिर मैं क्या करूंगा, बचा हुआ मेरे को आईजीएसटी को कितना चाहिए, आईजीएसटी मैंने 20 लाख रुपए तो पे कर दिया, आईजीएसटी और सीजीएसटी का यूज करके टोटल लाइबिलिटी कितना था 22 लाख, तो 2 लाख रुपए और पे कर दूंगा सीजीएसटी से। तो इसका मतलब मुझे कोई भी कैश में पे करना नहीं पड़ेगा, बल्कि एसजीएसटी का मेरा 13 लाख रुपए का क्रेडिट था, उसमें से मैंने यूज किया सिर्फ 11 लाख, तो 2 लाख रुपए क्या हो जाएगा, कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा अगले महीने के लिए, तो 2 लाख रुपए कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा। एक और एग्जांपल लेते हैं, मान लो अज्यूम एसजीएसटी जो क्रेडिट अवेलेबल है वो सिर्फ 5 लाख है, जो एसजीएसटी यहाँ पे 13 लाख रुपए दिख रहा है ना, हमने बोला कि मान लो ये 5 लाख ही होता तो, और आईजीएसटी लायबिलिटी आपका 22 लाख की जगह क्या होता, 15 लाख रुपए होता, तो क्या होता, तो आईजीएसटी की लायबिलिटी 15 लाख है, तो उसको सबसे पहले किससे पे कर देंगे, आईजीएसटी के क्रेडिट से। 18 लाख रुपए क्रेडिट है तो 15 लाख आईजीएसटी का क्रेडिट पे कर दिया, बट आईजीएसटी का क्रेडिट हमें एग्जॉस्ट करना पड़ेगा, तभी हम क्या कर पाएंगे, सीजीएसटी और एसजीएसटी का क्रेडिट यूज कर पाएंगे। तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो एसजीएसटी का लायबिलिटी कितना है, 9 लाख रुपए का है, और क्रेडिट हमारे पास कितनी है, सिर्फ और सिर्फ 5 लाख। तो इसका मतलब कहीं ना कहीं इस एसजीएसटी वाले को जरूरत पड़ेगी आईजीएसटी के क्रेडिट की, क्योंकि एसजीएसटी के पास खुद का क्रेडिट इतना नहीं है कि वो खुद को पे कर सके। तो हमारे पास आईजीएसटी का क्रेडिट कितना बच गया, 18 लाख में से 15 लाख रुपए हमने यूज किया तो 3 लाख रुपए बचा हुआ है। हम ऐसा करते हैं 3 लाख रुपए एसजीएसटी का यूज कर लेते हैं, एसजीएसटी में यूज कर लिया, 3 लाख रुपए से हमने एसजीएसटी पे कर दिया। और वैसे भी सीजीएसटी का क्या है, 14 लाख रुपए का लाइबिलिटी है और हमारे पास ऑलरेडी 16 लाख रुपए का इसके पास क्रेडिट पड़ा है, तो 14 लाख रुपए का क्रेडिट हम यहाँ पे पे कर देंगे सीजीएसटी। पर सीजीएसटी का यूज एसजीएसटी को पे करने में नहीं किया जा सकता, इसलिए हमें 1 लाख रुपए एसजीएसटी कैश में पे करना पड़ेगा और 2 लाख रुपए जो सीजीएसटी का क्रेडिट है वो कंटिन्यू हो जाएगा। ये होता है यूटिलाइजेशन ऑफ ITC. पर यूटिलाइजेशन ऑफ ITC पे भी कुछ रेस्ट्रिक्शंस लगा दी गई हैं गवर्नमेंट के द्वारा। क्या रेस्ट्रिक्शन लगा दी गई है, चलो बात करते हैं। पहले रूल 86 बी ये बोलता है कि अगर किसी टैक्स पेयर का, किसी रजिस्टर्ड पर्सन का अगर टैक्सेबल सप्लाई, जिसमें जीरो रेटेड सप्लाई और एग्जेम्प्ट सप्लाई को कंसीडर नहीं किया जाएगा, जीरो रेटेड सप्लाई और एग्जेम्प्ट सप्लाई को साइड में रख दीजिए, उसके अलावा जो टैक्सेबल सप्लाई है किसी रजिस्टर्ड पर्सन की, अगर वो किसी महीने में 50 लाख से ज्यादा है, अगर किसी महीने में 50 लाख से ज्यादा है तो उसके ऊपर रूल 86 भी अप्लाई हो जाएगा। तो मतलब मंथली अगर 50 लाख से ज्यादा का टर्नओवर है except zero rated supply exempt supply, तो ऐसे केस में उसके ऊपर रूल 86 भी अप्लाई हो जाएगा, जो बोलता है कि आप maximum 99% of the output tax liability क्या कर सकते हो, ITC बैलेंस के थ्रू पे कर सकते हो। भले ही आपके पास 1 लाख रुपए की लायबिलिटी और 1 लाख रुपए क्रेडिट पड़ा है, तो भी आप कितना पे कर पाओगे, सिर्फ और सिर्फ 99% of the output tax liability which is 1 lakh का 99% ही आप क्या कर पाओगे, ITC से पे कर पाओगे। 1% आपको कैश में पे करना पड़ेगा। ये क्यों किया गया, ताकि साथ कुछ ऐसे लोग होते हैं जो कि घपला करते हैं कि मतलब सिर्फ और सिर्फ ITC से पे कर देते हैं, तो उनको पकड़ने के लिए क्या किया गया कि आपको बोल दिया कि 1% तो आपको कैश में पे करना पड़ेगा। बट ये रूल भी किस कुछ लोगों पे अप्लाई नहीं होता। किस किस पे अप्लाई नहीं होता, तो जो 86 बी वाला रूल है ना वो अप्लाई नहीं होता ऐसे रजिस्टर्ड पर्सन और कर्ता proprietor MD of registered person, मतलब या तो जो बिजनेस कर रहा है या फिर उसके जो कर्ता या फिर प्रोप्राइटर है, मान लो एचयूएफ है या फिर प्रोप्राइटरशिप है तो उसका कर्ता या प्रोप्राइटर या फिर मैनेजिंग डायरेक्टर, टू पार्टनर या फिर whole time director, member of जो बोर्ड है वो इनकम टैक्स पे कर रहे हैं एक लाख रुपए से ज्यादा। अगर वो एक लाख रुपए से ज्यादा इनकम टैक्स पे कर रहे हैं पिछले दो सालों से, मतलब पिछले दो सालों में लगातार उन्होंने एक लाख रुपए से ज्यादा इनकम टैक्स पे किया है, तो हम बोलेंगे भैया ये तो अच्छे टैक्स पेयर हैं, इनके ऊपर रेस्ट्रिक्शन नहीं लगाया जाएगा, वो पूरा मस्त आराम से ITC यूटिलाइज कर सकते हैं। दूसरी बात, अगर किसी व्यक्ति को रिफंड मिल गया है एक लाख रुपए से ज्यादा का, एक लाख रुपए से ज्यादा का रिफंड मिला है in preceding financial year for unutilised ITC in case of zero rated supply inverted duty structure, तो अगर उनको ये रिफंड मिल गया है एक लाख रुपए ज्यादा का, तो रिफंड देते टाइम डिपार्टमेंट पूरा चेकिंग करता है। तो इसका मतलब गवर्नमेंट डिपार्टमेंट बोल रहा है कि यार एक लाख रुपए से ऊपर का अगर हमने रिफंड दिया है तो हमने ऑलरेडी उस असेसी को पूरा अच्छे से चेक कर लिया है, तो उसके ऊपर ये रेस्ट्रिक्शन हम नहीं लगाएंगे। दूसरी बात, तीसरी बात, अगर आपने वाईटीडी आउटपुट टैक्स लायबिलिटी, मतलब आपका इस साल में कितना टोटल आउटपुट टैक्स लायबिलिटी आया, मान लो आप अप्रैल से लगे हो और अक्टूबर तक, तो आपका आउटपुट टैक्स लायबिलिटी आया मान लो बीस लाख रुपए। अगर आपने इस 20 लाख रुपए का वन परसेंट ऑलरेडी कैश में पे कर दिया, मतलब बीस हजार रुपए अगर आपने ऑलरेडी कैश में पे कर दिया, तो आपके ऊपर ये 86 भी अप्लाई नहीं होगा, क्योंकि आपने वाईटीडी बेसिस पे एक परसेंट से ज्यादा का टैक्स आप कैश में पे कर चुके हो, तो आपके ऊपर ये 86 बी अप्लाई नहीं होगा। ठीक है, चलिए, हाँ, अगर आपने जीएसटी पे किया रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में तो वो यहाँ पे कंसीडर नहीं होगा, ये बात ध्यान रख लेना। उसके बाद ये चीज अप्लाई नहीं होगी, 86 भी अप्लाई नहीं होगा गवर्नमेंट डिपार्टमेंट पे, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग पे, लोकल अथॉरिटी पे, स्टैचुरी बॉडी पे, इन पे ये रेस्ट्रिक्शन अप्लाई होगा ही नहीं। और प्रॉपर ऑफिसर चाहे तो पूरा अच्छे से इंक्वायरी वगैरह करके किसी के ऊपर से ये रेस्ट्रिक्शन रिमूव भी कर सकता है। तो 86 बी क्या बोला कि अगर 50 लाख से ऊपर का टर्नओवर हुआ जीरो रेटेड सप्लाई एग्जाम को छोड़ के, तो ऐसे केस में उसके ऊपर 86 बी लग जाएगा। Maximum 99% of the output tax liability आप क्या कर पाओगे, ITC का यूज करके पे कर पाओगे, बाकी कैश में पे करना पड़ेगा। बट वो कुछ लोगों पे अप्लाई नहीं होता जो हमने एक्सेप्शन पढ़े। उसके बाद इसका एक एग्जांपल कर लेते हैं। जैसे मान लो आपका आउटपुट टैक्स लायबिलिटी है दो करोड़ रुपए और आपके पास ITC अवेलेबल है एक करोड़ निन्यानवे लाख रुपए, तो अब आपको डिटरमाइन करना है कि आप कितना ITC यूटिलाइज कर पाओगे, कितना कैश में पे करना पड़ेगा, अज्यूमिंग आपके ऊपर 86 बी एप्लीकेबल हो रहा है। तो देखो दो करोड़ रुपए का आउटपुट टैक्स लायबिलिटी है इंटू 99%, आप मैक्सिमम कितना कर सकते हो, 99% आउटपुट टैक्स लायबिलिटी का मैक्सिमम 99%, कितना हो गया वन करोड़ 98 लाख। आपके पास ITC अवेलेबल है एक करोड़ 99 लाख, बट आप फिर भी कितना ही यूज कर पाओगे, सिर्फ और सिर्फ वन करोड़ 98 लाख।
तो यहाँ पे आपको क्रेडिट यूज करना पड़ेगा 1 करोड़ 98 लाख और कैश में पेमेंट करना पड़ेगा 2 लाख रुपए। अब ये 1 लाख रुपए का जो क्रेडिट बचता है वो आपका आगे कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा। पर ध्यान देना अगर ये 86 बी नहीं होता तो हम पूरा का पूरा ITC यूटिलाइज कर पाते और 1 लाख रुपए कैश में पे करने पड़ते, पर यहाँ पे 2 लाख रुपए पे करने पड़ रहे हैं, ये है। उसके बाद एक और रेस्ट्रिक्शन लगा दी गई, उसे बोलते हैं 86A। आपको याद रखने की जरूरत नहीं 86 है, बट रेस्ट्रिक्शन क्या लगाएगी कि भाई अगर कमिश्नर या फिर officer not below the rank of assistant commissioner अगर लगता है उनको उनको रीजन टू बिलीव है कि आप क्या कर रहे हो, जो क्रेडिट अवेल कर रहे हो वो फ्रॉडलेंटली कर रहे हो, आप फ्रॉड करके क्रेडिट ले रहे हो, तो ऐसे केस में आपको उस क्रेडिट को यूज करने से रोका जा सकता है उस कमिश्नर या फिर असिस्टेंट कमिश्नर के द्वारा। कैसे कर रहे हो? उन्होंने बोला कि या तो आप क्या कर रहे हो, ITC जो ले रहे हो ना फेक इनवॉइसेस के बेसिस पे ले रहे हो, जिस व्यक्ति से आप खरीदने का दावा कर रहे हो वो व्यक्ति एग्जिस्ट ही नहीं करता। मतलब आप बोल रहे हो कि मैंने इस सप्लायर से खरीदा, वो सप्लायर एग्जिस्ट ही नहीं करता, तो मतलब आप फ्रॉड कर रहे हो डिपार्टमेंट के साथ, तो ऐसे केस में आपके ITC के यूटिलाइजेशन पे रोक लगाई जा सकती है। अगर आपने गुड्स को बिना रिसीव करे हुए आपने ITC ले लिया तो भी आपके ऊपर ये रेस्ट्रिक्शन लगाया जा सकता है। अगर आपने बिना टैक्स इनवॉइस के आपने क्रेडिट ले लिया तो भी आपके ऊपर ये रेस्ट्रिक्शन लगाया जा सकता है। हमने बोला था ना कि गुड्स एंड सर्विस रिसीव हो जाने चाहिए, टैक्स पेइंग डॉक्यूमेंट होना चाहिए, तभी आप ले पाओगे, तो अगर उसका वायलेशन करोगे तो आपके ऊपर ये रेस्ट्रिक्शन लगाया जा सकता है। उसके बाद अगर जो ITC अवेल करना चाहता है, अगर वो ही बंदा फ्रॉड है, मान लो वो बंदा एग्जिस्ट ही नहीं करता और वो डिपार्टमेंट से ऑन पेपर है सिर्फ, तो ऐसे केस में उसके ऊपर भी ये ITC यूटिलाइज करने का रेस्ट्रिक्शन लगाया जा सकता है, बट ये मैक्सिमम एक साल के लिए लगाया जा सकता है। ठीक है, ये बात होती है। अब इसके बाद एक Job Work करके पॉइंट है, Job Work करके एक अलग से चैप्टर दिया हुआ है अपनी आईसीएआई ने, और ये ज्यादातर ITC से रिलेट करता है, तो इसलिए मैंने इसको यहाँ पे पुट फॉरवर्ड कर दिया और मैं यहीं पे आपको बता देने वाला हूँ Job Work. ठीक है, तो Job Work का मतलब क्या होता है? Job Work मींस होता है कि सामने वाले ने आपको कोई गुड्स दिए, आप उसके ऊपर कोई प्रोसेस या ट्रीटमेंट करके दे रहे हो, उसे क्या बोलते हैं? Job Work बोलते हैं। लाइक like मेरे पास पुराना फर्नीचर था, मैंने किसी डिजाइनर को दिया, उसने उसके ऊपर डिजाइन करके दिया और वापस मेरे को फर्नीचर भेज दिया, उसे क्या बोलते हैं? Job Work करना। किसी दूसरे के गुड्स पे, किसी दूसरे के गुड्स पे जो गुड्स किसी और को बिलोंग करते हैं उसके ऊपर कोई ट्रीटमेंट या प्रोसेस करना क्या कहलाता है? Job Work. और जो ऐसा काम करता है उसे क्या बोलते हैं? जॉब वर्कर। ठीक है, हालांकि गुड्स दूसरे के हैं पर उसमें यूज करना, जैसे मान लो मैंने फर्नीचर पेंटिंग के लिए भेजा तो उसने अपना पेंट यूज किया तो भी वो Job Work ही कहलाएगा, वो अपना गुड्स यूज कर सकता है जॉब वर्कर थोड़ा बहुत। उसके बाद अब जैसे मैंने, मैं कोई प्रिंसिपल हूं, मैंने कोई माल खरीदा, मैं प्रिंसिपल हूं, मान जो मतलब मैं हूं ना जो काम करवा रहा हूं, जैसे मैंने फर्नीचर भेजा पेंट करने के लिए, तो उसे क्या बोलते हैं? प्रिंसिपल। और जो काम करने वाला होता है उसे क्या बोलते हैं? जॉब वर्कर। अब मान लो प्रिंसिपल ने कोई सामान खरीदा और वो सामान खरीद के डायरेक्टली कहां पे भिजवा रही है? जॉब वर्कर के यहाँ पे, तो क्या उस पर क्रेडिट ले पाऊंगा? तो हमने बात किया था बिल्कुल, अगर जॉब वर्कर को भी गुड्स रिसीव हो गया तो हम बोलेंगे कि भाई ITC ले सकते हैं। पर उस केस में एक बात है कि अगर आपने रॉ मटेरियल वगैरह भेजा है किसी जॉब वर्कर को उसके ऊपर काम करने के लिए, तो वो आपको एक साल के अंदर अंदर वापस आ जाना चाहिए। भाई सामने वाले को काम करने के लिए दिया था, सामने वाला काम करके आपको एक साल के अंदर अंदर ये वापस लौटा देना चाहिए। दूसरी बात, कैपिटल गुड्स अगर आपने भेजे हैं जॉब वर्कर को, तो वो जॉब वर्कर से आपको वापस आ जाने चाहिए तीन साल के अंदर अंदर। तीन साल के अंदर अंदर अगर आपको कैपिटल गुड्स वापस आ जाने चाहिए, और अगर इनपुट है तो एक साल के अंदर अंदर, और एक साल को एक साल से और बढ़ाया जा सकता है और तीन साल को दो साल से और बढ़ाया जा सकता है। कब से काउंट होंगे एक साल और तीन साल? अगर मान लो प्रिंसिपल ने गुड्स पहले अपने यहां पे मंगवाए और फिर जॉब वर्कर को भेजे, तो उस केस में तो जिस दिन प्रिंसिपल ने जॉब वर्कर को गुड्स भेजे उस दिन से एक साल या तीन साल काउंट होगा। और अगर प्रिंसिपल ने डायरेक्टली सप्लायर को बोल के जॉब वर्कर के यहां पे भिजवा दिए, तो जिस दिन जॉब वर्कर को वो गुड्स रिसीव हुए वहां से एक साल और तीन साल काउंट होगा। और अगर इस टाइम पीरियड में आपको गुड्स रिसीव नहीं होते, अगर उस टाइम पीरियड में एक साल में या तीन साल में गुड्स रिसीव नहीं होते, तो यह माना जाएगा कि जिस दिन आपने गुड्स भेजे थे या रिसीव किए थे जॉब वर्कर ने, उसी दिन आपने क्या कर दिया था, गुड्स का सप्लाई कर दिया था जॉब वर्कर को। तो कहने का मतलब ये मान लिया जाएगा कि आपने जब गुड्स भेजे थे जॉब वर्कर को, तो आपने जॉब वर्कर को गुड्स सप्लाई कर दिए थे, आपके अगर एक साल और तीन साल में रिसीव नहीं हुए। अब एक साल बाद खड़ा हूं मैं और गुड्स रिसीव नहीं हुए, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, एक साल पहले मैंने कोई सप्लाई करी थी जिसके ऊपर तब तो मैंने टैक्स पे नहीं किया था, क्योंकि बनी तो कब है, आज सप्लाई बनी है, तो एक साल का मुझे इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा अलॉन्ग विद टैक्स। टैक्स तो पे करना ही पड़ेगा, एक साल पहले जो सप्लाई हुई है उसके ऊपर मुझे इंटरेस्ट भी पे करना पड़ेगा। ये इसके रिपरकशंस आ जाते हैं, ठीक है, pay tax along with the interest, ध्यान रखना। बाकी चीज मैंने बता दी आपको। एक मोल्ड्स, डाइज, जिग्स, टूल्स या फिक्सचर्स, ठीक है, ये कुछ छोटे मोटे जो टूल होते हैं ना, जैसे मोल्ड्स, डाइज, जिग्स, फिक्सचर और टूल्स वगैरह, ये छोटे मोटे टूल होते हैं। ये क्या होते हैं, ड्यूरिंग द प्रोसेस कंज्यूम भी हो जाते हैं। तो अगर ऐसा कोई सामान है वो वापस नहीं भी आता है तो भी उसके ऊपर आपको क्रेडिट मिल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मतलब इवन वो एक साल या तीन साल में वापस नहीं भी आएगा मोल्ड, साइज, जिग्स, टूल्स वगैरह, तो उसको सप्लाई नहीं माना जाएगा, आपको टैक्स पे नहीं करना पड़ेगा इस केस में, मोल्ड्स, डाइज, जिग्स, टूल्स पे चलना। दूसरी बात, जब भी आप जॉब वर्कर को गुड्स भेजोगे तो आप डिलीवरी चालान के ऊपर भेजोगे, क्योंकि सप्लाई तो है नहीं। जब आप गुड्स भेज रहे हो जॉब वर्कर को तब तो सप्लाई नहीं है वो, जब सप्लाई नहीं है इसका मतलब टैक्स इनवॉइस नहीं इशू होगा, बट आपको डॉक्यूमेंटेशन के लिए क्या करना पड़ेगा, डिलीवरी चालान के ऊपर भेजना पड़ेगा, और डिलीवरी चालान के साथ आपको ई वे बिल भी इशू करना पड़ेगा व्हेनेवर रिक्वायर्ड। और ई वे बिल देखना, अगर प्रिंसिपल ने जॉब वर्क, प्रिंसिपल और जॉब वर्कर दोनों डिफरेंट स्टेट में है तो ई वे बिल रेज करना ही करना पड़ेगा। बाकी इसके रिलेटेड डिटेल प्रोविजन हम ई वे बिल चैप्टर में पढ़ेंगे, बट करना ही पड़ेगा। दूसरी बात, जो भी आपने डिलीवरी चालान जनरेट किया है, मतलब आपने जब भी जॉब वर्कर को गुड्स भेजा है तो उसका पूरा डिटेल आपको सबमिट करना पड़ेगा, सारे चालान का डिटेल आपको सबमिट करना पड़ेगा। अगर आपका टर्नओवर पांच करोड़ से ज्यादा है तो हाफ ईयरली बेसिस पे अप्रैल से लेकर सितंबर तक जितने भी चालान इशू किए हैं वो 25 अक्टूबर तक, और अक्टूबर से लेकर मार्च तक जो भी चालान इशू किए वो 25 अप्रैल तक आपको बताने पड़ेंगे। और अगर आपका एग्रीगेट टर्नओवर 5 करोड़ तक है तो आपको ईयरली बेसिस पे 25 अप्रैल तक सारे डिलीवरी चालान का डिटेल आपको देना पड़ेगा डिपार्टमेंट को।
ठीक है। अब प्रिंसिपल क्या कर सकता है, प्रिंसिपल ने वहां पे काम करवाया जॉब वर्कर से, तो जॉब वर्कर के यहीं से वो डायरेक्टली क्या कर सकता है, उन गुड्स को सेल कर सकता है। जॉब वर्कर के यहीं से डायरेक्टली गुड्स को सेल कर सकता है। उस केस में एक साल और तीन साल में वापस लाने की भी जरूरत नहीं है। एक साल और तीन साल के अंदर अगर उसने वहां से सेल भी कर दिया तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब सेल कब कर सकता है, या तो प्रिंसिपल को क्या करना पड़ेगा, उस जॉब वर्कर के प्लेस को क्या डिक्लेयर करना पड़ेगा, एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस, या फिर अगर जॉब वर्क रजिस्टर्ड है तो भी चल जाएगा। या तो जॉब वर्क रजिस्टर्ड हो तो वहां से सप्लाई कर सकता है, और या फिर अगर रजिस्टर्ड नहीं है तो ऐसे में प्रिंसिपल को उसे additional place of business declare करना पड़ेगा, तब वहां से वो सेल कर सकता है। तो ये अपना कंप्लीट होता है ITC चैप्टर। अब देखो ITC चैप्टर थोड़ा बड़ा है, आराम से पढ़ना, और कोई भी अगर क्वेश्चंस वगैरह सोल्व कर लेना, किसी में भी कोई दिक्कत आती है तो आप मेरे से डाउट पूछ सकते हो, नंबर मेरा आपको शेयर किया गया है, कोई भी दिक्कत आती है आप मुझसे पूछ सकते हो। Thank you so much, आज के लिए इतना ही।